कि अग्जाने वाले हैं और घबराहट बढ़ गई है विल्कुल सही है ऐसा ही हो रहा होगा और मुझे ऐसा लगता है कि यह शायद नॉर्मल होगा अब पता नहीं है यह एक नॉर्मल फिनामेना है जिसके साथ ऐसा नहीं हो रहा है लोग ऐसा भी होंगे कुछ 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 ने सर हमें डर नहीं लगता हम बहुत कूल है और एसा तो वह वह नॉर्मल नहीं है क्योंकि इस सिच्वेशन में ऐसा कोई नहीं होगा जो जई के लिए एक्जाम देने जा रहा है जो G का पपर देने जा रहा आ इते के लिए तयारी कर रहा है और वह इस ताइम पर नॉर्मल एह अब मुझे तो इह बिलकुल कहीं से समझ में नहीं आता वह नॉर्मल हो ही कि नजाने पेपर कैसा आएगा हमारा स्कोर कैसा चलेगा बट मैं तुम लोगों से एक ही चीज बोलूंगा कि यह एक नॉर्मल पिनॉमना है इससे परेशान मत होना इस वजह से अगर स्कोर खराब आ जाए कि घबराहट की वजह से सर यह गलती कर दी आप परिशान हो रहे थे डर रहे थे लास के दिनों में इतना घबरा गए थे कि हम रिवीजन नहीं कर पाए पढ़ाई नहीं कर पाए जिसकी वजह से दिक्कत हो गई तो मेरा सजेशन यह कि तुमसे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं होगा जो इस वजह से अपना स्कोर कर रहा है सिर्फ घबरा कर विकॉज इस नॉर्मल यह नॉर्मल फिरॉमना किसी से भी पूछो कि वह यही कहेगा कि लाइफ का सबसे इंपॉर्टेंट एक्जाम आपका होने जा रहा है बताईए आपको थोड़ी बहुत घबराहट है कि नहीं तो हर आदमी यहीं कहेगा यह घबराहट इस चीझत की नहीं है कि हम बरबाद हो जाएंगे लुड़ जाएंगे बरबाद हमें घबराट हिस चीज के हो रही है कि यार जो हमने तयारी की है उस त elaborator हमें क्या ? मिलने वाला है, इस चीज की घबराट, क्या हम इस चीज को फुल्फिल कर पाएंगे, अपने पेरेंट्स की ड्रीम को फुल्फिल कर पाएंगे, जो नोंने हमारे लिए सोचा क्या वो हम कर पाएंगे, हमें इस चीज की घबराथ है हमें इस चीज की घबराथ नहीं है कि हमारे नंबर बरबाद हो गए हम कुछ नहीं कर पाए हम क्या करेंगे ham क्छीज की है बलकि इससे तो और motivate होना चाहिए कि भाई साब ऐसा है ये result लाना ही लाना है क्योंकि ये result जिसने बोला है हमसे लाने के लिए जो हमारे parents जिन्होंने हमसे ये कहा है ये काम करने के लिए हमें ये काम करके दिखाना ही दिखाना है इसलिए मेरा मानना यह है कि बड़ा नॉर्मल है, मस्त रहो, ये परिशानी सब के साथ रहेगी, बिल्कुल परिशान मत हो, मस्त एकदम कोई टेंशन नहीं है, बढ़या तयारी करो, और जितना भी टाइम बचा है, उसमें बढ़या रिवीजन करके एक्जाम देआओ, मुझे सर, हम इस पूरे पेपर की बैंड बजा देंगे, because syllabus बड़ा clear है, पेपर का pattern एकदम clear है, सर, पेपर का little एकदम clear है, और ये कहीं से भी मुश्किल exam नहीं होने वाला है, इसलिए मेरा suggestion है, कोशिश करो, लग के कोशिश करो, मुझे ऐसा लगता है, सब लोग बहुत अच्छा exam करेंगे, ये जो series तुम लोगों के लिए चल रही है, ये जो batch हमने तुम्हारे लिए launch किया, जिसे मन्जिल batch बोला जा रहा है, ये एक ऐसा batch है, जिसमें generally उन बच्चों को काफी फाइदा होने वाला है, जो बच्चे थोड़ा-थोड़ा revise करना चाह रहे हैं, लास के moment पर अपनी चीजों को summarize करना चाह रहे हैं, ये उन लोगों के लिए बहुत जादा beneficial है, और जो लोग चाहते हैं कि एक ही बार में उनका पूरा division हो जाए, ये उनके लिए बहुत जादा beneficial, इस पूरे series में हम लोगों ने तमाम chapters कर लिए हैं, आज जो chapters हम उठाने वाले हैं, जिस को परिशान करता है, उसका reason, उसका reason यही है कि सर मुझे डबे में से आवाज सुननी नहीं आती, वो डबा जो solution दिया गया है, अगर मैं उस solution के आवाज सुनना शुरू कर दू, कि अंदर से आवाज आ रही है, बेटा मैं buffer solution हूँ, बस buffer का formula लगा दिया, अंदर से आवाज यह मेरे अंदर एक ऐसा anion है, जो hydrolyze होने वाला है, anionic hydrolysis का formula लगा दिया, यानि अगर मुझे डबे की आवाज सुननी आ जाए, तो मुझे ऐसा लगता है, यह chapter आसान हो जाएगा, उसके बाद सिर्फ कुछ formula है, जो हमें याद रख रहे हैं, और उसके बाद सवाल जबे की आवाज सुनी और formula लगा कि answer निकाल दिया, आसानी से ये काम किया जा सकता, हम लोग जो start करने वाले हैं, अपने tension किसी भी चीज़ की नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल भी किसी चीज़ की कोई tension नहीं होनी चाहिए, इस तुती जब questions solve नहीं होते तो tension होती है, बिल्क लगता है, जई का मेंस का level है, वो आपका पहला ही level है, आप basic level पर तयारी अगर करके जा रहे हैं, तो भी आपका अच्छा काम चल सकता, बहुत बढ़ी चलिए कोशिश शुरू करते हैं, हाँ तो हम लोग आज आइनिक equilibrium में start करते हैं, और आइनिक equilibrium में जो मुझे लगता है यह बहुत जादा important phenomena नहीं लगता, और बच्चों से यह suggestion, suggest कर रहा हूं है, कि वो NCRT से इस ionic equilibrium में acid base theory को NCRT के शुरू के एक दो pages से पढ़ भी लेंगे, यानि यह बहुत simple सा phenomena है, simple सी कुछ theories है, जो acid base को represent करने के लिए बनाई गई, उसके बाद मुझे लगता है, मैं pH calculations प कुछ solutions की pH calculation के बारे में बात करूँगा, और उसके बाद salt hydrolysis के बारे में discussion होना चाहिए, जिसमें cationic hydrolysis हो रही है, anionic hydrolysis हो रही है, क्यों हो रही है, cation anion, दोनों लोग hydrolyze कर रहे हैं, जिसमें polyanine के hydrolysis हो रही है, या amphiprotic anions के hydrolysis हो रही है, बड़ा important है, सर यह जड़ा सा topic आता है, जिसको buffer solution का जाता है, buffer solutions की pH calculations के बारे में, और buffer solutions को कैसे पहचाना जाता है, इसके बारे में discussion करेंगे, और उसके बाद जिस पर सबसे ज़्यादा सवाल J.E. में पूछे जाते हैं, and that is solubility, यानि salt solubility के ऊपर उसके बाद discussion किया जाएगा, जो बहुत ह की जादा important consider किया जाता है, और last में मुझे थोड़ा सा discussion indicator थेरी के बारे में, और titration curves के बारे में भी थोड़ा सा discussion करूँगा, because मुझे ऐसा लगता है, में इस level पर एक हलका सवाल, एक खूबसूरस सवाल titration curve पर बनाया जा सकता है, ये कहके कि ये जो titration curve बनाया गया है, क्य discussion करें, तो मुझे लगता है, सब कुछ अगर देखा जाए, तो ये overall आसान सा chapter होगा, जिसके अंदर हमें इन सारी चीजों का discussion करना चाहिए, तो चलिए फटा-फट स्टार्ट करते हैं, 75% criteria आज से start करें तो हो जाएगा, बेटा कोशिश करना तो कभी से भी start किया जा सकता ह से start करोगे, तो जो score आने वाला था, उससे तो बेटरी आएगा, तो इसलिए तयारी करना है, start कर देना चाहिए, इसमें कोई दोराए नहीं, चलिए, अब सब लोग अपनी copy निकालने, एक बार फटा-फट तयारी शुरू करते हैं, और सबसे पहला topic जो हमने 30 के बारे में फटा-फट इसको खतम करते हैं, विकाज यह इतना important दिखाई नहीं दे रहा, सबसे पहले, अगर मैं Arrhenius Acids की बात करूँ तो बहुत clear है, Arrhenius Acids के बारे में यही बोला जाता है, जो लोग H-provide करते हैं, वो हमारे Arrhenius Acid होते हैं, यानि H-provide करने वाला आदमी हमारा Acid, और जो हमारा OH-provide करने वाला हमारा base होगा, यानि Arrhenius Acid की theory बहुत clear है, Arrhenius Acid H+, देते हैं, और OH- देने वाले लोगों को Arrhenius Base का category में डाला गया है, बहुत सीधा है, और दूसरी बात कर लेते हैं, फटा-फट इसको खतम करते हैं, Bronsted Larry theory क्या कहती है, यह साब कहते हैं, जो H+, देते हैं, वो Acid हैं, और जो H+, लेते हैं, वो Base है, यानि इनकी हिसाब से H+, देने वाले लोग Acid है, और H+, collect करने वाले लोग, वो Base है, जैसे माल लीजिए, एक example लिया जाए, Ammonia H2O के साथ जोड़ रही है, तो Ammonia Water में से H+, ले रही है, तो Ammonia तो Base की तरह behave करेगी, और Water ने क्योंकि Ammonia को H+, दिया, तो वो Acid की तरह behave करेगा, यानि Ammonia Base हो गई, और H2O हमारा Acid हो गया, अब इसमें भी एक छोटा सा Phenomena जो दिखाई दे रहा है, वो ये, कि अगर Ammonia जो की Base है, जब वो H+, लेती है, तो जिस चीज में वो Convert होती है, उसे उस Base का Conjugate Acid कहा जाता है, और जो Acid है, जो H+, देता है, वो Acid H+, देने के बाद जिस चीज में Convert होता है, वो उस Acid का Conjugate Base होता है, समझे, यानि एक Concept है Acid, जिसका H+, निकलने के बाद बचा आदमी Conjugate Base, और एक है Base, जो H+, को लेने के बाद जिस चीज में Convert हुआ, वो Conjugate Acid, यानि मुझे Con मंझ में आता है कि conjugate acid base pair में सिर्फ एक फरक है और वो है एक H plus का यानि एक proton का जो अंतर है वही conjugate acid base pair का अंतर माना जाएगा और बिल्कुल साब दिखाई देता है कि सर अगर किसी भी acid में अगर H plus छोड़ दिया जाए तो वो उस acid का conjugate base तयार हो जाएगा यानि साब दिखाई देता है कि to get the conjugate acid हमें H plus छोड़ना होगा अगर H plus लेना होगा जैसे कि N2H4 N2H4 अगर H plus को accept कर ले तो साब दिखाई देता है कि ये N2H5 plus में convert होगा क्योंकि इसने H plus accept किया तो इसे base बोला जाएगा और क्योंकि H plus accept करने के बाद ये ऐसा बना तो ये इसका conjugate acid बोला जाएगा यानि कहने का मतलब यह हुआ बेस जब अपना काम कर ले तो जिस चीज में वो convert हो वो उसका conjugate acid और acid जब अपना काम कर ले तो जिस चीज में वो convert हो वो उसका conjugate base बिल्कुत simple clear है ये चलिए और आगे बहते हैं next point पर आते हैं फटाफट Lewis concept क्या Lewis आपका मानना ये है कि जो लोग loan pair या electron pair को accept करते हैं वो Lewis asset के नाम से जाने जाते हैं और जो होनी चाहिए और जो लोग loan pair को या electron pair को donate करेंगे उनके पास ऐसे खाली दो electrons होने चाहिए जो donate करने के लिए available है यानि वो bonding में involved नहीं होने चाहिए यानि जिन लोगों के central atom पर loan pairs है वो पक्का Lewis base की तरह भी एप करेंगे और जिनके central atom पर vacant orbital है और electrons की वो demand रखते हैं ऐसे लोग Lewis acid की category में जाएंगे जैसे एक बड़ा simple सा example तुमारे सामने है nitrogen जिस पर एक loan pair है और boron जिसका एक P orbital पूरा का पूरा खाली है समझते हो boron is SP2 इसका एक P orbital पूरा खाली है चारों तरफ fluorine लगे हैं जिसकी वजह से यह loan pair accept कर सकता और अगर यह loan pair accept कर सकता तो साब दिखाई देता है एक आदमी loan pair देने वाला आदमी तो यह पक्का Lewis base बन गया और एक electron pair को accept करने वाला आदमी वह पक्का Lewis acid बन गया और जब Lewis acid Lewis base आपस में एक दूसरी के करीब आए तो वह coordinate bond से जुड़ भी जाते हैं और इस तरह से यह complex जैसा आपको दिखाई भी देता है यह बढ़ा सीधा सा concept में कोई हास discussion करने की जरूरत नहीं है लेकिन फिर भी मैं तुम से बोलूँगा कि एक बार NCRT के शुरू के कुछ पेजिस को जरूर याद कर लिया जाए जरूर पढ़ लिया जाए क्योंकि इसके ओपर भी सवाल बन सकता मुझे याद है कि कुछ इसी पार के पेपर में एक साल पहले के पेपर में इस बारे में बात कर चुका कि भाई यह बताईए इन में से कौन सा आदमी जो है वो लूइस बेस नहीं हो सकता सर अगर आपने लूइस बेस का नाम ले लिया तो इसका मतलब है आप ऐसे आदमी की बात कर रहे हैं जिसके पास एलेक्ट्रॉन पेर होगा डोनेट करने के लिए और अगर आप यह कहना चाहते हैं कि लूइस बेस नहीं है तो आपके पास ऐसा एक भी पेर नहीं होना चाहिए जो आप डोनेट कर सकते हैं और साथ दिखाई देता है सर एसे फोर के पास एक एलेक्ट्रॉन पेर है जो वो डोनेट कर सकता सर दोनेट कर सकता लेकिन सर पीचियल फाइव एक ऐसा आदमी है जिसके पास एक भी पेर नहीं है जो वो डोनेट कर सके यानि PCL5 मेरा सही आंसर होना चाहिए क्योंकि इसके पास एक भी electron pair डोनेट करने के लिए नहीं बचा इसलिए जो आदमी Lewis base नहीं हो सकता है that is PCL5 चलिए अब आते हैं main discussion अब जो मुझे समझ में आता है main discussion lot of this नहीं इसक करना है जो important दिखाई देता है water के बारे में discuss करना चाहते है पानी के बारे में अगर बात की जाए तो पानी एक ऐसा आदमी है जिसको अगर मैं यह अपने हिसाब से समझूँँ नहीं एक एक 2.0 खुद नहीं और है कि अब ऐसे में अगर मैं ये बोलूँ कि पानी की pH क्या होती है तो पानी के बारे में एक चीज हमें बताई गई है कि पानी का एक ionic product होता है जिसको kW कहा जाता है जो पानी के ions की concentration के multiplication के बराबर होता है और ये भी कहते हैं कि at 25 degree centigrade इस kW की value fix होती है and that is 10 raised power minus 14. यानि कहना क्या चाह रहें कहना ये चाह रहें कि 25 degree centigrade पर water का जो ionic product है प्रोड़क्ट है प्लस और OH का जो multiplication है that is 10 raised power minus 14 और पानी के बारे में ये बात भी हम जानते हैं सर्पानी हर temperature पर neutral होता वो neutral system और neutral है तो इसका मतलब पानी से आने वाले हैच प्लस और पानी से आने वाले OH माइनस बराबर होने चाहिए और अगर ये दोनों बराबर हैं तो इसका मतलब ये हुआ के डबलू जिसको 10 raised power minus 14 कहा गया है 25 degree centigrade पर वो हच प्लस और OH माइनस के multiplication के बराबर होगा और मेरे हिसाब से आप इसे हच प्लस का square भी कह सकते हैं क्योंकि अभी आपने बताया पानी neutral है पानी से आने वाले H plus की concentration और पानी से आने वाले OH minus की concentration same होनी चाहिए और अगर यह दोनों concentration same है तो इस से पानी से निकल के आने वाले जो H plus होंगे वो 10 raise power minus 7 molar होंगे जिसकी वजह से जो पानी की pH होगी जिसको आप minus log H plus कहते हैं it is minus log 10 raise power minus 7 and that is 7 यानि एक चीज जो समझ में आ रही है वो यह कि water से आने वाले H plus अगर 25 degree centigrade पर 10 raise power minus 7 है तो water की pH 7 consider की जाएगी और क्योंकि पानी neutral है इसलिए 25 degree centigrade पर जो pH scale बनेगा उसका neutral point 7 consider किया जाएग बताओ यह वाली बास सबके समझ में आई बिल्कु सही pH is equal to 7 है और इससे साथ दिखाई देता है कि 25 degree centigrade पर water से आने वाले H plus अगर 10 raise power minus 7 है तो neutral point मेरा 7 होगा इसका यह मतलब हुआ कि अगर मैं एक pH scale define करता हूँ कैसा होगा pH scale सर यह एक pH scale है जिसमें जो 7 वाला point है इस 7 इस 7 को तो आप समझ लीजे यह 7 आपका neutral point होगा सर 7 आपका neutral point बन गया this is my neutral point और 7 से जो कम वाले लोग है 6, 5, 4 वाले 6, 5, 4, 3 वाले यह हमारे acidic solution की category में आएंगे और जो 7 से बड़े वाले लोग है 8, 9, 10, 11, 12 वाले लोग 8, 9, 10, 11, 12 वो हमारे basic category में आएंगे यानि 25 degree centigrade पर जो pH scale define किया गया है वो pH scale यह define किया गया है जो हमारे लिए important now this is the pH scale at what this is the pH scale at 25 degree centigrade यह किसी भी तरह का सवाल बन सकता है वो आप से पूर सकता है में इस लेविल पर यह जो pH scale define किया गया है यह किस temperature पर define किया गया है सारी public must हो जाएगी वो कहें यह क्या बात होती है जिसको आइडिया वो समझ जाएगा 25 degree centigrade पर ही neutral point क्या है 7 अगर आपने temperature change किया तो सर आप बता चुके अगर temperature change होगा तो k value change होगी और अगर k value change होगी तो सर यह 10 की power माइनस 14 से कम यह जादा हो जाएगा जिसकी वज़े से एच प्लस जो वाटर से निकल के आने वाले उनकी value बदल जाएगी जिसकी वज़े से पानी की pH change हो जाएगी क्या कहना चाहते हैं सर कहना यह चाहते हैं कि अगर आप पानी की बात करें at temperature consider करें which is greater than 25 degree centigrade अब बताईए क्या होने वाला अगर temperature 25 degree centigrade से जाधा ले लिया जाएगा तो उस case में जो kw की value है वो 10 रेस पर माइनस 14 से बढ़ जाए और अगर kw पानी का dissociation बढ़ जाए और अगर पानी का dissociation बढ़ गया तो kw की value 10 रेस पर माइनस 14 से बढ़ जाएगी माल लेते हैं कि वो बढ़ने के बाद let's suppose let's suppose kw बढ़ने के बाद 10 रेस पर माइनस 12 हो गया suppose बढ़ने के बाद हम ऐसे assume कर लेते कि अगर आपने temperature बढ़ आया तो kw की value बढ़ जाएगी पानी का dissociation बढ़ जाए पानी का dissociation बढ़ेगा तो ionic product बढ़ जाएगा यानि वो value माल लेते हैं कि 10 रेस पर माइनस 12 हो गई तो ऐसे में सब फिर से भाई हो गया 10 रेस पर माइनस 12 की value h plus into oh minus के बराबर होगी और पानी से आने वाले h plus और oh minus तो बराबर होते हैं तो यह 10 रेस पर माइनस 6 होगा इसका मतलब सर अब जो pH आएगी वो 6 आएगी now what is the neutral point? now the neutral point is 6 because water is always neutral at every temperature that means कहने का मतलब यह हुआ कि अब जो pH scale define किया जाएगा वो pH scale एक ऐसा pH scale होगा जिसमें 6 हमारा neutral point होगा now this is my neutral point और अगर 6 हमारा neutral point है तो 6 से छोटे वाले लोग वो हमारे acidic solution बनेंगे छोटे वाले मतलब 5,4,3 pH वाले और 6 से बड़े वाले लोग जैसे 7,8,9,10 वाले लोग यह हमारे basic solution बनेंगे क्या समझ में आ रहा है? सर समझ में यह आया कि अब हमारा 7 वाला point दिखाई दे रहा है अब हमारा 7 वाला point किस category में आ रहा है? सर अब हमारा 7 वाला point basic category में आ रहा है समझ यह? यानि कहने का मतलब यह हुआ, अब आपका pH अगर 7 है, तो अब आप basic category में है यानि इसका क्या मतलब हुआ? सर इसका मतलब यह हुआ, pH is equal to 7 हमेशा neutral नहीं होता pH is equal to 7 कभी basic हो सकता है pH is equal to 7 कभी acidic भी हो सकता अगर आपका temperature 25 degree centigrade से जादा है तो 7 वाला point पका वो neutral point के उपर होगा जिसकी वजह से आप उसको basic solution की category में डालेंगे और अगर आपका temperature माल लीजे 25 degree centigrade से कम होता तो क्या होता अगर मेरा temperature 25 degree centigrade से कम है यानि temperature जो मैंने लिया है it is less than 25 degree centigrade तब क्या होगा तो हम ऐसे ही assume कर लेते हैं कि अब जो kW की value होगी वो kW की value 10 raise power minus 14 से कम होगी assume कर लेते हैं let's suppose the kW value is suppose 10 raise power minus 16 अब ये minus 14 से कम हो गई अब ऐसे में साफ दिखाई देता है 10 raise power minus 16 will be equal to h plus into oh minus and since h and oh are equal so h plus value will be 10 raise power minus 8 molar so ultimately pH is equal to 8 now 8 will be neutral दिख राईए अब 8 मेरा neutral होगा अब जो pH scale तयार होगा उसमें जो neutral point होगा वो neutral point 8 consider किया जाएगा now the 8 will be neutral point 8 से छोटे वाले लोग अब acidic 7, 8, 6, 5 अब ये acidic system और 8 से बड़े वाले लोग 9, 10, 11, ये वाले लोग अब हमारे basic अब साब दिखाई देता है कि जो 7 वाला point है this 7 वाला point is now acidic this 7 is now acidic यानि मैं ये बताना चाहरा हूँ जो सबसे पहली बात water के बारे में कि 25 degree centigrade पर पानी से आने वाले जो H plus होते है वो 10 raise पर minus 7 के बराबर होते है और ऐसे में pH की value 7 होती ठीक है ये वाली बात दूसरी बात सर अगर आपने temperature छेडा तो पानी का KW बदल जाएगा KW के बदलने से पानी से आने वाले H plus वो तो और OH minus तो बराबर होते है लेकिन पानी से आने वाले H plus की value अब change कर जाएगी तो अब जो neutral point होगा वो 7 के उपर या नीचे shift हो सकता अगर आपने temperature बहाया तो उस case में जो 7 वाला point है वो आपका basic system की तरफ चला जाएगा क्योंकि अब आपकी pH वो neutral point की pH 7 से कम होगी और अगर आपने temperature को कम किया तो ऐसे में सर जो pH होगी neutral point की वो 7 के उपर होगी तो ऐसे में 7 वाला point 7 के नीचे आजाएगा neutral point के नीचे आजाएगा अब वो क्या बन जाएगा acidic यानि एक चीज विल्कुल clear है कि अगर मुझसे इस बार के J.Mains के पेपर में किसी एक shift में ये सवाल पूछ लिया जाए कि pH is equal to 7 is considered a neutral solution true or false the answer will be false because it will be neutral only at 25 degree centigrade if the temperature changes if the temperature is more than 25 degree centigrade then the 7 वाला point will be basic point and if the temperature is less than 25 degree centigrade then the 7 वाला point will be acidic point तब लोगों को ये वाली बात समझ में आ गई clear है ये pH सिर्फ H plus की concentration के उपर depend करेगी H plus की concentration अगर आप घटा बढ़ा रहे है तो आपकी pH value change करेगी और वो किसके उपर depend कर रहा है अगर मैं पानी की बात करूँ तो वो पानी का आइनिक product के उपर depend कर रहा है पानी का आइनिक product बढ़ेगा तो उससे आने वाले H plus बढ़ेंगे pH की value कम हो जाएगी अगर पानी का आइनिक product घटेगा तो उससे आने वाले H plus भी घटेंगे पीएच की वैल्यू बढ़ जाएगे फिर शाबाश बहुत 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 जो भी लोग class attend कर रहे हैं वो ध्यान से class attend करें सब लोग अपना इसके अंदर जो जो पूछा जाए है उसको लिखते भी रहे ताकि मुझे लगे कि तुम लोग जाग रहे हैं ठीक है चली ठीक है और आगे बात करते हैं अब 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 हाँ ये जरूर है कि सही कह रहे है एक हाथ बच्चे कि सर जो भी solutions लिए जाएंगे वो dilute solutions ही होने चाहिए हाँ बिल्कु सही है concentrated solutions की पीएच जई के स्लेवस में नहीं है क्योंकि concentrated solutions की pH calculation में आपके formula में थ्वा से change कर दिया जाता है उस case में H plus की concentration की जगा activity यूज की जाती है जो हम निकालना हमारे स्लेवस बनी तो हम चक्कर में नहीं पढ़ेंगे हमें dilute solutions की pH calculations के बारे में 14 at 25 अब देखो अगर मेरे मुझ से temperature ना निकले तो आप समझ जाईएगा 25 की बात चल लगी बात समझे रहो तो बार-बार हो सकता है temperature मैं यूज ना करूँ तो लेकिन फिर भी अगर पानी का ironic product 10 raise power minus 14 है 25 degree centigrade पर तो पानी का dissociation constant क्या है पानी की degree of dissociation क्या है सर ये क्या बात होती है ये कौनसा सवाल हो गया पानी कोई acid होए ना कि उसकी degree of dissociation निकालेंगे है पानी acid भी तो है पानी h plus देता है सर पानी base भी है सर पानी o h minus भी देता है यानि पानी का के वैल्यू भी होगा पानी का के भी वैल्यू भी होगा और वो के के भी वैल्यू दोनों आपस में बराबर होंगे वो अलग बात क्योंकि H प्लस और OH माइनस की की कोशिश करेंगे और इसको सरूर से याद रखेंगे कि पानी की जो डिगरी ऑफ डिसोसियेशन है वो 1.8 इंटू 10 रेस पार माइनस 7 है 25 डिगरी सेंटेगे इस डिगरी ऑफ डिसोसियेशन और यह कहां से निकल के आ रही है बिल्कुल क्लियर है सर जब आप डिगरी ऑफ ड 10 रेस पार माइनस 7 देन अलफा विल भी 10 रेस पार माइनस 7 बाइस सी और कंसेंट्रेशन ऑफ वाटर इस 55.5 यानि अगर आपने एक लीटर पानी लिया है तो उसका वेट एक हजार ग्राम मानेंगे जिससे उसकी कंसेंट्रेशन हमेशा 55.55 निकल के आएगी यानि पानी की क जो वैल्यू आएगी वो आएगी 10 रेस पार माइनस 7 जिसको आप सी अलफा कह रहे हैं जिसको आप 55.55 अलफा कहते हैं उससे अलफा की वैल्यू 10 रेस पार माइनस 7 डिवाइड़ बाई 55.55 निकल के आएगी जो सॉल्व करके 1.8 इंटू 10 रेस पार माइनस 9 के आस पास निक यह बढ़ी important. दूसरी बात, sir, पानी का dissociation constant क्या है? पानी का ionic product is Kw, but the dissociation constant, that means you are considering water as an acid or base, तो sir, बढ़ा असान है, हमें आता है, this into this upon this, खतम हो गया, तो sir, ऐसे में, अगर आप पानी का dissociation constant calculate करना चाहते हैं, तो पानी का dissociation constant आएगा, वो आएगा H plus concentrations into OH minus concentration and this is Kw value, divided by the concentration value, यानि this is Kw divided by C and Kw by C is 1.8 into 10 raise power minus 16, so ultimately Kb value और PKb value is 15.74, यानि हमें इस बात को याद रखना है कि पानी का Pka value, जिसको PKb भी कह सकते हैं, this is 15.74, यह दोनों information बहुत जादा important है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इस बात को नहीं समझ पाते, हमें इन दोनों बातों को बहुत अच्छी तरह से याद रखना है, clear यह, सब लोग को याली बात समझ में आ रही है, यानि water के अगर आप बात कर रहे हैं, तो water को आप साफ कह सकते हैं, सर, पानी एक ऐसा आदमी जिसका ionic product 25 degrees centigrade पर 10-14 होता है, लेकिन अगर मैं पानी को acid की तरह treat करूँ, तो उसकी K value होगी, वो K value, 15.74 होती ही, और उसका जो PK भी value है, क्योंकि OH भी देता है, तो वो भी 15.74 होगी, यानि पानी के लिए मुझे ही दो बातें, एक degree of dissociation और एक उसका dissociation constant, और तीसरा उसका ionic product जो की 10-14 होता है 25 degrees centigrade पर यह याद रखना है, यह रही है, सब लोगों को यह बात clear हो गई, PK और PK भी same है, आप समझे, जैसे अब अगर मैं यह चीज मेंशन करूँ, के, जो हमारा PK value होता है, it is minus log K, इसी तरह से जो PKB value होगा, it is minus log KB, यह बिल्कुल वैसे ही है न, जैसे, what is pH? pH is minus log H+, क्या मतलब हुआ? यानि, P का मतलब वह एक तरह से देखा जाए, तो it is minus log, आप ऐसे समझे लिए, P का मतलब है, यह minus log है, इसी तरह से देखे, यहाँ P लगा दिया, तो it is minus log K, यहाँ P लगा दिया, it is minus log KB, तो अगर आपको पानी का K, KB value पता है, तो आप log, minus log लेकर उसका PK, PKB calculate कर सकते हैं, and that is 15.74, यह मुझे याद रखना, यानि मुझे जो समझ में आ रहा है, वो यह आ रहा है, कि for water, जितना समझ में आया, वो यह, for water, K is equal to KW by C, यह important, और हमें जो समझ में आता है, वो यह आता है, कि KW की value 10 raise power minus 14 है, और concentration of water is 55.55, हमें यह बात ध्यान रखने हैं, यानि K of water, if you are asked the ionic product of water at 25, दांसर is 10 raise power minus 14, and if you are asked the dissociation constant of water as an acid or base, दांसर is 10 raise power minus 14 upon 55.55, और तुम याद कर लो इस बात को, कि अगर PK या PK भी पूछेगा, तो इसी का minus log लेना पड़ेगा, और इसका minus log कितना आता है, 15.74, यह याद कर लो, पानी की concentration या molarity 55.55 consider की जाती है, assuming the density of water is 1 gram per ml, पानी की density को 1 gram per ml ले लिया जाए, तो ऐसा कर सका, यह यह सबाज, चलिए ठीक, और आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं, आप पानी को भी use करके, अब आते हैं solutions, क्योंकि यह तो प्योर वाटर की बात चल लाई, प्योर वाटर के बारे में हमें clarity हो गई, कि अगर आपने 25 degree की बात की, then the pH of water will be 7, the neutral point will be 7, the pH concentrations of the solutions, whose pH are less than 7, they will be aceric, more than 7, they will be basic, at 25, पानी का kW 10 raise power minus 14 है, at 25 degree centigrade पर, पानी की degree of dissociation 25 degree centigrade पर, 1.8 into 10 raise power minus 7% होती है, पानी का dissociation constant 25 degree centigrade पर, 10 raise power minus 14 upon 55.55 होता है, अगर आप PK या PK भी पूछेंगे, that will be the anti-log of this, sorry, minus log of this, and the answer is 15.74, यहां तक clear है, अब आते हैं, solutions के बारे में बात करते हैं, now solutions, फिल्कु सही, अब हम solutions की बात करते हैं, अब solutions के बारे में जो discussion करना है, वो important आ रहा है, यह देखो, मैंने यहां पर पानी की KW values के बारे में बताया है, जैसे मैंने भी बताया भी था, कि अगर आप temperature को change करेंगे, देखें, यह 0 degree है, जो भी answer, जो भी यह data दे रखा है, that is, into 10 raise power minus 14, यानि, this is 0.1 into 10 raise power minus 14, किस temperature पर है, यह 0 degree पर, और 25 degree centigrade पर आप देखिए, 25 degree centigrade पर, it is 1 into 10 raise power minus 14, यानि, आप देख रहे हैं, जैसे यह temperature बरता जा रहा है, वैसे-वैसे KW value बरती चली जा रही, और इसी वज़े से पानी, यानि neutral point की pH, वो कम हो रही, इसलिए मैंने बोला था, कि 7 is neutral only at 25 degree centigrade, यानि, 25 degree centigrade पर ही 7 neutral है, जिसकी वज़े से जो pH आ रही है, वो 7, अगर आप 25 के उपर निकल जाएंगे, तो 7 वाला point आपका basic point बन जाएगा, और अगर आप 25 के नीचे रहते हैं, तो 7 वाला point आपका acidic point होगा, अगर आपने temperature mention कर दिया, कि temperature is 25, in that case 6.8 pH वाला solution पका acidic solution होगा, clear है तो मुझे इस चीज़ का थोड़ा सा, ठीक है, बहुत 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 है, चलिए और आगर बहुते हैं, next point पर आते हैं, जो main point हमें start करना, and that is pH calculations, तो सबसे पहले pH calculations के बारे में हमें बात करने जा रहे हैं, हम बात कर चुके हैं pH calculations के लिए जो formula हमें use करना है, हम जानते हैं इस बारे में pH is equal to minus log h plus, अब सब लोग बहुत ध्यान से सुनने वाले, ठीक है, सब लोग बहुत ध्यान से देखेंगे, मुझे कहीं से भी pH निकालनी है, कुछ किसी भी चीज़ की pH निकालनी है, तो मुझे सिर्फ ये पता करके बताईए, कि H plus कितने हैं, बस मुझे और कुछ नहीं चाहिए, मुझे आप H plus की value बता दीजे, मुझे और दिमाग खराब मत करिए, कि ये दे रखा है, वो solution, ना, आपको जो दे दिए सर, बरतन में कोई salt डाल दीजे, अब ये डाल दीजे, वो डाल दीजे, 10 लोगों को mix कर दीजे, 5 week acid डाल दीजे, मुझे कोई लेना देना नहीं है, सर, मुझे सिर्व ये बताईए, उस बरतन में total H plus कितने हैं, जितने भी total H plus होंगे, वही मेरा pH decide करेगा, यानि कहने का मतलब ये हुआ, pH हमेशा इस formula से निकाली जाएगी, और जिस बच्चे को बरतन से आने वाले H plus calculate करने आते हैं, वो कभी भी pH के सवालों में गल्ती कर ही नहीं सकता, खेर है ये, यानि कहने का मतलब ये हुआ, मुझे सबसे पहले इस बात का ध्यान रखना है, कि अगर मुझे pH calculations करनी है, तो उन pH calculations में, सबसे पहले जो समझ में आता है, वो ये, कि मुझे बरतन के H plus calculate करने आने चाहिए, ठीक है, अब मैं सबसे पहले pH calculate करने जा रहा हूँ, इस strong acids के लिए, अब देखो, बड़ा आसान है, मैं यहाँ कुछ लिख के लाया हूँ, उससे जादा जरूरी क्या है, मैं तुम्हें यह बताऊं, कि जो important point है, वो यह है, कि अगर आप किसी भी strong acid की बात करते हैं, चलिए हम लिख के इस बारे में बात करते हैं, अगर आप किसी strong acid की pH की बात करते हैं, तो होगा क्या, सब जब आप किसी strong acid की pH की बात करते हैं, तो उस acid से H+, निकल के आते हैं, और strong acids के बारे में क्या बोला जाता है, strong acids are strong electrolytes, और अगर ये strong electrolytes हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ, 100% dissociate करते हैं, they dissociate 100% dissociation, consider किया जाता, यानि कहने का मतलब ये हुआ, कि अगर ये strong electrolyte है, तो ये 100% इनका dissociation consider किया जाएगा, अगर आप strong acid या strong base, मैंने का इससे क्या फरक पड़ता है, फरक देखो क्या पड़ता, अब ज़रा सब लोग ध्यान से देखेंगे, सर, ये देखें, ये आपका बरतन है, और इस बरतन में आपने कोई strong acid ले लिया, माल ये HCL ले लेते हैं, तो होगा क्या, सर, जब आप HCL को water के अंदर डालेंगे, और HCL का solution तयार करेंगे, सब लोग समझना, if it is C molar solution, यानि अगर मुझे pH calculate करनी है, C molar HCL solution की, तो इसका क्या मतलब, सर, इसका मतलब ये हुआ, आपने HCL को पानी के अंदर डालकर C molarity का solution तयार किया, ठीक, अब सर, HCL पानी के अंदर जाएगा, तो सर, वो तो 100% dissociate कर जाएगा, और नीचे सर, जो पानी पड़ा है, जिसके अंदर आपने HCL को डाला है, सर, वो भी equilibrium बनाएगा, H plus और OH minus का, अभी आपने बताया था, हर temperature पर पानी का अपना एक equilibrium होता है, और वो equilibrium सर, ये बनाया हुआ, बढ़हासा equilibrium तयार, कोई issue नहीं, ये देखें सर, equilibrium, अब आप जब HCL का solution बनाएगे, तो आप उपर से HCL डालेंगे, HCL डालकर आपने एक C molar solution तयार कर लिया, सर, अब होगा क्या, होगा ये, कि सर, अब जब आप, आपको pH किस की निकाल ली, सर, pH मुझे HCL की solution की निकाल ली, यानि इस बरतन की निकाल ली, तो मैं अब इस बरतन में कान लगा के सुनूंगा, कि ये बताये, तुम्हारे total H plus कितने, अब बरतन क्या वो H plus total कितने होने चाहिए, वो आने चाहिए, सर, एक तो वो H plus जो पानी दे रहा था, बिल्कुँ सही है, और एक वो H plus जो acid से निकल के आ रहे है, सर, आप इन दोनों को जोड दीजेगा, आपको total H plus मिल जाएंगे, और वो total H plus उपर pH के formula में पूट करके, pH calculate कर लिजेगा, इसमें कुछ खास कलाकारी नहीं, फेर है ये, हाँ सर सही, अब सर इसमें दो बाते हैं, क्या, सर आप ये देखिए जरा, क्या आप ये देख पा रहे हैं कि पानी से आने वाले H plus जो हैं, और जो acid से आने वाले H plus हैं, जब आप इन दोनों को जोडेंगे, तो आपको pH calculate करने के लिए H plus का total amount मिल जाएगा, हाँ सर, इन दोनों को जोडने से मुझे total H plus मिल जाएगा, अब तो इस अकल लगाते हैं, अकल क्या लगाते हैं, एक तो सर देखिए ऐसा है, पानी से आने वाले H plus वैसे ही कम होते हैं, हाँ, बिल्कु सही है, water से आने वाले H plus तो वैसे ही बह पानी से निकल के आने वाले H plus हैं, उनको डराएंगे और ये पानी का equilibrium backward direction में move करेगा, क्या मतलब हुआ इस बात का, इसका मतलब ये हुआ, कि water से जो आने वाले H plus है, वो आराम से टूट के 10 रिस पाँ माइनस 7 बरन रहे थे, 25 degree centigrade पर, जैसी आपने उपर से HCL डाला, तो उ अगर तुम्हें H plus को बढ़ानी की कोशिश करोगे, तो ये equilibrium backward direction में जाकर H plus को घटानी की कोशिश करेगा, इसका मतलब ये हुआ सर, पानी से आने वाले H plus कम होने लगेंगे, क्या कहना चाता हूँ मैं, अगर आप acid के solution की बात करते हैं, तो acid से आने वाले H plus, water से आने वाले H plus को डढ़ाते हैं, जिसकी वजह से water से आने वाले H plus और कम हो जाते हैं, और मैं उनको neglect कर सकता हूँ, जब मैं इन दोनों को जोड़ रहा हूँ, अब सर, आप ये बताइए, कब neglect करना है, और कब neglect नहीं करना है, तो पहली situation बना रहा हूँ, जब आप पानी से आने वाले H plus को neglect करने जा रहा है, clear है ये, सर, पानी से आने वाले H plus को neglect करने की कोशिश करते हैं, कब neglect करेंगे, हम पानी से आने वाले H plus को तब neglect करेंगे, जब acid से आने वाले H plus greater than or equal to 10 raised power minus 6 molar होंगे, सब लोग बहुत अच्छी तरह से इस बात को याद कर लेते हैं, यानी acid से आने वाले H plus अगर 10 raised power minus 6 के बराबर या उससे जादा है, तो वो इतने हैं कि वो पानी को डरा देंगे और पानी पीछ भाग जाएगा, जिसकी वज़े से पानी से आने वाले H plus नगे कर दिये जाएगे, और total H plus सिर्फ कॉन सिर्फ करेगा, सिर्फ कंसिडर करेगा acid, यानी in that case, तब आप क्या लिखेंगे, in that case, H plus total, they will be almost equal to H plus coming from acid, so ultimately, the pH value of these types of solution will be minus log H plus coming from acid, and this is minus log C, acid से आने वाले, अगर उसकी concentration C है, तो उससे आने वाले H plus भी C ही होंगे, और pH की value minus log C निकाली जाएगी, पानी की, ऐसी की तैसी, क्यों? सर, पानी को डर लग रहा है, क्यों डर लग रहा है, क्योंकि acid H plus दे रहा है, सर, पानी को H plus से डर लगता है, ना, पानी को H plus के नाम से नहीं, पानी को H plus के amount से डर लगता, अगर उपर से आने वाले acid से H plus जादा गिरेंगे, तो पानी डर कर भाग जाएगा, कम गिरेंगे, तो पानी चौड़ा हो जाएगा, और कहेगा, मेरी बात भी सुनो, क्योंकि आम मुझे तुमसे डर नहीं लगता, यानि मैं ये बताना चाहरा हूँ, पानी कब डरता है, और पानी कब नहीं डरता, पानी डरता तब है, जब एसिट से आने वाल करेंगे, सीधे लॉक के फॉर्मले में बुट करेंगे, पी एज भार निकलाएगा, जंजट है नहीं, ये वाली बात, चली ठीक, दूसरी बात करते हैं, जब कुछ लोग कहने हैं, सब आप बढ़ी तेज बोल रहे हैं, तो चलो मैं अपनी अवाज दीरे करने कोशिश करता हूँ, हाला कि तो में से कुछ लोग को ये बात पता होगी कि धीर हो नहीं पाती मुझसे, मैं फिर से तेज बोलने लगूँगा, चलो फिर भी मैं कोशि पानी को डर लगता है H-plus के amount से, अगर H-plus का amount जाधा होगा तो डरेगा, कम होगा, तो नहीं डरेगा, बात खतम हो गई, सर कितना जाधा, कितना कम वो आपने बता दिया, कि पानी साने वाल H-plus अगर 10-6 molar के बराबर या उससे जाधा हैं, तो पानी बेचारा डर जाएगा, डर जाएगा, तो पानी को consider भी नहीं करना, तो solution के total H-plus majorly condeside करेगा acid, और acid से आने वाल H-plus पकड़के खड़ाक से pH निकाल लीजेगा, ये लिजे आपके सामने 2-4 सवाल लग देता हूँ, मैं, 10 raise power minus 3 molar HCl की pH निकालो, ओफो सर, पानी का क्या विचार है, पानी डर गया, म गया, कहेगा, क्या कह रहे हो, 10 raise power minus 3, जो कि 10 raise power minus 6 से 1000 गुना जादा है, सर, मैं, मर गया, डर गया, पानी की बात मस सुनिएगा, और pH डिरेक्ट लिएगा, minus log, 10 raise power minus 3, and that is 3, इसी तरह से, अगर 10 raise power minus 4 molar HCl ले लिया जाए, then answer is minus log, 10 raise power minus 4, and that is 4, इसी तरह से, 10 raise power minus 5 molar HCl ले लि 10 raise power minus 5, then answer is 5, इसी तरह से, अगर 10 raise power minus 6 molar HCl ले लिया जाए, सर, डर गया, पानी अभी डर गया, the answer is 6, लेकिन सर, अगर आपने 10 raise power minus 6 से कम ले लिया, तो गरबर है, मा लिजे 10 raise power minus 7 molar HCl ले लिया, तो answer is minus log, 10 raise power minus 7, that is 7, क्या कह दिया सर, अब तो गलत कर दिया, यहां तक तो म मुझे आपकी बात समझ में आती है, क्योंकि यह वो situation है, जहां पानी डरता, क्यों? क्योंकि acid से आने वाले H+, वो 10 raise power minus 6 molar से बराबर या उससे जादा है, लेकिन सर, यह तो गलत हो गया, क्यों गलत हो गया, सर, यह गलत है, क्यों? क्योंकि सर, इस बार acid से आने वाले है, वो 10 raise power minus 7 molar होंगे, and 10 raise power minus 7 molar is less than 10 raise power minus 6 molar, क्या मतलब हुआ? सर, इस बार आपका पानी डरेगा नहीं, सर, वो चौड़ा हो जाएगा, कहेगा, अरे, तुससे डर नहीं लगता, तू तो वैसे ही बहुत कम है, अब मेरी भात भी सुनो, बरतन के H+, निकालते वक्त, मुझे भी consider करन वरना सब गर्बर हो जाएगी, बताओ, यहां ते समझे बात, mixture of acids, और one acid, और two acid, अगर बरतन के H+, जो acid से निकल के आ रहे है, वो 10 raise power minus 6 से कम है, तो ऐसे में, सर, आप जो है, 10 raise power minus 6 से बड़े हैं, या बराबर है, तो ऐसे में, सर, पानी को चुप कर दीजेगा, अपना answer खुप चुप आप निकाल लीजेगा, लेकिन अगर आप से आने जाएगी, यह important, ठीक है, फिर, शाबाश, बहुत बढ़िया, तो चलिए इस बारे में बात करते हैं, कि सर, अब यह कैसे निकाला जाएगा, तो चलिए बढ़ा आसान है, करके देखते हैं, सर, यह बताईए, अगर 10 raise power minus 7 molar HCl है, तो pH कैसे निकाली जाएगी, फिर से मैं यह ही बोलूँगा, कि यह हमारे लिए फिर से important point आ गया, एक तो important इस वजह से है, कि वो हमसे इस पर कोई भी objective बना के पूछ सकता है, theoretical सवाल, कि why the answer of 10 raise power minus 7 molar HCl is not equal to 7, तो आप सवाब साफ साफ लिखेगा, कि अजीब बेवकूफ आदमी हो, पानी साने वाल H+, को तो तो तुमन ने consider नहीं किया था, अब क्यों consider कर रहे हो, तो अब तुम जवाब देना, कि अब पानी को आप शान्त नहीं कर सकते, क्योंकि अब पानी को डर नहीं लग रहा है, अब पानी ये कहेगा, कि मुझे भी बात, मेरी बात भी आपको सुननी पड़ेगी, आप से आने वाले H+, है और मुझे से आने वाले H+, हैं, अब आपको मिला कर ही total pH calculate करनी पड़ेगी, तो ऐसे में आप pH कैसे calculate करेंगे, इसके बारें बात करते हैं, एक तरीका है, मुझे ऐसा लगता है, इस सवाल का answer देने के लिए, आप ये काम जरूर कर सकते हैं, कि तीन तरह के बच्चे इस सवा आप लोग समझ गए कि ये बहुत बड़ा लल्लू आदमी है, क्यों लल्लू है, सर क्योंकि इसने पानी को consider ही नहीं किया, है ना, तो गलती हो गई, क्योंकि ना, H+, coming from acid, less than 10 days per minus 7, तो आपको water को consider करना चाहिए था, ठीक है, अच्छा, दूसरा लल्लू आता है, दूसरा लल हूँ, अब जो H+, निकल के आएंगे, वो total लेने पढ़ेंगे, पानी वाले भी लेने पढ़ेंगे, और acid वाले भी लेने पढ़ेंगे, अरे हमने कहा यार, ये बड़ा लल्लू कैसे, ये तो समझदार आदमी है, अब देखिए उसने, 10 raise per minus 7 तो acid वाले ले लिए, और पानी वाले उसको पता था कि 25 degree centigrade पर 10 raise per minus 7 होते हैं, now they will be 2 into 10 raise per minus 7, उसकी हिसाब से जो pH निकल के आ गए, minus log 2 into 10 raise per minus 7, and the answer is 6.7, उसके हिसाब से जो answer आ रहा है, वो 6.7 आ रहा है, क्योंकि log 2 जो है, वो 0.3 होता है, तो this is 7 minus log 2, and 7 minus log 2 is 6.7, ये लल्लू, आप इसको बड़ा ल्लू कह रहे हैं? अजीब आदमी है, सर, ये बिल्कुल समसदार आदमी है, इसने पानी को consider किया है, अभी तो आप कह रहे थे, पानी को consider करने वाला, ना करने वाला आदमी लल्लू, तो जिसने consider किया, वो बड़ा लल्लू कैसो सकता है, for reason, for reason, यह है, कम से कम, अगर जानते हो, त इसको कुछ नहीं पता चलिए ठीक है संट है। हमें हमें बतलब नहीं सर। उसको पता नहीं था बेचारा नादान आदमी, जिसको आथी बात पता हुआ वह लल्लू है सर। उसने कितना time बरबाद किया था कि पानी की सुनी जाएगी तो एक लिस्ट सही से सुनना सीखना चाहिए था इसलिए इसको बड़े लल्लू की काटेगरी में डाला जाएगा अब आता है तीसरा बच्चा सर गलती क्या हो रही है गलती यह हो रही है अभे यार तुमने पानी साने वाले है अब बड़ा लल्लू क्यों कह रहा है मैं इसलिए बड़ा लल्लू कह रहा हूं क्योंकि पानी साने वाले 10 पार-7 तब होते हैं जब पानी अकेले ख़डा हो अकेले डिसोसियेट करेगा 10 पार-7 एच प्लस निकालेगा लेकिन जब उपर से एसिड आएगा तो वो भी एच प्लस देगा जिसकी वज़े से पानी कुछ तो डरेगा सरब डरता तो नहीं था नहीं उतना नहीं डरता था लेकिन डर तो पानी को हमेशा लगेगा यानि कॉमन यानि केहना क्या चाते हैं यह भी ललू था अब आता एक समस्दार आदमी समस्दार आदमी क्या कहेगा तीसरा आदमी आया हमारा, वो intelligent आती है, जिसको सारी बाते पता है, वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है सर देखिए ऐसा है, पानी की बात तो सुनेंगे, लेकिन तमीज से सुनेंगे, कैसे सुनेंगे, सर ये देखिए, पानी आपका dissociate कर रहा था, और वो equilibrium बना रहा था, अब आ पानी इस बार ऐसा नहीं डर जाएगा, कि आप पानी की बात न सुने, पानी का देखिए ऐसा है, तुमसे थोड़ा बहुत डर लग रहा है, हमानते हैं, लेकिन हमारी बात सुननी पलेगी तुम्हें, तो वो कहना ठीक है, आप दरेंगे, उसके बाद आपकी बात सुनेंग है, मैं तो सिर्फ ये कह सकता हूँ, सर ये ली चाटलिय प्रिंस्पल है, बचपन से सीखते चले आ रहे हैं, जब उपर से H गिरेंगे, तो सर ये वाले H जो पानी से निकल के आने वाले हैं, ये रियक्शन को बाकवर्ड भगाएंगे, लेकिन सर इस बार ये इतना तेजी स से पीछे नहीं जाएगा, कि आप पानी को नेगलेक कर दे, सर पानी की बात आपको सुननी पड़ेगी, लेकिन कॉमन आयन इफेक्ट कंसीडर करने के बात सुननी पड़ेगी, बताओ ये वाली बात समझे कि नहीं, सर 10 रेस पार माईनस 7 उठाके जोड़ दीजे, अरे भई सर पानी साने वाले हेट थोड़ा सा डर जाएंगे, पीछे जाएंगे, तो पानी साने वाले हेट पार माईनस 7 से थोड़े कम हो जाएंगे, जिसकी वज़ह से मुझे वो कम वैल्यू जोड़नी पड़ेगी, ऐसे नहीं कि 10 raised power minus 7 को उठाके जोड़ दिया, clear है ये वाली बात? यानि, सर मुझे जो समझ में आ रहा है, मुझे जो समझ में आ रहा है वो ये, कि सर वाटर से आने वाले जो H plus हैं, वो वाटर से आने वाले H plus consider करने पड़ेंगे, लेकिन वो 10 raised power minus 7 नहीं होंगे due to this common eye effect, अब निकाले कैसे जाएंगे, अब सब लोग फिर बहुत ध्यान से सुनेंगे, वो क्या है, सर पानी साने वाले H plus अगर वो कम हो गए, तो माल लेते हैं, वो कम होने के बाद X हो जाएंगे, अब सर आपने बताया था, पानी जितना H plus देता है, उत्रा ही OH minus देता है, हाँ बिल्कुल है, तो इसका मलब OH minus भी X निकलेंगे पानी से, बिल्कुल सही है, लेकिन सर आब आप ये बताइए, कि अगर मैं ये equation आप से पूछूँँ, कि KW जो की 25 डिगरी पर माइनस 14 होता है, जिसकी value H plus concentration into OH minus concentration के बराबर होती है, ऐसे में H plus concentration और OH minus का multiplication कैसे लिखेंगे आप, बढ़ा clear है, H plus concentration डब्बे में कितनी है, सर X, नहीं, सर ये तो वो है जो पानी से आ रहा है, H plus concentration तो X plus C है, सर, जिसको आप अगर मैं और सही से लिखूँ, तो ये सर X plus 10 raise पर माइनस 7, acid से आने वाले भी H plus तो total H plus में count किये जाएंगे, into OH minus कितने, यानि actually जो H plus concentration है वो बरतन में, X plus 10 raise पर माइनस 7, What is X? यहाँ पर किसी को कोई confusion नहीं होना चाहिए, बिलकुल clarity से इस बात को mention कर ले, X is equal to H plus concentration coming from water, coming from water, after considering, after considering common ion effect, यानि common ion effect को consider करने के बात जो H plus आरा है, that is X, तो इसका लगी हुआ, the total H plus in the system will be H plus 10 raise पर माइनस 7, into OH must be equal to kw value, इससे आप X solve कर लेंगे, और सारी दुनिया जानती है, इस तरह की quadratic equation को solve करने के लिए, पंडित को बुलाया जाता है, सर वो पंडित धराचार method, पता नहीं कौन सा discriminant method होता है, जिससे X की value solve की जा सकती है, सर इस quadratic को solve करने के लिए X solve किया जाएगा, और X की जो भी value निकल के आएगी, इससे आपको क्या पता चल जाएगा, इससे मुझे पता चल जाएगा, कि after considering common eye effect, पानी से आने वाले H+, कितने हैं, और जैसे ही मुझे पता चलेगा, मेरा answer आएगा, minus log H+, total, and this is equal to what, this is equal to minus log X plus C, जिसमें C की value कितनी है, 10 raise power minus 7, now the X value जो आप solve करके निकलेंगे, वो यहाँ put करेंगे, इससे pH आएगी, और मैं तो तुमको यह कहना चाहता हूँ, कि मेरी इस बात को याद कर लो, कि अगर 10 raise power minus 7 molar HCl का सवाल है, तो इसका answer 6.79 होना चाहिए, सब बच्चे इसको बिलकुल अच्छी तरह से learn कर लें, क्योंकि exam में इतना time नहीं होगा, कि पंडित को बिलाओ, याद करके चले जाओ, तो answer will be 6.79, if the concentration of H plus is 10 raise power minus 7, after considering common iron effect, सवाल ये भी बहुत अच्छा बन सकता है, वो सवाल बड़े लल्लू के मतलब का बना दे, आप समझेए, वो ये भी कह सकता है, कि अगर मैं common iron effect consider ना करते हैं, तो pH कितनी आठी है, तो अगर आप common iron effect consider ना करते हैं, तो बड़ा लल्लू खुश हो जाता, क्योंकि बड़ा लल्लू क्या कहता, हमने भी consider नहीं की थी, हमने भी तो 10 raise power minus 7 और 10 raise power minus 7 को उठा के जोड़ दिया था, हमार answer 6.7 था, यानि, if you are not considering common iron effect on water, the answer value will be, the pH value will be 6.7, and if you are correctly consider, जो कि सही है, if you are considering common iron effect, then the final answer will be 6.79, clear? सवाल कैसे भी पूछ सकता है, सवाल कैसा भी पूछा जा सकता है, समझे, इसलिए बेटर यह कि कम सकम याद करके है, पंडित को बुला के, समझे, तुम कर लोगे, याद, बड़ टाइम लगेगा ना, तो पहले से याद कर लेते हैं, 10 दे स्वाल माइनस 7 का answer याद कर लेते हैं, मैं तुम्हें 10 दे स्वाल माइनस 8 का answer भी याद कर वा देता हूँ, क्योंकि तब भी पानी की बात सुननी पढ़ेगे, यहाँ, इस तुति बिलकुल, बिलकुल इस तुति, बिलकुल सही, बिलकुल सही, का ? आँसर सेम नहीं है, बिलकुल, आणसर ना चैनल का सुननी पढ़ेग लिया, आणसर इस 6.79 पामें तो हा, मेरी अवाज तुम्हें क्लास में प्रेजेंट रखती है, कुछ लोग यही कहते हैं आप इतना तेज बोलते हैं कि अगर सोने का भी दिल करें तो सो नहीं सकते हैं अब इसी में और आगे बढ़ते हैं हने तेज़यूये यही कहना चाह रहे कि अब धराचार मेंठ़ड को यूज किया जा सकता और उससे it इप अतली टुस्ष्ट हर आगे चली अब आप अब दूसरा सवाल एक Nimeda समझो गाूज्य का कई यह सहिए चरीज़य की बीड़ अच्छा सवालगते समझो neighborhood है इसमें आप यह कहना चाहरा है कि pH वैल्यू calculate करके दिखाई यह 10 रिस्पॉर्ण माइनस 8 मोलर की अरे सर पानी बोलेगा कि नहीं औरे बोलेगा ओ मस्क बोलेगा क्यों क्यों कि इस बार सर फिर वई मुझे डर आपके नाम से नहीं आप से आने अगर आपका इतना कम है तो सर मैं फिर और चोड़ा हो जाओंगा इस बार में और चोड़ा हूं समझो बात को क्यों कि इस बार एसिट से आने वाले एच प्लस और कम हो गए कितना खूबसूरत सवाल है आप समझेए इस बार के जई की पेपर में कुछ बच्चों की शिफ्ट में कितना खूबसूरत सवाल आ गया सभसे जादा कहा डरा मस्त सवाल आ गया समझेए बात को चली सवाल को अभी करते हैं एक सेगंड चलिए सवाल बताइए, एक option आया उसका, पानी के डरना आया 10 raise पॉर माइनस 3 molar HCL में, एक आया 10 raise पॉर माइनस 6 molar HCL में, एक आया 10 raise पॉर माइनस 7 molar HCL में, और एक आया 10 raise पॉर माइनस 8 molar HCL में, सबसे ज़ादा पानी कहां डरा, पानी सर सबसे ज़्यादा जो डरा वो डरा उस जगा पर जहां पर H-plus का amount सबसे ज़्यादा है 10 raise per minus 3 molar H-plus निकल के आ रहे हैं सर यहां पर H-plus सबसे कम निकल के आ रहे हैं यानि जहां पर पानी के सर पर इतने ज़्यादा H-plus बैठे होंगे सर डर कर वापिस भाग जाएगा सबसे ज़्यादा घबरहाट पानी को कहां होगी जहां पर acid से आने वाले H-plus सबसे ज़्यादा होंगे clear है यह वाली बात? अरे D option कैसे होगा? D option में तो acid से आने वाले हम नहीं डरेंगे यानि acid फिर मैं बोलूँगा मेरी इस line को याद कर लो ना यार हमें समझ में यादा क्यों नहीं याद करते हो यह डर आपके नाम से नहीं मुझे डर आपके amount से लगता है अगर आपका amount जादा तो मैं पीछे जादा भागूँगा अगर आपका amount कम तो मैं पीछे कम भागूँगा आपका amount बढ़ने से मैं घबराता हूँ आपके नाम से मुझे कोई डर नहीं लगता बास समझ रो ये यानि सबसे ज़्यादा amount कहां दिखाई दे रहा है सबसे ज़्यादा amount मुझे यहां दिखाई दे रहा है मुझे सबसे ज़्यादा घबरात होती है जिसकी वज़े से जो सही आंसर होना चाहिए, वो 10 रेस पर माइनस 3 होना चाहिए, यानि पानी सबसे ज़्यादा डरा, उस जगा पर जहां पर आसिट से आने वाले है, प्लस सबसे ज़्यादा हो, यह रही है, बहुत बढ़े है, चले ठीक है, अच्छा, दूसरी बात करते है सर, ठीक है, यहाँ पर पानी डर रहा है कि नहीं, समझो, डर तो रहा है ना, सर, क्योंकि विकास, it is 10 रेस पर माइनस 6 मोलर से कम कॉंसेंट्रेशन, तो पानी की बात सुननी पढ़ेगी, तो सर, डर तो रहा है, लेकिन उतना नहीं डर रहा है, जितना आप सोस रहा है, तो म आएगा 10 रेस पर माइनस 8 प्लस X, यानि कि 10 रेस पर माइनस 8 प्लस X into X is equal to 10 रेस पर माइनस 14, इससे X solve कर लीजेगा, और pH की वैल्यू माइनस लॉग X प्लस 10 रेस पर माइनस 8 से कल्कुरेट कर लीजेगा, मेरा तो suggestion है कि तुम इस वैल्यू को यादी कर लो, and this is 6.98, सब के लिए मैं ये बात बोलना चाहता हूं, कि 10 रेस पर माइनस 8 का आंसर भी याद कर लिया जाए, और 10 रेस पर माइनस 7 का 6.79 आंसर भी याद कर लिया जाए, क्योंकि calculate करना सर इससे धराचार method को use करना सर यह आसान कामनी बढ़ा time खाता है, कर तो लेंगे, time खाएगा सर, इ बीच वाले लोग है, 10 रेस पर माइनस 7, 10 रेस पर माइनस 8, तो इनके आंसर याद कर लेते, क्योंकि मुझे common आइन कंसिडर करना पड़ेगा, common आइन इफेक्स से इस धराचार method को solve करना पड़ेगा, और तब मेरा आंसर निकल के आएगा, clear है यह, यानि मैं जो बताना चा निकल के आ रही है, तो ऐसे में आपका आंसर बड़ा clear है, आपका आंसर जो decide किया जाएगा, उसमें पानी की बात नहीं सुनी जाएगा, ठीक है, लेकिन अगर आपका H plus concentration जो acid से निकल के आ रहा है, उसमें अगर आपकी value 10 रेस पार माइनस 6 से कम, समझ रहे हैं, 10 रेस पार minus 7 molar HCl का आंसर भी याद कर लेते हैं, that is 6.79, यहाँ पर पानी बोलेगा, common iron effect consider करके, पंडित धराचार method को यूज़ करके, आपको ये काम करना पड़ेगा, और 10 रेस पार minus 8 molar HCl को अगर आप यूज़ करते हैं, तो भी आपको इस सवाल का आंसर याद कर लेना चाहिए, इस 10 रेस पार minus 9, हो, हम 10 रेस पार minus 7, तुम 10 रेस पार minus 9, ओ, 4, ऐसी तैसी तुमारी, अब हम तुम्हारी बात ही नहीं सुनेंगे, अब हमें तुमसे मतलब ही नहीं है, और अब मेरा आंसर जो होगा, वो 7 निकल के आएगा, और इस केस में, acid को ही neglect कर दिया जाएगा, आप सम के फायदा क्या है, तु तो इतना कम है, कि हम मेरे उपर कॉमा 9 भी नहीं लगा पाएगा, और मेरे H+, तुछ से 100 गुना जादा है, इसलिए मुझे तुछ से मतलब नहीं है, इसलिए बरतन की pH, अब मैं decide करूँगा, कौन, पानी, और पानी साने वाले H+, इस बार 10 रेस पार सवाल है, 10 रेस पर माइनस 100 मोलर HCl की pH क्या होगी, 10 रेस पर माइनस 100 मोलर HCl की pH भी, सिर्फ पानी ही decide करेगा, और आंसर फिर 25 डिगरी सेंटिगरेट पर 7 ही आएगा, क्लेर है? चाबाश चाबाश, बहुत बढ़े है बहुत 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 बढ़े है पक्षन क्लियर, शाबाश चलिए और आगे बढ़ते हैं, अचाब वो यह कह रहा है कि यह बताईए कि यह तो strong acid की बात हो गई, सर, कुछ कमजोर acid भी होते हूँ, के बारे में आपके क्या ख्याल? मैंने कह दिए, कमजोर acid के बारे में भी यही बात भी हैंगी, सारी कि सब common esos, इससे कुछ नयाध होइ ना, अगर किसी बच्चियों को clarity है सरा answer अंसर निकाल लेंगे, तो चलिए, आप कमजोर acid की pH की कहानी लेके आते हैं, तब आप क्या discussion करें accounted हैं? तो discussion बड़ा clear है कमजोर asset की अगर आप बात करते हैं यानि pH calculation for weak asset चलिए कर लेते हैं pH calculations for weak asset क्या calculations होने चाहिए चलिए इस बारे में बात कर लेते हैं बढ़ा असान है सर क्या असान है कुछ भी तो नहीं करना है सर्फ एक भी चीज़ की बात याद रखनी थी सर ये जो साहब है ये weak electrolyte होते हैं मैंने का चलिए माल लेते हैं ये weak electrolyte है इसका क्या मतलब है इसका मतलब है सर ये 100% dissociate नहीं करते ये 100% dissociate नहीं करते और अगर ये 100% dissociate नहीं होंगे तो सर इसका मतलब यह हुआ कि इस बार जो भी weak acid की concentration दी गई है, उससे उतने ही H+, निकल के नहीं आएंगे, क्योंकि वो 100% dissociate नहीं कर रहा है, इससे पहले क्या था, सर अगर आपको 10 raise per minus 5 molar HCl दिया गया था, तो आपने कहा था, इससे आने वाले H+, भी 10 raise per minus 5 होंगे, क्योंकि आपने HCl को पूरा तो दिया था, लेकिन सर इस बार यह weak acid है, और weak acid क्या बोलता है, मैं 100% dissociate नहीं हो, और अगर वो 100% dissociate नहीं होगा, partially dissociate करेगा, तो ऐसे में सर फिरवाई वाली कहानी है, acid से आने वाले H+, आपको निकालने पड़ेंगे, वो H+, पानी को बोलने देंगे, यह नहीं बोलने देंगे, वो आप decide कर लिजेगा, खेल खतम होगा, कुछ कलाकारी नहीं है, बिल्कुल आसान है सर, कहीं कोई जंजट नहीं, क्या है सर, बढ़ा आसान सा example ले ले लेते हैं, माल लिजे, अब मेरा एक acid, weak acid है, H A, अब यह क्या होगा, सर इस बार यह 100% dissociate न करेगा, तो ऐसे में सर, इसकी कुछ degree of dissociation होगी, इसकी कुछ degree of dissociation होगी, हाँ, बिल्कुल होगी, सर, इसकी जो degree of dissociation होगी, उसके accordingly यह dissociate करेगा, तो it will be C1 minus alpha, C alpha, C alpha, बस खतम होगा सर, acid से आने वाले H+, जो हैं, वो मुझे दिखाई दे रहे हैं, वो C alpha हैं, खेल खतम होग बताऊंगा, मैंने का, यह गर्वर्ति मीजी मत करिए, सर, आपको alpha तो बताना पलेगा ना, तबी तो C alpha को multiply करके, मैं H+, acid से आने वाले calculate करूँगा, आप मुझे alpha ही नहीं बताएंगे, तो मैं कैसे calculate करूँगा, अरे बेखा, मैं indirectly तुम्हें alpha दे दूँगा, कैसे, मैं तु calculate करेंगे, सर, यह तो बचपन से करते चले आ रहे हैं, what is K, K is equal to concentration of H+, into A- upon concentration of HA, what is H+, C alpha, what is A-C alpha, and this is C, 1-alpha, this is equal to C alpha square upon 1-alpha, सर, बिल्कुल बैमानीन मत करिएगा, बिल्कुल साफ बात करिएगा, और साफ बात यह है, कि सर, यह है मेरा equilibrium constant K-A, जिसकी value C alpha square upon 1-alpha के बराबर, अब बताईए सर, क्या-क्या सवाल में दे रखा है, क्या K-A given है, हाँ given है, सर, क्या C given है, हाँ सर, C भी given है, तो फिर बचा क सर, alpha बचा, alpha को solve कर लीजिएगा, answer आजाएगा, खतम हो गया, क्योंकि जैसे alpha निकल के आएगा, इस alpha को यहाँ put कर दीजिएगा, आपको acid से आने वाले h-plus पता चल जाएगे, और जैसे h-plus पता चलेंगे, सर, आप h-calculate कर लेंगे, खतम हो गया, कोई बेमानी नहीं की, सर फिर से धराचार method यूज़ करके alpha calculate करना पड़ेगा, और उस alpha को यहाँ put करके h-plus calculate करने पड़ेंगे, बताओ, यह बात सबको समझ में आई की नहीं, एकदम clear है, सबको यहाँ तक एकदम clear है, अभी मैंने कोई बिमानी नहीं की, यहाँ तक सबको clear है, कि अगर k दे दिया ज हम तो यह अजीम कर रहे हैं, सब सही चला, तुम समस्तहियों के बात को पानी जनरली चुप ही रहता, लेकिन जब पानी बोलेगा तब हम बात कर लेंगे, लेकिन अभी जो हमें समझ में आ रहा है, यही जबानी चुप है, चुप चाप अभी छोड़िए, सबसे पहले यह को यूज करके अलफा कैसे निकलता, सर, के की कुशन सा अलफा निकल आई, बहुत बड़िया, शाबाश, एकदम क्लियर, शाबाश, सब लोगो यह बात समझ में आ गई, चली ठीक है, सर, अब थोड़ा सा भीमानी करते हैं, सर, पूरे chemical equilibrium में और ionic equilibrium में बिना भीमानी के मज है, अच्छा, ठीक, इसका मतलब है कि यह कम तूटता है, हाँ, सर, वी के लेक्ट्रोलाइट है, सर, कम तूटेगा, अच्छा, हो सकता है, यह इतना कम dissociate करे, जिसकी वजह से इसकी जो degree of dissociation है, अलफा, वो one से बहुत छोटी हो, बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, अगर ऐसा हुआ, आपको पता थोई नहीं, ओहो, बिमानी कर रहे हैं, अगर ऐसा हुआ तो क्या होगा, अगर ऐसा हुआ, तो सर, यही वाली जो equation है आपकी, इस equation को आप बिमानी करके, सिर्फ सी alpha square लेक सकते हैं, क्यों, क्योंकि आप ये बिमानी कर रहे हैं, कि alpha की value one के respect मे बहुत कम, सर देखिए, अब आप बिलकुल बिमानी एक चीज़ होती है, एक होता है गुन्दागर्दी, अब तो गुन्दागर्दी कर रहे हैं, जब आपको पता ही नहीं है कि alpha की value क्या है, क्योंकि आपने ये सारा drama, alpha को निकालने के लिए क्लिए है, एक बार alpha आ जाएग अगर तुमने alpha को 1 के respect में neglect किया, तो k का value c alpha square के बराबर आ जाएगा, हाँ, sir, k की value c alpha square के बराबर आ जाएगी, इससे alpha की value under root k by c आ जाएगी, बिलकु सही है, और उससे c alpha की value under root k into c आ जाएगी, बिलकु सही है, और जैसे ही आपको c alpha पता चला, आपने खटाक से pH की value minus log c alpha, that is under root k into c, sir, यह आपका final answer, बात खतम, आप देखो, मेरी बाते ध्यान से सुनना, यह आपका final answer, pH, तुम्हारे exam में जो सवाल आए, मेंस level पर, 100%, यानि 99.99%, मैं बिलकुल sure हूँ, कि आपको इसी pH के formula को use करके weak acid की pH calculate करनी है, क्योंकि उनको तुम्हें इतना time नहीं दे देते, कि आप a quadratic को solve करके alpha निकाले, समझ रहे हैं, तो आप alpha निकालेंगे, फिर c alpha निकालेंगे, यह यह time consuming लगता है, ठीक, तो जितने सवाल मैंने देखे हैं, उन सारे सवालों में, आपको यह बिमानी ही use करके pH की value minus log under root k into c से ही निकालनी परती, ठीक, लेकिन, मेरा एक suggestion IT के advance level पर क्योंकि कई बार या एक आद बार इस तरह के हरकते हुई हैं, कि आप जो सोच रहे थे, उसके हिसाब से answer नहीं आ रहा है, तो मैं आपको suggest कर रहा हूँ कि कहीं ऐसा नहों, उनको पता ही ना चला, कि उन्होंने इतना अच्छा सवाल बना दिया, बाद में लोगों कर रहा हूँ कि आप ये वाला formula यूज करेंगे या नहीं करेंगे, उसके लिए आप सबसे पहले rough copy पे sure हो जाईए, आप rough page पर बिल्कुल sure हो जाईए, कि भाया मुझे ये वाला formula लगाना है या नहीं लगाना है, अगर लगाना है तब तो answer आ गया, नहीं लगाना है, तो फिर क्या करना पढ़ेगा, नहीं लगाना तो सर इस quality को solve करके alpha निकालना पढ़ेगा, फिर c alpha निकालेंगे, जिसमें time लगेगा, अब कम से कम आपके पास दो option, या तो करना है या नहीं करना है, कम से कम गलत नहीं करना है, बास समझ रहा हूँ, या अगर आप ये sure हो गए, कि ये वाला formula नहीं लगना है, तो कम से कम आपके पास दो option है, time हो, तो solve करो इसको, और answer निकालो, time नहो, तो कम से कम गलत लिखके मताओ, वो गधे जो गलत लिखके आएंगे, वो negative marking ले लेंगे, तुम कम से कम छोड़ के आओगे, सुकूर में तो रहोगे, मेरी बास समझ हो, यानि मुझे अब सबसे पहले ये decide करना है, कि क्योंकि मुझे alpha के बारे में कुछ idea ही नहीं है, तो आप alpha को one के respect में neglect कैसे कर सकते, ये मुझे समझ में नहीं आता, इसलिए ये वाला formula यूज होगा, या नहीं होगा, assuming alpha is much more less than one, ये मुझे decide करना पढ़ेगा, तो मेरा suggestion स लोगों के लिए ये है, कि आप सबसे पहले, जब कभी भी weak acid का सवाल आएगा, बहुत ध्यान से सुनना, यानि आप जो मैं important बात बोलने जा रहा हूँ, वो ये है, जब कभी भी weak acid का सवाल आएगा, तो आपको सबसे पहले copy के कोने में चलते हैं, जैसे ही आप copy के कोने में जाएंगे, तो अब आप सबसे पहले एक काम करेंगे, क्या करेंगे, alpha is equal to under root k by c निकलेंगे, सबसे पहले, अप क्योंने गए हैं और आपने, alphi की value, under root k by c निकले आई थी ये देखिए, यहाँ alpha की value, under root k by c निकले आई, तो आपने सबसे पहले rough copy पे गए, और आपने rough copy पर जाते ही, alpha की value under root k, यह rough काम कर रहे हैं, कुछ दिखा नहीं नहीं नहीं, rough काम कर रहे हैं, rough काम पर गए, ठीक, अब alpha की value under root k by c आपने निकाली, ठीक, अगर यह value, अगर ये value 0.1 से बढ़ी आ गई अगर ये value 0.1 से बढ़ी आ गई तो आप बल्ले बल्ले कर लीजे और आप सीधे लिख्या ये h plus की value c alpha and that is under root k into c जो formula भी आपने निकाला था minus log under root k into c कि आपका answer हो गया ये लेकिन तब होगा जब rough copy पर जाने के बाद आपको ये सुकून ला अगर rough copy पर जाने के बाद आपको ये सुकून नहीं मिला है ये भी possible है कि सर ये सुकून नहीं मिले अगर ये सुकून नहीं मिला मतलब क्या हुआ मतलब सर मैं rough copy पर गया और rough copy पर जाने के बाद मेरे साथ बत्तमीजी यह हो गई कि जैसे ही मैंने alpha की value under root k by c roughly calculate की तो पता चला यह value जो है वो 0.1 से छोटी आ गई या उल्टा लिग दिया है यह मैंने 0.1 से छोटी आ गई यानि कहने के मतलब अगर यह value आपकी 0.1 से छोटी आई तो this is less than 0.1 तो उस case में आपने alpha को 1 के respect में neglect कर दिया और आपका must answer under root case ही से निकला आया ठीक अचा अगर आपकी value 0.1 या 0.1 से बढ़ी आ गई तो sir गर्बल हो जाएगा अब बैमानी नहीं कर सकते सरा तो alpha अच्छा खासा है अब अगर alpha अच्छा खासा है तो ऐसे में sir अब आप बैमानी नहीं कर सकते और ऐसे में आपको पूरा का पूरा quadratic कौन सा quadratic c alpha square upon 1 minus alpha यह solve करना पड़ेगा उस से alpha की value आएगी उस alpha से c alpha आएगा जिसकी value h plus के बराबर है और तब आप pH calculate करेंगे यानि अब आपका यह काम बढ़ जाए बताओ समझे यह बात हाँ करन मैंने वो गलती से गलत लिख दिया यानि इस विल बी पॉइंट वन इस शुड़ी लेजन पॉइंट वन बले बले हो गई सर अलफा बहुत छोटा है सर मस नेगलेक बार यह answer लिखिया यह minus log under root case ही जात कर लो क्योंकि तुम्हारे एक्जाम में तो यही बेमानी काम आएगी तुम्हारे एक्जाम में तो यही answer होगा बस यह समझ लो जो आज एक्जाम तुम जिस एक्जाम के लिए तुम घबरा रहे हो उस एक्जाम में यही answer आने वाला है हां किसी और level पर बात करें एक level उपर की बात करें तो advanced level पर यह हो सकता है कि वो आपको बेमानी करने पर मजबूर न करें वो आपसे कहें कि भाईया कोई बेमानी नहीं इमानदारी से काम करो, answer निकालो इमानदारी से, पहले quadratic बनाओ, alpha solve करो क्योंकि वो यह काम कर चुका है, लेकिन मुझे लगता है यह advanced level पर किया जा सकता है मेंस level पर ऐसा करना मुश्किल लेकिन फिर वही है, कई बार मैंने देखा है, सवाल अच्छा बन जाता है और बात में लोग कहते हैं, रे वा, मेंस वाले ने इतना अच्छा सवाल बना दिया, उनको खुद नहीं पता था, कि इतना अच्छा सवाल भी बन सकता है बास समझे लो तो इसलिए हमारे साथ ऐसी ना हो हमारे साथ तो इसलिए बहतर यही है कि आपको बेबानी करनी है नहीं करनी वो आप शोर हो जाईए तो सबसे पहले कोने में चलते हैं कोने में चलने के बाद खड़ाक से आपने सबसे पहले क्या निकाला, सिर्फ कोने में जाती है alpha की value under root K by C निकाली, under root K by C की value अगर 0.1 से छोटी आगे, है सर मदा आ गया, आपने खड़ाक से minus log under root K C सान से निकाली है, लेकिन अगर कोने में जाने के बाद alpha की value under के वाईIT की value 0.1 या उससे बड़ी आ रही है या absurd आ रही है यह बड़ी भी हो सकती है और absurd value, यह एक absurd value भी हो सकती, absurd value का मतलब two, three, four alpha, one से बड़ा हो इनहीं सकता, तो कभी ऐसा भी हो सकता है, कि alpha की KNOW यह आपसर्ड डाल यू आ रहे है, टू, थ्री, फॉर, फाइव ऐसे, तो आप समझ लीजें का भाईया, ऐसा बेमानी नहीं करेंगे, आप बेमानी नहीं करेंगे, तो क्या करेंगे, सरीय, आपको पूरा solve करना है, time हो, तो कर लो, नहीं है, तो छोदो, कम से कम गलत करके मत आ अब तक जितनी बात हुई है, क्या वो सब लोगों के समझ में आ गई है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, यानि, हाला कि बच्चे काफी कम है, लेकिन फिर भी जो लोग आएं हैं, वो लोग actively participate कर रहा है, ये बढ़ा अच्छा लग रहा है, सब लोग actively participate कर रहा है, और सब लोग चीजों को समझ भी रहा है, बहुत बढ़िया, शाबाश, बहुत बढ़िया, चलि ठीक है, तो ठीक ह हम इस फॉर्मले को बिल्कुल याद कर डालते हैं जहां वीक ऐसिट का सवाल आया खड़ाक से माइनस रॉग अंडरूर केस ही एक बार कोने में जाने के बाद रफली चेक कर लिया बस एक बार कोने में गए और रफली चेक कर लिया अरे वहाँ बहुत बढ़िया आलफा की वै यानि कि जो चीज समझ में आई है वो यह है कि जब कभी भी वीक ऐसिट का सवाल आएगा या वीक बेस का सवाल आएगा तो मुझे ये बाते ध्यान रखनी हैं पहला के की वैलू सी अलफा के बराबर होगी लेकिन तब होगी जब आप बैमानी कर चुके हो और अलफा की वै यानि मुझे सब लोगों को ये फॉर्मला याद करना है पी एच इस इक्वल टू यानि यहाँ पर सीदे सीदे ये भी लिख सकते हैं माइनस लॉग अंडर रूट ऑफ के एंटू सी मुझे ये फॉर्मला याद रखना है इसी का अगर मैं दूसरा फॉर्म याद करूँ तो इस सवाल में के डिया जाएगा उसको इहां से सौल्व लेना और जिसमें फी च दिया जाएगा उसको उपर से सौल्व करके पी एच डिरेक्ड निकाल लेना वात समझ रहो便que दे निकाल लीजीगा और अगर आपको सवाल में फी च औग इवेन है तो आप आप ओपर वाला बहुत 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 करते हैं यही चीज बेस के साथ भी होगी अगर कोई बेस है तो सर उसमें भी वही करेंगे अगर आपको लगता है कि यह 0.1 से कमा रहा है बस सर उचल के यह लिख दीजेगा यह लिख दीजेगा यह लिख दीजेगा सारे आंसर आजाएंगे खटा खट निकलाएगा और एक बार पी ओच आगया तो पी एच की वैल्यू 14 माइनस पी ओच से निकाल कर आप पी एच कैलक 14. 25 डिग्री सेंटीग्रेट पर पी एच और पी ओच का सम 14 होता है क्योंकि तुम्हें पता ही है के डबलू इस इक्वल टू के अभी जैसे हमारे बात हुई थी तो के डबलू की जो वैल्यू है वो 10 इस पाब माइनस 14 है दाट इस इक्वल टू एच प्लस इंटू OH माइनस की कॉंसेंटरिशन आप दोनों साइट माइनस लॉग लेकर ये क्वेशन तयार कर सकते हैं यह है और आगे बढ़ते हैं नेक्स पॉइंट पर आते हैं नेक्स पॉइंट आता है हमारा पी एच कैल्कुलेशन ऑफ डाई बेसिक असे अब जो है थोड़ा सा कैल्कुलेशन ठीक अब और आगे बढ़ते हैं यह इंपॉर्टेंट पॉइंट है पी एच कैल्कुलेशन स्वार वीक डाई बेसिक असे बहुत जादा उमीद है आप समझ लीजे कि जैसे यह सवाल जो है आपके इस बार मेंस के पेपर में आ गया बिलकुल आप समझ लीजेगा बहुत ज है गामेंज टॉशे चजार कि जा इससे बार मेंद रृट के और हम सब इस बात को जानते हैं कि इसका पहला dissociation constant होगा जिसको K1 कहा जाएगा और जो इसका second dissociation constant होगा जिसको K2 कहा जाएगा सारी दुनिया जानती है K1 की value K2 से काफी बढ़ी होगी तर ये सारी दुनिया कैसे जानती है सर क्योंकि सारी दुनिया को इतनी अकल है कि minus charge अगर मेरे उपर हो तो मैं अपने अंदर से H plus को नहीं जाने दूँगा इस HA minus पर negative charge है वो अपने अंदर से H plus को release नहीं होने देगा इसलिए इस equilibrium का equilibrium constant काफी कमजोर और उपर वाले equilibrium का equilibrium constant with respect तो नीचे वाला तगड़ा माना जाएगा यानि K1 K2 से बहुत बड़ा यहां तक ठीक है और royal enterprises what is die basic acid? die basic acid वो होंगे जो 2H plus furnish कर सकते होंगे solutions के अंदर यानि वो एक एक करके 1H plus देंगे फिर दुबार H plus देंगे अगर यह tri basic acid होता तो 3H plus provide कर सकता था पहले 1H देगा फिर 2H देगा फिर 3S देगा यानि वो हमारा tri basic acid होगा यानि मैंने एक di basic acid का example लिया है जिसके अंदर 1H plus निकल क्या आ रहा है फिर दूसरा H plus निकल क्या आ रहा है यह confirm है पहला dissociation constant बड़ा और दूसरा dissociation constant काफी छोटा माना जाता अब आप बताई यह pH कैसे निकालेंगे वही मुद्धा हमारा वही है सर पिएच कैसे निकालेंगे अरे कैसे निकालेंगे मतलब यह आपको total H plus दिखाई नहीं देते पहले dissociation से H plus आ रहा है सर बैमानी नहीं करेंगे क्या अरे छोड़ो लो यार पहले ही मानदारी की बात करेंगे बैमानी तो छुपा के की जाती ऐसे थो नहीं चिल्ला चिल्ला की बैमानी करेंगे पहले सीदी सीदी बात करेंगे सर एक H plus यहा रहा है सर दूसरा H plus यहां से आ रहा है सर जितने H plus यहां से आ रहा है इस डई-busic acid की concentration C ठीक है तो सर ये दोनो हमारे 00 होँगे, हां बिलकुmeye सही, फिर ये Department Dissociate करेगा कैसे, सर इसकी degree of dissociation alpha 1, यानि इसकी first degree of dissociation alpha 1 जब पहले बार टूटेगा, तो it will be C alpha 1, this is also C alpha 1 बिलकु być, क्या ये simultaneous equilibrium है क्या ये simultaneous equilibrium है हाँ सर यह simultaneous equilibrium है और अगर यह simultaneous equilibrium है तो जैसे ही उपर आप H प्लस लिखेंगे नीचे अपने आप H प्लस टैं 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 सियाद है C alpha 1 आ जाएगा अपने आप और जैसे यहाँ तुमने C alpha 1 लिखा यहाँ भी अपने आप C alpha 1 आ गया इसलिए नहीं कि सर नीचे C alpha 1 H प्लस बन रहे हैं इसके टूटने से ना सर उपर वाले H प्लस और नीचे वाले H प्लस common है तो अगर आपने उपर C alpha 1 लिखा तो नीचे भी C alpha 1 लिखना पड़ेगा आपको अच्छा अब आता है second dissociation second equilibrium सर अब यह टूटेगा इसकी degree of dissociation जो होगी माल लीजिए वो alpha 2 है तो यह कितने बनेंगे this is C alpha 1 alpha 2 और यहां से भी कितने बनेंगे C alpha 1 alpha 2 और जैसे ही नीचे C alpha 1 alpha 2 लिखा उपर अपने आप C alpha 1 alpha 2 आ जाएगा और यहां पर अपने आप 1 minus alpha 2 आ जाएगा याद है जो उपर करो वो नीचे लिखो और जो नीचे करो वो उपर लिखो और finally simultaneous equilibrium के equilibrium तयार हो जाएगा यानि आपने यह दो equilibrium तयार कर लिये और इन दोनो equilibrium में आपको बढ़ी आसानी से हर आदमी की concentrations दिखाई देती ठीक है अब सर पी एच कहा है उपने पी एच बताईए लीजिए पी एच बताते हैं सर पी एच की जो वैल्यू है वो हेच प्लस निकालेगा और जो एच प्लस टोटल निकल के आ रहे हैं मुझे लगता है आप देख पा रहे हैं it is c alpha 1 and plus c alpha 1 alpha 2 that is c alpha 1 1 plus alpha 2 so this is my final answer आप मुझे alpha 1 और alpha 2 बता दीजे मैं आपको pH निकाल के दे दूँगा हाँ बास सही है sir c आपने दे रखा है alpha 1 alpha 2 दे दो नहीं देंगे जब इससे पहले मैंने alpha मांगा था तो भी तुमने नहीं दिया था आज मैं तुमसे alpha 1 alpha 2 मांग रहा हूं हमें पता है तुम नहीं दोगे कुछ तो दोगे कह रहा है बिल्कुल मैं पहले dissociation का equilibrium constant दे दूँगा मैं दूसरे dissociation का equilibrium constant के 2 दे दूँगा जो करना है कर लेना मैंने का हो गया solve k1 का expression लिखूंगा k2 का expression लिखूंगा alpha 1 और alpha 2 निकाल के लाओंगा उसको यहाँ put करूंगा total h plus निकल के आएंगे ph निकाल के must हो जाओंगा सर कहीं कोई बेमानी नहीं कर रहे बड़ा इमानदार बन गए है अभी सारी बाते इमानदारी से चल लही है यानि की सर सबसे पहले k1 का expression लिखा जाए k1 is equal to this into this upon this that is c alpha 1 plus c alpha 1 alpha 2 this is h plus concentration into c alpha 1 1 minus alpha 2 upon नीचे क्या आ रहा है c1 minus alpha 1 तर यह k1 हो गया चलिए जरा k2 का expression बताईए क्या बनेगा k2 का expression होगा this into this upon this यानि की c alpha 1 plus c alpha 1 alpha 2 into c alpha 1 alpha 2 upon c alpha 1 1 minus alpha 2 सर यह आपका k1 है यह k2 बताओ कितने unknown है इसके अंदर कितने unknown है इसके अंदर सर k1 रखा है k2 रखा है c रखा है बचा कौन alpha 1 alpha 2 now you have two equations two unknown सर दो equations two equations solve कर लिजेगा alpha 1 and alpha 2 can be solved बस और जैसे ही solve हो सर यहाँ put कर दीजेगा आपको h plus मिल जाएंगे सर देखिया ऐसा है हम यहाँ इसलिए खटे नहीं हुए क्या आप इतनी महनत करवाएंगे हमसे सर यह तो महनत का काम है इन दो equations से alpha 1 alpha 2 solve करके ऊपर पूट करके h plus निकाला तब प्याच निकल के आएगी अरे छोड़िये ने सर बहानी करिए आप आते हैं बहानी अब ज़रा सब लोग समझा सब लोग को यह बात यहाँ तक समझ में आई है कि मैंने कोई बहानी नहीं की है मैंने सबसे पहले first dissociation alpha 1 से निकाला second degree of dissociation alpha 2 मानी और उससे दो equations बना कर alpha 1 alpha 2 solve करके total h plus calculate करने की बाते कर रहा हूँ जिसमें कहीं कोई बहानी नहीं कर रहा हूँ बिल्कु ठीक है अब आते हैं बहानी ठीक है अब आते हैं इसमें बहानी बताओ यहां तक सब लोगों को समझ में आ गया है सब लोगों यहां तक clear है हाँ सर यहां तक clear है आब आते हैं बहानी की बात क्या बहानी करते हैं आब आते हैं फिर से फिर से यह करने जा रहे हैं कि सर अभी आपने यह बताया है कि जो हमारा dissociation होता है एक dry product या Tripodic Acid का, सर, वो इस तरह से होता है, H+, तूटता है, H+, निकलता है, फिर HA- further dissociate करके H+, और A2- बनाता है, बिल्कुल सर, अभी यही बात हुई थी, चलिए ठीक है, अब आप यह बताईए, क्या यह कहना ठीक है, सर, इसका जो K1 होगा, और इसका dissociation जो constant K2 होगा, क्या यह कहना सब लोगों के बाद समझ में आ रहा है कि K1 की value K2 से बढ़ी होगी, हाँ सर, successive dissociation constant किसी भी weak acid के, वो छोटे होते चले जाते हैं, ठीक है, अगर K1 बढ़ा है, तो सर, जाना समझिएगा, यह H+, जादा निकल के आएंगे, हाँ सर, क्यों सर, ऐसा क्यों कह रहा है, कि उपर वाले की वज़े से नीचे वाले को डर लग रहा है, सर, नीचे वाले को भी तो उपर, नीचे की वज़े से उपर वाले को भी तो डर लगना चाहिए, नहीं लेकिन, क्या बताया था, डर मुझे नाम से नहीं, amount से लगता है अगर k1 बड़ा है तो ये ज़ादा तूटेगा h plus ज़ादा बनेंगे ये h plus सर दराएंगे नीचे वाले h plus को और नीचे वाला equilibrium सल जाएगा और अगर नीचे वाला equilibrium common iron effect की वज़े से सल गया तो sir h plus जो निकल के आ रहे हैं वो सिर्फ पहले वाले dissociation से निकल के आ रहे हैं second वाले dissociation से आने वाले h plus को neglect कर सकते हैं कुछ समझे यानि मैं साफ साफ बोलू तो alpha 2 is much more less than 1 और अगर alpha 2 1 से बहुत छोटा है तो अब आप pH आसानी से calculate कर सकते हैं क्योंकि अगर alpha 2 1 से बहुत छोटा हुआ तो जो pH होगी वो सिर्फ first dissociation ही decide करेगी याद करो अभी तुमने यह बोला था कि h plus total यह होगा अगर alpha 2 1 से बहुत छोटा है तो क्या मैं इसको सिर्फ 1 नहीं लिख सकता तो क्या यह answer मेरा पूरा का पूरा जो answer अभी मैंने बनाया क्या यह पूरा का अलफा 1 ही decide करेगा तो आप alpha 1 से अपना काम चला सकते हैं बात खतम हो जाएगी तो चलिए काम करते हैं अगर alpha 2 की value 1 से बहुत छोटी है तो इस equations के बारे में सोचते हैं इन equations में क्या change आएगा चली वेमानी करते हैं अगर alpha 2 बहुत छोटा है आप देख पा रहे हैं यहाँ पर अगर alpha 2 बहुत छोटा है तो मैं यहाँ पर c alpha 1 common लेंगे तो यह आ जाएगा 1 plus alpha 2 ठीक अचा आप जरा सोच के बताईए अगर alpha 2 1 से respect में बहुत चोटा है तो क्या मैं इसको यह नहीं लिख सकता कि अगर यह चोटा है तो यह 1 बन जाएगा विल्कु सही यह 1- alpha 2 भी 1 बन जाएगा यह भी बिल्कु सही आचा नीचे आते हैं यहाँ पर भी सर कॉमन ले लिजिए c alpha 1 common ले लेंगे तो 1 plus alpha 2 आ जाएगा जिसमें 1 plus alpha 2 को 1 ल देखना जब आप इसको कॉमन आप सॉल्व करेंगे तो क्या निकल के आएगा सर यहां से c alpha 1 common लिया आपने तो क्या बचा सिर्फ c alpha 1 उधर क्या बचा उधर सर यह हटा दिया उधर बचा भी c alpha 1 नीचे क्या बचा नीचे सिर्फ बचा c1 minus alpha 1 c1 minus alpha 1 this is what k1 आप अगर ध्यान से देखें तो this is c alpha 1 square upon 1 minus alpha 1 यह आपका equation k1 का बन गया अरे सर यह तो बिल्कुल वैसा ही बन गया जो weak वाले monoprotic acid का जो अभी आपने इससे पहले वाला case कराया था अब आते है second dissociation पर आप इसको ध्यान से देखें तो k2 का expression क्या change कर जाएगा k2 का expression होगा c alpha 1 common ने लिया इधर बचा c alpha 1 alpha 2 और नीचे सिर्फ c alpha 1 c alpha 1 c alpha 1 को काट देगा it will be c alpha 1 alpha यानि कहने का मतलब यह हुआ इस बार जो k2 की value आ रही है वो यह आ रही है और जो k1 की value आ रही है वो यह आ रही है तो आप alpha 2 को neglect कर सकते हैं जो भी answer होगा वो alpha 1 decide करेगा और alpha 1 की वज़े से जो भी equation बनेगी वो क्या बनेगी सर आप यहाँ से alpha 2 को 1 के respect में neglect करिए तो आपकी equation यह तयार होगी यहाँ से alpha 2 को neglect करिए तो आपकी equation यह तयार होगी और अब आप इस से pH calculate कर सकते हैं क्योंकि जो H plus concentration है, वो C alpha 1 decide कर रहा है, यानि आपको alpha 1 चाहिए, H plus निकालने के लिए, alpha 2 से कोई लेना देना नहीं, इसका मतलब क्या हुआ, किसी भी diprotic acid की जब भी pH निकालनी हो, तो उससे second dissociation का कोई लेना देना ही नहीं, यानि first dissociation ही सारा answer निकाल के दे देगा, इसका मतलब सर जिस तरह से आपने वो weak monoprotic acid का answer निकाला था, same answer यहाँ पर निकालाएगा, अब आप देख लीजे pH की value कैसे निकाल के आ रही है, बहुत सीधी सीधी बात कर रहे हैं, जो अब आपकी pH की value निकाल के आ रही है, ह प्लस जो concentration है, वो आ रहा है C alpha 1 के बराबर, समझ रहे हो, और C alpha 1 की value निकालने के लिए, आपको फिरवई करना पड़ेगा, क A1 is equal to C alpha 1 square upon 1 minus alpha 1, यहाँ से alpha 1 आ जाएगा, सर, एक काम करते हैं, एक और में मानी करते हैं, कोने में चलते हैं, एक बार alpha 1 की value, under root K1 by C से निकाल के देखते हैं, अगर यह 0.1 से छोटी आ गई, तो सर, pH की value डारेक्ट लिख सकते हैं, minus log under root K1 into C, अब मेरी बात सब लोग यह याद कर लें, कि कम से कम जो यह सवाल, J में में मेंस लेविल पर एक बार पूछा जा चुका है, क्या कि डाइप्रॉटिक आसिड की pH कैसे निकालते हो, तो डाइप्रॉटिक आसिड की pH कैलकुलेशन में, मुझे second dissociation से कोई लेना देना नहीं है, जो भी answer decide करेगा, वो K1 decide करेगा, और बेमानी करके वो answer, under root K1 into C से निकल के आएगा, जैसे पहले निकला था, कोई चक्कर नहीं पालेगा, सब लोग इस बात को याद कर लें, कि जब कभी भी polyprotic acid की pH का answer आएगा, तो आप हर बार answer कैसे निकालेंगे, first dissociation constant को use करेंगे, क्योंकि second dissociation constant वैसे ही कम होता है, उससे आने वाले H+, वैसे ही कम है, और common ion effect की वज़े से खतम हो जाते हैं, इसलिए जो भी H+, निकल के आएगे, वो K1 की वज़े से निकल के आएगे, जो भी deciding factor होगा, वो first dissociation होगा, यानि किसी भी polyprotic acid को, आप एक monoprotic acid, जो भी इससे पहले वाला case किया था, उसी तरह से deal करिए, खेल खता है, बताओ यहाँ तरह समझे कि नहीं, अब यह सवाल तो सर, अभी मैं आपको दिखाऊंगा, प्रिवेस एर में एक सवाल आया था, यह सवाल तो पूछा जा चुका है, कि pH कैसे निकालेंगे, सर और इस साल क्या पूछ सकता है, तो चलिए, इस साल की बात कर लेते हैं, इस साल वो हम से पूछने जा रहा है, J23 में, क्या पूछने जा रहा है? सर, वो मुझसे पूछने जा रहा है, what is degree of dissociation alpha 2? वो मुझसे पूछने जा रहा है, second degree of dissociation क्या होगी? सर, अभी तो आपने बताया था, यह second dissociation बहुत कमज़ोर होता है, common आइन के वज़े से बरबाद हो जाएगा, तो second degree of dissociation is 0, ना, 0 नहीं हो सकती, तुम जानते हो ना, दो बार टूटते हैं, तो सर, second degree of dissociation बहुत कम होगी, much more less than, इसमें कोई शक नहीं है, alpha 2 is much more less than 1, इसमें कोई शक नहीं है सर, लेकिन कितनी होगी, k2 का expression c alpha 1, alpha 2 था, मैं आपको एक बार जल्दी से दिखा देता हूँ, k2 का जो expression बना था वो मेरा, वो c alpha 1, alpha 2, यह देखिया, और अगर k2 की value c alpha 1, alpha 2 है, तो इससे alpha 2 अगर आप calculate करना चाहते हैं, तो alpha 2 कितना निकल के आएगा, alpha 2 की जो value निकल के आएगी, तो ध्यान रखें, मुझे पूरी उमीद है, कि इस बार वो alpha 2 से related कोई ना कोई बात जरूर करेगा, यानि अगर कोई weak diprotic acid हो, और आप से ये पूछा जाए, कि उसकी second degree of dissociation क्या होगी, क्योंकि पहली degree of dissociation तो बच्चा इसलिए निकाल लेगा, क्योंकि उसको पता है कि सर ये तो weak monoprotic acid की तरह treat करता, तो first degree of dissociation तो under root K1 by C से निकल आएगी, second degree of dissociation कैसे निकलेगी, तो वो सब लोग याद करके जाए, second degree of dissociation K2 upon H plus concentration से निकल के आएगी, और H plus की concentration C alpha 1 से निकल के आएगी, यानि आप आसानी से ये value यूज़ करके alpha 2 calculate कर सकते हैं, clear A वाली बात? अच्छा, दूसरी information क्या मांगी जा सकती है, दूसरी information मांगी जा सकती है, कि जो आपका, जो di anion है हमारा, जो H2A के टूटने से A2 minus बना, वो कितना है? तो आप ज़रा ध्यान से देखो, H2A के टूटने से जो A2 minus बना, वो कितना बना? जो ये बना, कितना बना? C alpha 1, alpha 2. तो ये जो C alpha 1, alpha 2 है, that will be the concentration of A2 minus, और वो di anion की concentration indirectly किसके बराबर है? दिख रहा है? A2 के बराबर है, यानि कि अगर आपको सवाल में K2 के, K1 की value दे रखी हो, तो आप di anion की direct concentration K2 से equate कर सकते हैं. ये information इसलिए important है, जो मुझे लगता है, जो लोग सुन रहे हैं, तो वो सारी बाते समझ के जाएं, और इसलिए मुझे लगता है, कि di anion की जो concentration है, इट शुड भी इक्वल टू K2. सब लोग ये तीन बाते, मैं इनको अभी अलग से नोट कर रहा हूँ, ये तीन बाते सब लोग नोट करेंगे, और इसको याद रखेंगे, मैं इसको अलग से नोट करने जा रहा हूँ. पहला, for any type acid, यानि H2A, अगर डाइप्रोटिक वीक असिट की बात कर रहा है, तो सब लोग इसको अच्छी तरह से याद कर लें, कि जो H plus की concentration है, इट विल बी C alpha 1, ठीक है? और alpha 1 की value, under root K1 by C. पहली बात, दूसरी बात, जो हमारा alpha 2 है, that is equal to K2 upon H plus की concentration, ये दूसरी information, तीसरी information, the concentration of A2 minus, it is equal to A2. ये तीनों बाते मेरा suggestion है, जरूर याद करके जाओ, क्योंकि ये हमसे exam में पूछिये जा चुके हैं, जो पूछा जा चुका है, वो pH value पूछी जा चुकी है, हो सकता है, इस बार alpha 1, alpha 2, या A2 minus की concentration हमसे पूछ ले, क्योंकि आपके exam में जो सवाल आया है, वो भी मैं आपको अभी दिखा देता हूँ. फिर है? यानि कि ये ले लेते हैं. ये information जो भी मैंने तुम्हें बताई, ये एक exam में, देखिए, अब 2021 के exam में एक shift में पूछा गया था, और वो sulfurous acid के बारे में बात कर रहा था, ये समझ में आता है हमें, this is a weak diprotic acid, जिसके K1, K2 आपको सवाल में दे रखे हैं, ये देखिए, K1 दे रखा है, K2 दे रखा है, पूछा क्या जा रहा है कि find out the pH, सर, pH की बात हो चुकिए हमारी, बैमानी करनी है ना सर, देखिए लीजे, K2 क्या मरा हुआ, 10 दे रखा है, और K1 10 की power minus 2, औरे सर, ये तो बर्बाद हो गया, बर्बाद हो गया तो pH कौन decide करेगा, सर, pH first dissociation decide करेगा, आग बंद करके लिख क्या आएंगे, सर, pH is equal to minus log under root, कौन सा के, सर, ये पूछा जा चुका है, ये पूछा जा चुका है, और क्या पूछ लेता, वो ये भी तो पूछ सकता था, क्या बता सकते हो, what is alpha 2, कितना मस्त सवाल होता, क्योंकि alpha 2 की value जो होती, वो alpha 2 की value अगर मुझसे निकलवाता, जो कि इस साल पूछ सकता है, वो होती, k2 upon h plus concentration, और h plus concentration दुनिया जानती है, वो c alpha 1 के बराबर है, यानि आपको सवाल में सारी चीज़े, और c alpha 1 किसके बराबर है, c alpha 1 है, k2 upon under root of k1 into c, सर, आप इस equation को use करके, आसानी से, यही तो है h plus की concentration, अब आसानी से, इस equation को solve करके alpha 2 निकाल लेते, और वो यह भी पूछ सकता था, कि जो dianine है हमारा, कौन है dianine? sulfide ion, इस sulfide ion की concentration क्या है, तो अभी बात हुई, sulfide ion की concentration k2 decide करता है, और k2 value सवाल में दे रखी है, so this will be the concentration of sulfide ion. अब तुम समझो, जो पूछा क्या गया है, वो यह पूछा गया है, और इसको directly solve कर सकते हैं, under root k1c, यानि कोई भी polyprotic acid हो, weak acid, तो जो h plus होगा, वो k1 decide करेगा, आपको k2, k3 से कोई मतलब ही नहीं, हाँ, अगर आपको finally degree of dissociation further calculate करनी हो, जिसकी value बहुत कम आती है, कर सकते हैं, साथ डाइनाइन की जो concentration होगी, वो k2 के बराबर होगी, यह तीनों बाते आप कर लेंगें, clear? सब को यह बात समझ में आ गई? टिक, चलिए, और आगे बढ़ते हैं, next point बढ़ते हैं, next point है हमारा mixture of 2 weak acids, तो फटा-फट इसके बारे में बात कर लेते हैं, mixture of 2 weak acids की pH calculation कैसे करेंगे? बहास आने सर, mixture of 2 weak acids में 2 weak acids ले ले लेते हैं, एक concentration C1 ले ले लेते हैं, और एक ही concentration C2 ले ले लेते हैं, अब इसकी कुछ degree of dissociation होगी, तो यह alpha 1 माल लेते हैं, it will be C1 alpha 1, and this is also C1 alpha 1, क्या यह simultaneous equilibrium है? है, तो जैसे उपर C1 alpha 1, तो नीचे भी C1 alpha 1, बिल्कुल सही है सर, अब नीचे वाले को तोड़ते हैं, this is C2 1 minus alpha 2, तो यह भी C2 alpha 2, यह भी C2 alpha 2, नीचे C2 alpha 2, तो उपर भी C2 alpha 2, मैंने बताया था, simultaneous equilibrium का बात, जरूर ध्यान रखना, simultaneous equilibrium में, हमें इस चीज का ध्यान देना पड़ता है, कि जो आदमी common है, उसकी concentration common दिखाई देनी चाहिए, यानि एक चीज़ क्लियर हो गई सर, उपर वाला आदमी degree of dissociation alpha 1 शो कर रहा है, और नीचे वाला आदमी degree of dissociation alpha 2 शो कर रहा है, उपर वाले से आने वाले h plus c1 alpha 1 है, और नीचे से आने वाले c2 alpha 2 है, तो बरतन के जो total h plus है, सर वो ये, ये will be the total h plus इंदा container, इसका मतलब ये हुआ, अगर बिल्कुल इमानदारी से बात की जाए, तो जो h plus concentration होगी, वो c1 alpha 1 प्लस c2 alpha 2 से निकाली जाएगी, ठीक है ये, तो अगर आप बिल्कुल इमानदारी की बात करते हैं, तो जो h plus value है, वो c1 alpha 1 प्लस c2 alpha 2, अब आप बताइए आप क्या बोलेंगे, c1 दे दो, ले लो, c2 दे दो, ले लो सर, alpha 1 नहीं देंगे, alpha 2 नहीं देंगे, कुछ तो दोगे, सर इन दोनों weak assets की k value दे दीजिए, हो गया solve, यानि इसका dissociation constant k1 दे दिया जाएगा, and that will be equal to c1 alpha 1 plus c2 alpha 2 into c1 alpha 1 upon c1 1 minus alpha 1, दूसरे वाले का k2 सवाल में दे देगा, k2 is equal to c1 alpha 1 plus c2 alpha 2 into c2 alpha 2 upon c2 1 minus alpha 2, सर, ये equations तयार हो गई, इन दो equations में दो unknown से alpha 1, alpha 2, solve करिएगा, और solve करके यहाँ put कर दीजिएगा, सर, आपको total h plus पता चल जाएगे, pH आ जाएगी, इसमें कोई बैमानी नहीं आ रही, इसमें कोई बैमानी नहीं आ रही है, लेकिं सर, अगर बैमानी करनी हुई तो क्या करेंगे, अब आते हैं बैमानी वाली बात, क्या, दोनों weak हैं, हाँ, दोनों की degree of dissociation कम होंगी, हाँ, और दोनों एक दूसरे के उपर common iron effect लगाएंगे, हाँ, सर, दोनों एक दूसरे के उपर common iron effect लगाएंगे, जिसकी वज़े से दोनों equilibrium पीछे जाएंगे, तो सर, एक चीज़ तो clear, अगर दोनों की degree of dissociation already कम थी, because they both are weak assets, common iron की वज़े से वो और कम हो जाएंगी, तो इसका मतलब यह तो clear हो गया, सर, alpha 1 को भी 1 के respect में neglect कर सकते हैं और alpha 2 को भी 1 के respect में neglect कर सकते हैं, और अगर आप ऐसा करते हैं, तो नीचे वाला equation 1 बना, और नीचे यहाँ भी 1 बना, और अब यह equation बहुत simple सी दिखाई देती है, और अब यह equation दिखाई देती है, C1 से C1 cancel हो जाएगा, और अब ये equation दिखाई दे रही है अब इन दो equations को solve कर दिया जाएगा और इन दोनों से अलफा 1 अलफा 2 calculate कर लेंगे मैं तुम्हें solve करके ये याद करने के लिए बोल रहा हूं कि आप पहले से इसको solve कर लीजिए alpha 1 की जो value आती है वो आती है k1 upon under root of आसानी से solve कर सकते हो तुम k1 c1 plus k2 c और जो alpha 2 की value आती है वो आती है k2 upon under root of k1 c1 plus k2 c विल्कुल आसानी से याद कर सकते है alpha 1 alpha 2 आती है अब आप क्या करेंगे sir मुझे चाहिए h plus concentration और h plus की value कितनी है c1 alpha 1 plus c2 alpha 2 and that is equal to k1 c1 upon under root of k1 c1 plus k2 c2 plus k2 c2 upon under root of k1 c1 plus k2 c2 आप इसको solve कर लीजे देख लीजे यह solve करके under root of k1 c1 plus k2 c2 के बराबर आएगा and this is the total h plus coming from asset फेल खतम इसको याद कर सकते हैं बहुत सीधा है कि इसको हम याद करके अपना काम चला सकते हैं याद कर लेते हैं दूसरी बात alpha 1 की value वो k2 upon under root k1 c1 plus k2 c2 से निकाला जाएगा k1 c1 plus k2 c2 से निकाला जाएगा ये दूसरी तीसरी बात हो गई और finally जो h plus की concentration आएगी वो under root of k1 c1 plus k2 c2 से निकाला जाएगा ये चार बातें जो हैं वो हमें ध्यान रख लेनी चाहिए किसलिए बोल रहा हूं है क्योंकि हो सकता है हमसे इस exam में इस से related कोई बात पूले because एक दो साल पहले उसने diprotic acid के बारे बात की तो हो सकता है diprotic acid के बारे में वो एक दो बाते कर ले जो अभी हमने बात की थी और हो सकता है वो weak acid के mixture से relate कर दे तो अगर वो weak acids के mixture से relate करता है तो h plus concentration under root k1 c1 plus k2 c2 से निकाली जाती है आपको सवाल में k1 k2 c1 c2 सब दिया जाएगा सीधे put कर दीजेगा answer आ जाए फिर कब के समझ में आ रहा है चलिए अब आते हैं इसी पर एक छोटा से सवाल देख लेते हैं तो बड़ा सीधा से सवाल है तुम देख लो क्या पूछ रहा है calculate the pH of the solution obtained by mixing equal volumes of 0.02 molar HOCl और 0.2 molar astic acid pH निकालनी अब सब सब्सक्राइब बताओ क्या ये दोनों weak acids के mixture का सवाल है चेक करो हाँ सब्सक्राइब दोनों weak acids के mixture का सवाल है कैसे सब्सक्राइब आप देख लीजे एक weak acids का के दे रखा इतना और दूसरे का के दे रखा इतना तो sir that means दोनों weak acids है और दोनों को मिलाया जा रहा है अच्छा इसमें important बात क्या है important बात ये कि दोनों लोगों के जब आप equal volumes को मिलाते है तो बरतन के अंदर दोनों लोगों की concentration हाफ हो जाएगी समझाओ क्योंकि sir जब volume equal मिलाया जाता है तो total volume double हो जाता volume के double होने से concentration हाफ हो जाती तो बस इस बात का ध्यान रखना कि अब अगर आपको h plus calculate करना है तो formula मेरा याद रखना तुम कौन सा formula था k1 c1 plus k2 c2 बिल्कुल सही है sir इसमें सिर्फ एक बात का ध्यान रखना कि जो k1 है वो तो ठीक है sir आपने 2 into 10 raise power minus 4 दे रखना चलिए ठीक है लेकिन जो concentration आप यूज कर रहे है वो ये मत यूज करिएगा क्योंकि जब आप इसको मिला देंगे तो concentration इसकी आधी हो जाएगी clear है ये सब लोगों को सब लोगों इस बात का ध्यान रखना और किसी भी तरह का सबाल आएगा तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखना कि जब दो volumes को मिलाया जाता है तो concentration घट जाती है और अगर दोनों equal volumes है तो volume double हो जाएगा जिसकी वज़े से concentration हाफ हो जाएगी तो जो concentration आपको individually 0.02 दे रखी है वो 0.01 बन जाएगी इसी तरह से k2 की value 2 into 10 raise power minus 5 है और वो भी आधी 0.1 बन जाएगी अगर आप तमीज से देखें तो this is finally कितना आ जाएगा अब 4 into 10 raise power minus 6 this is 4 into 10 raise power minus 6 and if it is 4 into 10 raise power minus 6 so this will be 2 into 10 raise power minus 3 अब 2 into 10 raise power minus 3 से आप pH calculate कर लीजे कितना हसान आ गया अब pH value is minus log 2 into 10 raise power minus 3 and this is कितना आ जाएगा 3 minus log 2 and 3 minus log 2 is 3 minus 0.3 and that is 0.7 यहां सरागी इसमें जाहतर बच्चे गलती यही करते है सारे बच्चे यही गलती करते है इस बात का ध्यान रखना सारे बच्चे गलती यह करते है कि वो concentration को 0.02 ही लेके चलते है actually यह 0.02 नहीं होगी concentration जब 2 equal volumes मिलाए जाएंगे तो concentration half हो जाएगी यह ध्यान रखना यानि सवाल का जो main point है वो यह है कि बच्चे को 2 weak acids की mixture की pH का formula पता होना चाहिए और साथी साथ इस बात का पता होना चाहिए कि जो concentration है वो 0.01 और 0.1 रखी जाएंगी ना कि 0.02 और 0.2 क्यों? क्योंकि जब equal volumes add के जाते हैं तो volume डबल हो जाता है जिसकी वज़े से concentration half हो जाती फिर पॉद वले हैं शाबाज चलिए अब आते हैं next point next point क्या है सर यह तो pH calculations के सवाल है हमने इतनी अच्छी तरह से पढ़ लिया दो घंटे में सर आप weak acid देंगे under root K into C से कोने में जाके चेक कर लेंगे weak acids का mixture देंगे under root K1 C1 plus K2 C2 से answer निकाल देंगे अगर आप dipotic acid देंगे तो K1 से answer निकाल देंगे हमें सारी चीजे clear हो गई अब आते second portion पर जो इस chapter का important portion है and that is hydrolysis यानि अगर मैं आप second portion की बात करूँ वो है salt hydrolysis what is salt hydrolysis अर्दीशी केश राज बहुत देर से पूछ रहे है sir duration क्या रहेगी देखो बिटा मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इस पूरे chapter को ऐसा cover कर लिया जाए ताकि advanced level पर भी कोई सवाल आए तो हम गलत ना करें बाकी मर्जी तुम्हारी है अगर तुम्हें लगता है तुम अभी नहीं देख सकते तो तुम इसको बात में भी देख सकते हो जैसा तुम्हारा दिल करें तो हो सकता है उससे थोड़ा सा और आगे बढ़ जाए तो मैंने इसलिए वो सारी बाते की चलिए और आगे बढ़ते हैं अब पीवाई क्यूस भी अभी इसी के साथ आते जाएंगे तुम लोग अरे सब अभी कर लेंगे बटा तुम टेंशन मतलो ठीक है क्योंकि पीवाई क्यूज में सिर्फ वीक इसिट से रिलेटेट सवाल नहीं है हाइड्रॉॉलिस से रिलेटेड या फिर बफर सल्यूशन या सॉल्यूबिलिटी से रिलेटेड भी सवाल है तो एक बार मैं थोड़ा सा कवर करता हूँ उसके बाद PYQs भी उठा लेता हूँ, ठीक है, तो चलिए, अब Hydrolysis की बात करते हैं, कोई सोच के बता सकता है कि, कार्तिक हम पूरा ही करेंगे बेटा, इन सारे बच्चों के चक्कर में नहीं पढ़ेंगे, जिसके अंदर जितनी हिम्मत हो, वो उतरा देख सकता है, तो मेर suggestion यही है कि सब लोग कोशिश करो, थुआ सा हिम्मत का काम है, पूरा आयनीक इकलिवरी हम इस duration में cover करने की कोशिश करेंगे, तो थुआ सा हिम्मत के साथ बैठो, ठीक है ना, मुझे भी तभी थुआ सा जाधा motivation मिलेगा, जब तुम involved रहोगे, तुम involved नहीं रहोगे, तो आप पानी में डालते हैं, तो वो घुल जाए, तूट जाए, ठीक है, बिल्कुल सही, लेकिन जब उसके कैटाइस एनाइस जो तूटने के बाद बने, अगर वो वाटर से केमिकली रियाक्ट करने लगे, तो इस प्रोसेस को हाइड्रॉलिस का नाम दिया जाता, यानि कहने का मतलब यह हुआ, पानी में जब सॉल्ट को डालोगे, तो वो भीग जाएगा, बिल्कुल सही है, लॉक की वैल्यू दी जाएगी, अब लॉक की वैल्यू हमें सवाल में दी जाएगी, इसमें कोई इस्यू रही, ठीक, ठीक, अचाँ, अब वो क्या कहना चाहरा है, ठीक है, भीगने के बाद हर salt टूट जाता है। टूटने के बाद क्या बनता है? सर केटाएन और अनाइन. अगर वो केटाएन या अनाइन पानी में बाचीत कर रहे हैं, यानि रियाक्शन कर रहे हैं, तो इस process को hydrolysis का नाम दिया जाता है। अब सर ये बहुत सारी possibilities हैं, क्या possibility हैं? पहली possibility ऐसी है, कि एक ऐसा salt लिया जाए, जो strong acid और strong base का salt. ऐसा भी हो सकता सर एक ऐसा salt है, जो strong acid और strong base का salt है? हाँ, बिल्कुल हो सकता है. जैसे सर NACL, आप समझेए, आपने NACL का एक salt ले लिया, NACL. अब तुम सब लोग जानते हो, NACL जो salt है, वो बना कैसे होगा? सर, NACL का जो salt है, वो NaOH और HCl की reaction से तयार किया गया होगा. ये हमारा strong base होता है, और ये हमारा strong acid होता है. ठीक है? हाँ, सही है. सर, जब आप NACL को पानी में डालेंगे, तो क्या होगा? आप बिल्कुल हो सकता है. इस strong acid से तो बने, लेकिन weak base से बने. सर, माल लिजिए ammonium chloride ले लेते हैं. सर, ammonium chloride is coming from ammonium hydroxide plus HCl. Now, this is weak base and this is strong acid. तो ultimately, ये वो salt है, जो strong acid और weak base से बना है. चलिए ठीक है. सर, इस salt को पानी में डालेंगे, तो क्या होगा? इस salt को जब आप पानी में डालेंगे, तो ये भीग जाएगा. भीगने के बाद तूट जाएगा. तूटने के बाद, अगर इसके cation and anion water के साथ react कर रहे हैं, कोई भी, चाए cation, चाए anion, चाए दोनों लोग, अगर react कर रहे हैं, तो आप, sir, इसको hydrolysis का नाम देंगे. चलिए, ठीक है, ये भी देखते हैं, और तीसरी बात करते हैं. तीसरा, sir, ऐसा भी salt हो सकता है, जो weak acid और strong base का salt हो. हाँ, बिल्कुल हो सकता है. weak acid, strong base का salt, माल लीज़े, na cn ले ले लेते हैं. है, ये कहां से बना है? sir, ये hcn से बना होगा, और naoh से बना होगा. hcn एक बड़ा ही कमजोर acid है, और naoh मेरा strong base है. sir, ये वो salt है, जो strong base और weak acid से बना है. इसको पानी में डालेंगे तो क्या होगा? अरे बेटा, किसी भी salt को पानी में डालोगे, वो भीग जाएगा, भीगने के बाद तूट जाएगा, अब reaction हुई है नहीं? that is the hydrolysis का case. होगी है नहीं? वो हम बाद में decide करते हैं. ठीक है? चौथा salt कौन सा लिया जा रहा है? चौथा एक ऐसा salt लिया जा रहा है, जो कि weak base weak acid का salt है, जैसे माली जा अपने NH4-CN ले लिया है. ये कहां से बना होगा? सर, ये ammonium hydroxide से बना होगा, और साथी साथ HCN से बना होगा. कमजोर base माना जाता है, और ये कमजोर acid माना जाता है. इसका क्या होगा सर? कुछ नहीं, पानी में जाएगा, तूटनेंगे तो सारे ही, हाँ सारे तूटेंगे. रियाक्शन करेगा या नहीं करेगा पानी से, ये कैसे decide करेंगे? अब आते हैं काम की बात. यानि मैं अब काम की बात करने जा रहा हूँ, कि जब कभी भी किसी salt को पानी के अंदर डाला जाए, तो क्या चीज होगी ही होगी? सर, वो भीगेगा ही भीगेगा. आरे, कैसी बाते करें सर, किसी को भी पानी में डाले के तो भीगेगा ही भीगेगा. भीगने के बाद वो तूटेगा ही तूटेगा. कोई भी salt? हाँ सर, सारे salt. पानी में गए भीगे तूट गए क्या बनता है सॉल्ट के टूपने से सर कैटाइन बनता है और एनाइन बनता है अब ये कैटाइन और एनाइन में से कोई भी एक आदमी या दोनों आदमी पानी से बात कर सकते हैं और अगर इन्होंने water से chemically react कर रहे हैं तो क्या तुम मानते हो इसको hydrolysis का नाम दिया जाएगा अगर cation पानी से बात कर रहा है तो cationic hydrolysis, anion पानी से बात कर रहा है तो anionic hydrolysis, दोनों लोग पानी से बात कर रहे हैं तो both hydrolysis और अगर कोई पानी से बात नहीं कर रहा है तो नो हाइड्रॉलिस यह चार केसिज हैं जो हमें समझ में आने चाहिए क्लियर है चाबाश बहुत बढ़िया तो इसका अलब यह हुआ सर यहां से आप इस हाइड्रॉलिस को स्टार्ट कर देना चाहिए कि आप किसी सॉल्ड को लेके आईए और सर उसको पानी में डाल के दिखाईए क्या होने वाला है तो चलिए मैं अब एक जंडल बात करूँगा और फिर एक एक करके बात करूँगा सर एक सॉल्ड लेके आते हैं पानी के अंदर AB solid और इस AB solid को आप कहां से लाए तो सर क्योंकि यह salt है तो हमें पता है यह salt acid base reaction से बना होगा तो सर एक base लाए होंगे आप AOH और एक acid लाए होंगे आप BH सर इन दोनों की reaction से AB solid तयार होगा बात को एक cation हो गया एक anion हो गया cation is coming from base इस बात को सब लोग ध्यान रखेंगे cation कहां से आता है सर कैटाइन base से आता है और जो salt का anion होता है वो कहां से आता है वो acid से आता है चलिए ठीक है सर तो A is coming from AOH and B is coming from BH चलिए ठीक है अब सर यह बताइए इसको पानी में डालने से क्या होगा कितनी बार बताएं सर इसको अगर आप पानी में डालेंगे तो यह भीग जाएगा यह लिजे भीग गया जो भीग गया वो तूट गया यानि यह अगर भीग गया तो यह तूट जाएगा क्या बनाएगा सर यह A प्लस आक्वस बनाएगा और यह B माइनस आक्वस बनाएगा हो गई हाइडरोलिसिस है इसको तो हाइडरोलिसिस कहते है ललू हो यह हाइडरोलिसिस नहीं है यह तो डिसोसियेशन है हर सॉल्ट का होता है जो घुलता है वो तूटता है यह तो पुरा यह रही वाली बात चलिए शुरू करते हैं, तो माल लेते हैं, कि सर A+, माल लीजे, A+, पानी में बात करता है, अब ज़रा सब लोग ध्यान रखना, अगर A+, पानी में बात करता है, तो इसका मतलब पानी से रियाक करेगा, बिल्कुल रियाक करेगा, डियाक्शन में क्या होगा Logical है sir A plus पानी में से OH को खीचेगा अगर A plus पानी में से OH को खीचेगा तो AOH बनेगा और release क्या होंगे? H plus भई पानी में से अगर आपने OH ले लिया तो क्या छूटा? H plus इसका मतलब यह हुआ कैटायन पानी में बात कर रहा है अगर cation पानी में बात कर रहा है sir तो आज से इसका नाम cationic hydrolysis रख दीजिएगा अगर ऐसा हुआ तो this is cationic hydrolysis यह कैसे decide करेंगे कि ऐसा होगा कि नहीं अभी decide करते हैं तो अगर ऐसा हुआ तो this will be the equation and the resultant solution will be acidic clear है this is h plus the resulting solution will be acidic सब लोग समझना इस बात को यानि अगर किसी salt का cation सिर्फ hydrolysis कर रहा है तो water में h plus release करेगा जिसकी वजह से resultant solution acidic होगा अभी हम बिल्कुल theoretical बाते कर रहा है qualitative फिर हम quantitatively discussion करेंगे qualitative discussion क्या है कि अगर आपने cation को पानी में डाला और वो cation पानी में बात करने लगा अगर हम अभी decide करेंगे कि करेगा या नहीं करेगा माल लो करेगा तो क्या release होंगे h plus और अगर वो h plus release करेगा तो पक्का वो क्या release करेगा वो पक्का solution क्या बनेगा एस दिए चली ठीक और आगे बात करते हैं माल लीजे एनाइन पानी में बात करें अगर एनाइन पानी में बात करें तो उसको एनाइनिक हाइडरॉलिसिस का नाम दिया जाएगा अगर एनाइन पानी में बात करता है तो उसे एनाइनिक हाइडरॉलिसिस का नाम दिया जाएगा एनाइन कौन है मेरा माल लीजे b minus तो अगर B- पानी में बात करता है तो क्या करेगा? जरा सोचो B- पानी में बात करेगा तो पानी में से क्या लेगा? H+. अगर वो पानी में से H+, लेगा तो क्या बनाएगा? BH. रिलीस क्या करेगा? OH-. इससे साथ दिखाई देता है सर कि ये जो resultant solution है. Now the resulting solution will be what? Resulting solution will be basic. Resulting solution मेरा basic होगा. अब सबसे पहले तो ये theoretical बात जो आपके सामने हुई है, ये important हो गई. सबसे पहले ये बहुत important बाते हो गई. कि अगर salt का kateaion पानी में बात करें, तो उस case में aceric solution बनता है, और अगर salt का anion पानी में बात करें, तो basic solution मनता है. करेगा कौन वो बात की बात? एक एकर के बात करते हैं. अगर ऐसा हुआ तो ये, अगर ऐसा हुआ तो ये. अगर सर दोनों पानी में बात करें तो क्या होगा? अरे भाई, अगर दोनों में पानी में बात करते हैं, तो solution acidic भी हो सकता है, वो basic भी हो सकता है, that depends कि H plus ज्यादा निकल ना है या हो H minus ज्यादा निकल ना है, वो किसके ओपर depend करेगा quantity थिए भी आधियम बात करेंगे, अगर कुछ नहीं हुआ तो क्या होगा सर अरे यार कमाल हो गया अगर कुछ नहीं हुआ तो पानी पानी है जैसे पड़ा था वैसे अब भी पड़ा होगा और solution की pH पानी डिसाइड करेगा यानि salt पानी में गया भीगा तूटा लेकिन पानी से बात नहीं की तो pH कौन डिसाइड करेगा पानी पानी की pH कितनी 725 डिसाइड करेगा इसका मतलब हुआ उस केस में solution neutral होगा और उसकी pH 7 होगी आगर 25 डिगरी का टेंपरेचर क्लियर है ये solution neutral होगा टेंपरेचर कुछ भी हो अगर टेंपरेचर गिवेन है तो pH की वैल्यू 7 होगी आगर टेंपरेचर 25 क्लियर है क्योंकि अब pH कौन डिसाइड करेगा वाटर यानि चार आप्शन्स हैं केटाइन या तो बात करें और या कोई बात ना करें अगर कोई बात नहीं करता दिन आंसर भी ऐट 25 यहां तक समझ में आब अ il कि अ सब को यहां तक समझ में आया हाँ, बिल्कु सर, अगर 25 डिगरी की बात करना है, देना आंसर विल भी 7, इसमें क्या इतना सोचना है, बहुत क्लियर है सर, बहुत सीधे से निकलाएगा, इसमें कहीं कुछ हंजट नहीं, यानि कहने का मतलब यह हुआ, कि अगर माल लीजे, आपको pH कैलकुलेट करनी हो, कित नहीं करेंगे, अगर वो वाटर से बात करते हैं, तो ऐसे में, या तो कैटाइन पानी से बात करेंगा, या एनायन पानी से बात करेंगे, या कोई बात नहीं करेंगा, अगर कोई बात नहीं करेंगा, अगर कोई बात नहीं करेंगा, then the pH will be decided by water and the solution should be neutral, at 25, the pH will be 7, otherwise acidic भी हो स करता है यह कैसे डिसाइड करेंगे चलिए अब आते हैं सेकेंड पोर्शन पर एक चीज़ क्लेर हो गई अगर यह हुआ तो यह होगा अगर यह हुआ तो यह होगा अगर यह हुआ तो यह होगा और अगर ऐसा कुछ ना हुआ then the solution will be neutral and the answer is 7. अब बात करते हैं, क्या होगा? ठीक है? अब बात करते हैं, अब कैसे होगा? अगर दोनों बात करेंगे, तो sir, H-plus भी निकलेंगे, O-H भी निकलेंगे, अब अगर H-plus जादा निकले, ऐसे दिक, O-H जादा निकले, पानी में करता कौन? ठीक, पानी में बात करता कौन? आप देखो, बहुत ध्यान से देखना. अभी मेरी बात हुई थी, salt एक ऐसा आदमी होगा, जो cation भी देगा, और anion भी देगा, पानी में जाने के बाद. हाँ, sir, बिल्कु सही है. जो cation होंगे, ये कहां से आए होंगे? सर, ये base से आए होंगे? और जो salt का anion होगा, वो कहां से आया होगा? वो acid से आया होगा. हाँ, बिल्कु सही. यहां तर सही. अब बस इस बात का ध्यान रखना. अगर hydrolysis होती, cation की या anion की? तो उस case में हो क्या रहा था? अगर cation hydrolysis करता है. आप समझे के जरा example ले लेते हैं. मालीज़ आमारे पास AB एक salt है. इस salt को आपने पानी में डाला, तो ये AB aqueous बन गया. ये पानी में जाने के बाद जो भीग गया, वो तूट गया, तो ये A plus aqueous और B minus aqueous बन गया. ठीक ह है ये? अब ये होगा या नहीं, मैं तुम्हें बताता हूँ. ये तब होगा, जब ये जो AOH बना, ये OH strong base न हो. समझना जरा है. यानि ये जो cation है, ये cation जिस base से आ रहा है. आप बताइए ज़रा AB जो solid है हमारा, वो किस base से बना होगा ये वाला salt? सर, एक base होगा आपका AOH और एक acid होगा आपका भी है. ठीक है ये? यानि ये जो salt है, ये जिस base से आ रहा है, अगर ये base strong base है, तो ये 100% dissociate कर जाएगा. आप जानते हैं, strong base are strong electrolytes, और अगर strong base strong electrolytes होते हैं, तो जैसे A plus पानी से बात करेगा, AOH बनेगा और AOH फिर से टूड़ियाएगा, यानि A plus वापिस निकलाएगा, फिर गया, फिर वापिस, फिर गया, फिर वापिस, यानि ये reaction प्रोसीड नहीं करेगी, अगर AOH एक strong base, अब सब लोग इस बात को धियान रखेंगे, यानि cationic hydrolysis तब नह कर जाता है, यानि cationic hydrolysis तब नहीं होती, जब cation जिस बेस से आया हो, वो बेस एक strong base, फिर? समाझ में आई बात? खलिए, अचा, अब anionic hydrolysis कब होगी? अनि cationic hydrolysis कब होगी? यानि इफ cation is coming from strong base, then there is no cationic hydrolysis. cationic hydrolysis बिल्कुल देखने को नहीं मिलेगी, अगर मेरा cation strong base से आया हो, तो, बिल्कुल clear? अभी मैं एक्जाम पेस इस बात को समझूँगा, ठीक, एक्जाम पेस सारी बाते अभी समझते हैं, ठीक, अचा, दूसरा, सर, anion के hydrolysis कब नहीं होगी? चलिए, anion की बात कर लेते हैं, लीजे, anion के लिए लेते हैं, anion के लिए क्या होगा? सर, anion B- था, अगर anion B- पानी से बात करता है, तो, क्या बनाएगा? BH बनाएगा, release क्या करेगा? OH. सर, ये reaction B, आगे तभी proceed, B- कहां से आया? सर, B- is coming from BH. अगर ये BH is strong acid, तो क्या होगा? सर, अगर ये strong acid है, तो ये जैसे ही बनेगा, ये further dissociate कर जाएगा, यानि ये B- और H+, में फिर से टूड़ियाएगा. यानि कहने का मतलब क्या हुआ? अगर ये anion, जो कि acid से आता है, अग पानी के अंदर 100% dissociate कर जाए. यानि सब लोग इस बात को समझो कि anion जो होगा हमारा, यानि if anion जो हमारा है, कहां से आते है anions? सब लोग पहले सबसे पहले क्यायत करेंगे? anion acid से आते हैं, cation base से आते हैं. अगर anion acid से आ रहे हैं, जो कि strong acid है, तो anion hydrolyze नहीं करेगा, बात there is no hydrolysis, अब मैं example लेता हूँ, no hydrolysis of anion. anion की कोई hydrolysis नहीं होगी, सब लोग इस बात को बिलकुल याद रखें, ये फिर से important point हो गया हमारा, यानि anion hydrolyze नहीं करेगा, अगर anion is coming from strong acid, समझो. here है, समझ में आई ये बात, चलिए ठीक है, example ले लेते हैं, अब इसको example से समझते हैं, माल लीजिए, मैं आपके सामने एक salt लेके आता हूँ, naCl, अब मुझे जल्दी से बताओ, naCl जो salt है, वो कहां से आया, सर, base और acid से बना होगा, ठीक है, अब ये बताइए, naCl में na plus आएगा और Cl minus आएगा, जल्दी से बताओ, na plus कहां से आया, सर, ये kGame Base से आएगा, कौन से ब хлस से आएगा, सर, NaCl कहां से आएगा, और Cl कहां से आया, तो कहां से आएगा,さर, Cl minusаемL, ये theta Clbecle, अशिए, अऑन का है, अजल्दी से बताओ, Savannah, यह unlike है, और अगर ऐसा है, कि सर, ये अना strong based स्वाने वाला Cation Hydrolyze नहीं करेगा, and this is a strong acid, इसका मतलब N-ION भी hydrolis नहीं करेगा, एक बाँ क़ना के देख लेते हैं, सर चली एक बाँ करा के देख लेते हैं, क्या होगा, अगर Na plus ने hydrolysis की, तो क्या होगा, अगर Na plus ने hydrolysis की, तो sir, NaOH बनेगा, बिल्कुँ सही है, क्या आपको लगता है, NaOH बन सकता है, नहीं sir, क्योंकि अगर बन गया तो तूड़ियाएगा, क्योंकि strong base, strong electrolyte होते हैं, और वो water के अंदर 100% dissociate कर जाते हैं, इसका मतलब NaOH बनी नहीं सकता, बन नहीं सकता, तो sir, NaOH बनी प्लस की hydrolysis नही वो sir, अगर HCl बना, तो यह H प्लस और Cl माइनस में फिर से टूड़ियाएगा, इसका मतलब यह हुआ, sir, इस बार Cl माइनस की भी hydrolysis नहीं हो सकता, तब लोग इस बात को समझने की कोशिश करें, if a salt is from, strong acid is strong base, then the hydrolysis of cation anion is not possible, why? Because अगर वो cation anion hydrolyze करते हैं, तो उनको वही strong base और वही strong acid दुबाना बनाना पड़ता है, जहां से वो बने हैं, और क्योंकि वो strong acid is strong base हैं, वो 100% dissociate कर जाते हैं, और 100% dissociate करते ही, cationic anionic hydrolysis खतम हो जाती है, यानि NaCl एक ऐसा salt हो गया, जो कि strong acid strong base से आया है, वो salt का cationic anionic part water में hydrolyze नहीं होगा, क्योंकि अगर हुआ, तो उसको वही strong base और strong acid बनाना पड़ेगा, जो कि water में नहीं बन सकता, क्योंकि ये लोग strong electrolyte हैं, बनते ही टूड जाते हैं, clear? सब को ये बात समझ में आई, क्या यहां तक clear है, अभी हम सिर्फ qualitative समझ रहे हैं, कि hydrolysis अगर हुई तो क्या होगा, या कब होगी, कब नहीं होगी, हम कितनी pH होगी, या hydrolysis से answer कैसे निकालेगी pH का, वो बात की बात, सबसे पहले यहां ते समझ लो, क्या ये बात समझ में आ अगर माल लीजे, ऐसा कोई salt होता, जो strong एस strong base का salt न होता, तो क्या होता, चाली हम example ले लेते हैं, दूसरा example ले लेते हैं, अच्छा, ये तो समझ में आ गया, नमक का solution neutral क्यों है, क्योंकि सर, hydrolysis तो किसी की होनी नहीं, तो solution का pH कौन डिसाइड करेगा, pH सर, पानी खोता, तो हम तो बहुत सारे सबजी बनाते हैं, मुर्गा बनाते हैं, समझ कें सानी है, तो ऐसे में, तो यह दो शले ही दूसरा example लेते हैं, चलिए दूसरा example ले लेते हैं, और दूसरा example है हमारा ये, CH3C Gesunduने ले लेते हैं, अब जल्दिसली बताओ इस salt का, सर, ये salt एक ऐ माइनस देगा और यह तूटने के बाद एने प्लस देगा अब ज़रा जल्दी से बताइए CS3CO- कहां से आ रहा है सर CS3CO- is coming from astic acid and na plus is coming from any way अब आप बताइए hydrolysis किस कैटाइन की होगी या एनाइन की सर अब तो मैं एकदम sure हूँ कैटाइन की hydrolysis हो ही नहीं सकती क्यों क्योंकि सर कैटाइन is coming from any way and any way is a strong base तो अगर कैटाइन hydrolyze करेगा तो अने यह को दुबारा बना देगा फिर से टूड़ी आएगा लेकिन एनाइन is coming from what sir anion is coming from acetate iron and since this is acetate iron which is coming from astic acid and acetic acid is my weak acid जिसकी वजह से anion पानी में बात कर सकता इसका मतलब यह हुआ कि सर जो hydrolysis हो रही है वो इस anion की hydrolysis हो रही है और अगर anion hydrolyze करेगा तो resultant solution क्या होगा सर अगर anion hydrolyze करेगा तो पानी से h plus लेगा और पानी से h plus लेगा तो oh छोड़ेगा the resultant solution will be what the resultant solution will be basic बताओ समझे बात को कि यानि sodium acetate एक ऐसा system होगा जिसका solution dilute solution पक का basic solution होगा वाई बिकाज आने प्लस तो पानी में बात नहीं करेगा बट आसी टेट पानी में बात करेगा क्योंकि acetate acetic acid से आया है और acetic acid एक वीक acid यह रही है चलिए सर दूसरा example लेके देख लेते हैं फिर quantitatively भी समझ के देख लेंगे दूसरा example ले लेते हैं ammonium chloride क्या कहते हो सर अमोनियम chloride का cation हो गया ammonium iron और anion हो गया chloride ammonium iron is coming from ammonium hydroxide and c l minus is coming from hcl सर बिल्कुल clear हो गया सर बिल्कुल clear हो गया कि सर यह c l minus बात्चीत नहीं कर पाएंगे क्यों क्यों कि सर c l minus is coming from hcl and hcl is a strong acid अगर बात हुई भी तो क्या बनेगा hcl फिर से कुड़ी आएगा खतम होगी बात लेकिन बचा कौन सर ammonium iron since sir this ammonium iron is coming from ammonium hydroxide which is a weak base जिस तरह से यह weak acid था उस तरह से यह weak base है और इस बार सर week base को पानी में बात करनी और अगर weak base पानी में बात करते हैं तो ammonium पानी में बात करेगा तो ammonium पानी में से OH को ले लेगा छोड़ क्या देगा h plus को छोड़ देगा now the resultant solution is what the resultant solution is now acidic यानि अब मेरा resultant solution acidic so this is the case of anionic hydrolysis no doubt this is the case of anionic hydrolysis and this is the case of cationic hydrolysis and what is the differentiating factor or what is the deciding factor the deciding factor is salt which is coming from strong acid strong base they don't get hydrolyzed in water why because अगर अगर ने hydrolysis शो की तो वही strong acid और वही strong base वो दुबारा बना देंगे जिसकी वजह से आप वो फिर से तूड़ आएंगे because they are strong वो salt जो weak portion से आते हैं उनका वही portion hydrolyze करता अगर weak acid से आ रहा है तो anionic hydrolysis कर देगा वीक base से आ रहा है तो cationic hydrolysis कर देगा और अगर दोनों लोग weak है तो दोनों के hydrolysis कर देगा लीजे वो case भी ले लेते हैं फटा फट अगर माल लीजे मेरे पास एक example लिया जाए CH3 COONH4 बताइए कहां से आ रहा है कौन कौन है सर एक तो ये बनेगा CH3 CO- देदेगा और एक ammonium देदेगा CH3 CO- दोनीया जानती है सर असेटिक आसिड इस वीक आसिड और एमोनियम आइन टो दिस इस वीक आसिड and दिसे वीक बेस तो दिस इश दा केस्थ ओफ वॉट हाईडरॉलेसिस तो दो लोग हाईडरॉलेसिस करेंगे और दोनों की hydrolysis से pH calculate की जाएगी हम कैसे निकालेंगे pH वो बात की बात क्लियर यहां तक समझ में आगई बात अच्छा अब आते हैं quantitative analysis की बात करते हैं सर एक एक करके अलग लग तरह के salts लेते हैं तो चलिए सबसे पहले हम अपना salt ले लेते हैं जो वही पुरानी बात है सर इस इस a salt of strong acid strong base सर क्या बाते करनी इसमें क्या बात करनी सर strong acid और strong base का salt बताओ जल्दी से सर कुछ भी ले लेते हैं इनी में से कुछ ले लेते हैं सर ये लेते हैं अपना आदमी लेते हैं NACL तमाम example मैंने लिखे हैं लेकिंगे सर अपना आदमी लेते हैं NACL सर इस a salt of strong acid strong base अरे छोड़ो ना सर पानी में डालो भीग जाएगा भीगे गई तूट जाएगा तूटे गई लेकिन बात नहीं करेगा क्यों? क्योंकि सर इस तरह के salts strong acid strong base से आते हैं और strong acid strong base के बने salt पानी में वही strong acid या वही strong base दुबारा नहीं बना पाते इसका मतलब है सर इस बार hydrolysis ही नहीं होगी और अगर hydrolysis ही नहीं होगी तो pH पानी decide करेगा 25 degree centigrade पर pH की value 7 consider की जाएगा यान दिस इस no hydrolysis का case यानि कहने का मतलब यह हुआ litmus paper पर कोई असर नहीं पड़ेगा क्योंकि solution अब भी neutral होगा क्योंकि ना तो acid बनेगा नो OH- release होगे जो भी H+, और OH- है पानी के अंदर solution के अंदर वो बराबर होगे क्योंकि वो दोनों पानी से निकल के आ रहे होगे और इसलिए solution को neutral consider किया जाएगा और 25 degree centigrade पर pH को 7 माना जाएगा बताओ clear? यानि any salts which are coming from strong acid strong base which are coming from strong acid strong base which are coming from strong acid strong base वो लोग ये काम कर लेगे ये hydrolysis नहीं करेगे ऐसी तैसी और अगर hydrolysis नहीं होगी तो ऐसे में जो pH है वो 7-डिसाइड हो here अरे कोई break break मत मांगो आज सब लोग बिलकुल tight होके पढ़ाई करेंगे कोई break नहीं बिलकुल mask टेक दमाज क्लिक्रियम की बैंड बजानी मैंने कोई भी point अभी तक miss नहीं किया है मैं कोई point miss नहीं करना चाह रहा हूँ मैं ये चाह रहा हूँ कि भले ही तुम्हें थोड़ा ज़्यादा time लगे भले ही तुम्हें ज़्यादा मेहनत करनी पड़े बट अल्टीमेटली सारी चीजे कवर हो जाएं इसलिए सब लोग बहुत इत्वनान से बैठो वहीं पर पानी रख लो वहीं पर कुछ खाने पीने का समान रख लो आप देखते हैं मलब समरो अगर बीच में जाओ आओ जल्दी से वाश्रूम होके आओ ठीक है अचा अब दूसरी बात करते हैं सर अब जरह अब थुआ सा ऐसे salts के बारे में बात करते हैं जिसमें कुछ हो रहा है तो चली कुछ होने वाले salts ले ले लेते हैं अब ये ले लिया हमने हम इनको पाद में अभी देखेंगे इनको आप स्ट्रॉंग बेस की कैटेगरी का salt मानेंगे विकाज हमें उस टाइम पर ऐसा salt चाहिए होगा जो कम भूलता है पानी के अंदा हम इस बारे में बात करेंगे कि resultant solution basic होगा या acidic होगा बड़ा असान है सर कैसी बाते कर रहे है resultant solution acidic या basic तो मैं बता दूँग आपको sir ammonium chloride कहां से आ रहा है sir ammonium hydroxide से आ रहा है और ammonium hydroxide weak base होता है इसका मलब ammonium hydrolyze करेगा और अगर ammonium hydrolyze करेगा तो ammonium की hydrolysis क्या release करेगी sir h plus release करेगी resultant solution पका acidic होगा बताओ यहां ते समझे बात resultant solution पका acidic देखने को मिलेगा ठीक है अच्छा अब तो अब इसका मलब यह हुआ कि अगर acidic हुआ तो pH कैसे निकालेंगे तो theoretically तो मुझे समझ में आ गया लेकिन अब सर्थ थोड़ा सर नुमारिकली सोचते हैं सवाल पूछे जाते हैं तो कैसे answer देंगे ठीक चलिए अब answer की बात करते हैं ammonium chloride के बारे में हम सब जानते हैं ammonium chloride को ऐसे पानी में डालते हैं तो सबसे पहले भीगा देते हैं आप इसको भीगाएंगे तो सारी दुनिया जानती है जो भीग गया वो टूड़ गया तो यह ammonium aqueous बन जाएगा और साथ में CL minus aqueous बन जाएगा दूसरी बात क्या है सब दूसरी बात यह कि ammonium से आपको CL से आपको उमीद मत करिएगा यह कुछ नहीं करेगा क्यों से बात करनी है किससे बात करनी है यानि जो भी कुछ होने जा रहा है वो ammonium के साथ बातकीत होने जा रही है तो क्या सब लोग इस बात को agree करते हैं this is the case of catanic hydrolysis this is the case of catanic hydrolysis and if it is case of catanic hydrolysis the resultant solution will be no doubt acidic कैसे sir ammonium जो है वो पानी में से OH लेकर H plus छोड़ देगा यह सब आप बात कर चुके हैं क्या acidic होगा pH बताईए अब आप numerical बताईए कि answer क्या निकल कि आएगा अब यह बात करनी है सब लोग ज़रा समझना मैं इस पर एक तो जो सवाल है वो तो करी रहे साथ में जो main point है जो मुझे लगता है और discussion mains level पर गहराई वाला जो सवाल बन सकता है हम उसके बारे में भी discussion करते हैं जो मुझे समझ में आ रहा है वो यह समझ में आ रहा है कि जो cation है वो पानी में बात करेगा एनाइन पानी से बातचीत नहीं करेगा because anion is coming from strong acid and strong acid तो वाला एनाइन पानी में बातचीत नहीं करेगा है यह तो समझ में आता है तो अब इसमें दूसरी बात करते हैं दूसरी बात क्या है अगर आप pH calculate करते हैं तो pH calculate करेंगे कैसे यानि pH की value कैसे निकल के आईगे तो सर देखिए वह तो दिख रहा है ना सर pH की value यह है अगर आप मुझे h-plus की value बताते तो answer आजाएगा यही होता है सर हर बार पूरी पूरे ionic में सर वही यह सर डब्बे से आवाज आ रही है जैसे डब्बे से आवाज आई कि cation hydrolyze कर रहा है तो मैंने cationic hydrolysis के pH का formula लगा दिया बस हो गया answer अब बस सर वह formula कहां से आया एक बार वो देख लेते हैं और काम चल जाएगा हमारा तो फटा फट एक बार देख लेते हैं जाए derivation सिर्फ इसले करके दिखा रहा हूँ थोगा सा क्योंकि मैं चाहरा हूँ कि कहीं कोई कसर ना रहा है विकास सवाल अंदर घुसके पूछ सकता तो derivation इसले दिखा रहा हूँ ताकि वह किसी और तरह के सवाल जो अभी मैं तुमको पूछूँगा वो पूछ सकता है हमसे ठीक है ना तो चलिए इस बारे बात करते हैं तो क्या कहा रहा है कि अमोनियम अगर यह हरकत करेगा तो क्या होगा सर ऐसे करते हैं अगर आपको C molar ammonium chloride solution की pH calculate करनी है तो आप ऐसा कर लिजे कि ammonium chloride के अगर concentration C है तो उससे जो ammonium ion मनेंगे वो भी C molar होंगे और chloride जो बनेगा वो भी C molar होगा क्योंकि यह तो 100% dissociate करता है हाँ सही है तो इसका वलब यह हुआ कि अगर the concentration of ammonium is C then they will be 00 और फिर इसका कुछ हिस्सा hydrolyze कर जाएगा तो माल लेते हैं कि इसकी degree of hydrolysis H है अब देखो यहाँ पर सर आपने एक नयाद नाम लिया है degree of hydrolysis इसलिए लिया है क्योंकि इस बार dissociation नहीं हो रहा है इस बार hydrolysis हो रही है तो आपको degree of hydrolysis का सर अमोनियम आइन के आप बात कर रहे है तो अगर इसकी degree of hydrolysis है तो इसका मतलब यह हुआ वन में से H लोग hydrolyze कर जाएंगे तो बचेंगे कितने CH तो C में से CH बच गए तो कितने बचें C1-H CH एन CH अब आप यह बताईए सर इससे आपको पी-H कहां दिखाई देती है पी-H यहीं तो दिखाई दे रही है आप समझे आप मुझे C की value दे दीजिए और H की value दे दीजिए मैं H plus calculate करके पी-H calculate कर लूँगा याद करो C दे दूँगा H नहीं दूँगा तो क्या करें सर इस equilibrium का equilibrium constant दे दीजिए जैसे alpha निकालने के लिए आप K देते थे वो भी नहीं दूँगा अरे तो सर कुछ तो देंगे जब कुछ देंगे तब ही तो pH निकल के आएगी वो कह रहा है मैं बस एक काम कर सकता हूँ मैं यह जो ammonium आयन है यह जिस weak base या रहा है उस weak base का आपको KB value दे दूँगा बस आपको जो करना है आपका बस आप सब लोग अगर यहाँ पर समझ गए तो आगे के सारा portion उनकों के समझ में आ जाएगा कि सवाल में वो कह क्या रहा है वो यह कह रहा है कि देखिया ऐसा है अगर ammonium आयन हाइड्रोलाइस करेगा तो ammonium हाइड्रोकसाइड बनेगा बिल्कु सही है तो जो H plus की concentration है वो H plus की concentration यह निकल के आई अब उसके लिए क्या क्या चाहिए सर्थ CH निकालने के लिए एक तो C चाहिए वो सवाल में दे रखा है और एक H चाहिए सर्थ CH हमें सवाल में नहीं दे रखा है तो H निकालने के लिए कोई इंतजाम देना पड़ेगा और वो इंतजाम है इस equilibrium का equilibrium constant और इस equilibrium के equilibrium constant को hydrolysis constant कहा जाएगा अब सब लोग इस बात को ध्यान रखेंगे इस is KH value यह equilibrium hydrolysis का equilibrium है इसलिए इस equilibrium constant को KH का नाम दिया जाएगा यानि वो इस KH को अगर दे देता तो मेरा काम चल जाता क्योंकि KH को यूज करके मैं एच निकाल लूँगा और H से में CH निकाल लूँगा वो KH नहीं दे रहा है वो कुछ और दे रहा है वो कह रहा है मैं आपको ammonium hydroxide का KB दूँगा तो हो सकता है इस KB को यूज करके मैं KH calculate कर लूँगा अब सब लोग एक बार देखेंगे ज़रा सब लो ज़रा यह बताओ इसका जब KH लिखूँगा तो कैसे लिखूँगा बताओ इकलिबियम कॉंस्टेंट कैसे लिखा जाता है products upon reactant product में कौन-कौन है product में ammonium hydroxide है into H plus है और नीचे कौन है नीचे ammonium ion यह लोग यह KH ठीक है अचा अब मैं एक काम करता हूँ उपर नीचे OH- से multiply कर देता है अगर मैं उपर नीचे OH- से multiply करूँ चैसे आप उपर नीचे OH- से multiply करेंगे तो द현तdes देखना यह तोनों मिलके क्या बंगाएंगे यह को सभी है और यह और यह और यह यह की बंगा रहर द 자기 बंगाना यह ये और यह क्या बंगाएंगे तर यह तीनों आमोनियम हाइड्रॉक्साइड का अगर डिसोसियेशन का इकलिब्रियम लिखना हो तो ऐसे लिखेंगे अब पताइए ज़रा के बी की वैल्यू क्या होगी के बी की वैल्यू होगी अमोनियम इन्टु ओएच माइनस अपॉन एनच फॉर यही तो होगा के बी और मैं क्या पूछ रहा था मैं यह पूछ रहा था अमोनियम हाइड्रॉक्साइड ऊपर है और अमोनियम और ओएच नीचे है तो यह क्या बन जाएगा सरी इस वन बाई के बी यानि इस इकलिब्रियम का जो कॉंस्टेंट होगा वो इनडारेक्ली किसके बराबर होगा के डबलू बाई के भी अब सब लोग इस बात को समझे और यह बहुत इंपॉर्टेंट है और मुझे लगता है इस साल में इसके पेपर में इसी इक्वेशन से रिलेटेट सवाल पूछे जाने वाला बहुत इकलिब्रियम का जो इकलिब्रियम कॉंस्टेंट होगा वो कैसे निकल के आएगा तो इस इकलिब्रियम का जो इकलिब्रियम कॉंस्टेंट है जिसको इकलिब्रियम कॉंस्टेंट कहा जाएगा विस के डबलू बाई के बी सब लोग इसको याद कर ले सबसे पहले यानि अगर KB की वैल्यू कम करोगे, तो KH की वैल्यू बढ़ेगी, बताओ यह बात दिख रही है, KB उतना कम होगा, KB के कम होने से KH वैल्यू बढ़ेगी, और KH वैल्यू अगर बाती है, तो reaction forward भागेगी, और अगर reaction forward भागती है, तो उस case में आपका OH, पिएच एकॉर्डिंगली आप काल्कुलेट किया जाए अब यह आप सही है यानि मैं यह बताना चाहरा था हाँ वो ज़रा दो मिनट का लाग हो गया था एक मिनट का एक बार फिर से बोल रहा हूं मैं क्या यह बाज समझ में आ रही है इस एक्वेशन का इक्लिबरियम का एक्लिबरियम कॉंस्टक्स को आ पकेश कह रहा है कि की हाई ही हम गए कद और गली प्याषadas के राए है कि इसा मतलब हुआ कि अगर के भी कम हुआ कैज्प कर जाएगा यानि जो कता यंफोर बेस यह या इन के चैने का मतलब यह यहिए में उपने बात मैं लिखने जा रहा हूं वो यह है केटाइन क्या ऐसे करके लेख लेते हैं यह important बात हो गई weaker the base weaker the base more will be the hydrolysis hydrolysis of केटाइन यानि जितना weak base होगा केटाइन का KH hydrolysis उतना जादा होगा और hydrolysis के जादा होने से H plus जादा निकल के आएंगे काम की बात समयना ज़रा theoretical बात कर रहा है यानि अगर KB कम है तो KH जादा होगा ठीक है अब देखो मैं एक line से लिखता हूँ के भी कम हुआ यानि केटाइन जिस बेस से आ रहा है अगर वो बेस कमज़ोर है तो के भी कम हो जाएगा सर उस केटाइन की hydrolysis बढ़ जाएगी hydrolysis बढ़ेगी तो सर उसकी degree of hydrolysis भी बढ़ जाएगी तो degree of hydrolysis बढ़ेगी तो H plus की concentration भी बढ़ जाएगी और सर H plus की concentration बढ़ गई तो pH कम हो जाएगी यानि मैं ये चाह रहा हूँ theoretically तुम इन बातों को समझने की कोशिश करो जिस पर पक्का ये मान के चलो इस बार किसी ना किसी shift में ये सवाल तुम्हें देखने को मिलेगा ही मिलेगा theoretical सवाल क्या है ये theoretical सवाल theoretical सवाल ये है कि जब कभी भी cationic hydrolysis होती है तो इसलिए होती है क्योंकि cation weak base से आया है तो जो cation जितने weak base से आता है उस cation के hydrolysis उतनी जादा होती और जितनी जादा केटाइन की hydrolysis होगी, यह reaction उतना ही forward भागेगी, और जितना ही forward भागेगी, H+, उतना ही जादा निकल के आएंगे, H+, जादा निकलेंगे, तो pH उतनी कम होगी. समझने की कोशिश करो, यह बहुत important. है माल लोग इस चीज को समझने कुछ करें है यह बहुत इंपॉर्टन है इस इस तरह से समझता हूं अधाल लीजे मेरे पास चार सौल्ट है एक सवाल बनाते हैं बड़ा सब बड्या सवाल जो इस बार के जैए में पूछे जाने के पूरी संभाव क्या सवाल है वो कहरा है मेरे पास 4 salts है कौन कौन से salts है माल लिए एक salt है मेरे पास ACL एक salt है BCL एक है CCL और एक है DCL एब आप से पूछना चाहरा है कि सारे salts की माल लिए concentration C molar है C molar है C molar है C molar यह चार salts अब आप से पूछा जा रहा है वह यह बताई है किसी प्य हमें वग्रावगर है थीक तो हमसे सवाल पूँछा जा रहा है इंक्रीजिंग को एंक्रीजिंग ऑडर मुर्च फ कह पूछा जा रहा हुए ठीक है अच्छा जलिए ठीक सवाल में proven क्या है फोस गिवच個 बेरे किया तो समझ रहो इस इ papcaolo the यह ठीक है, तो जो हमारे salt, उसमें CL का तो कुछ नहीं होगा सार, यह strong acid से आ रहा है, जो भी hydrolysis है, वो cation के hydrolysis है, यानि जो भी लोग hydrolyze करेंगे, वो यह लोग होगे, चलिए ठीक है सार, cation hydrolyze करेंगे, हमने माल लिया आपकी बात को, अब आप यह बताइए, hydrolysis जादा ह होगे, अकम कौन decide करेंगा, वो kb values decide करेंगी, और kb values क्या दे रखी है, वो हम देख लेते हैं, हमें kb values क्या दे रखी है, kb of aoh, वो दे रखा है 2 into 10 raise power minus 4, doh का जो kb दे रखा है, वो दे रखा है 10 raise power minus 3, जो coh का kb दे रखा है, वो 10 raise power minus 4, और जो doh का kb दे रखा है, that is, 2 into 10 raise power minus 3 यह मुझे 4 KB values दे रखे हैं जल्दी से सोच के बताओ सबसे ज़्यादा hydrolysis किस कैटाइन के होगी पहला सवाल most hydrolyzed कैटाइन कौन सा होगा A plus, B plus, C plus या D plus most hydrolyzed कैटाइन the cation which is coming from base कितना कमजोर base उसकी hydrolysis सबसे ज़्यादा होगी मानते हो, तो KB सबसे छोटा कम कहाँ पर है order of KB, जला जल्दी से बताओ order of KB क्या बनेगा, order of KB में सबसे बड़ा KB किसका है, सबसे बड़ा KB है सर, DOH का, बिल्कुल सही है DOH is greater than BOH is greater than, और कौन सा बचा सर, उसके बाद नमबर आएगा next नमबर आएगा AOH और सबसे छोटा जो KB दिख रहा है that is COH, बताओ सही कहर रहे है यानि सबसे बड़ा KB होगा DOH का और सबसे छोटा KB होगा COH का, यह हमारा order बने और अगर यह order है हमारा तो एकदम साथ दिखाई देता है सर, DOH का KB सबसे बड़ा है इसलिए D-plus की hydrolysis सबसे कम होगी D-plus सबसे कम hydrolyzed होगा इसलिए most hydrolyzed cation कौन सा होगा COH, शाब बाश, बहुत बढ़िया most hydrolyzed cation जो होगा वो हमारा COH होगा यानि एक चीज़ क्लियर है सर इस जगहा पर hydrolysis maximum और hydrolysis जब maximum होती है सर तो H-plus जब ज़ादा निकल के आते हैं और H-plus जब ज़ादा निकल के आते हैं तो pH कम हो जाती है यानि इस solution की pH सबसे कम और जो हमारा DOH solution है उसकी pH सबसे ज़ादा है तो जल्दी से बता दो order क्या बनेगा pH का increasing order of pH जल्दी से बताओ क्या बनेगा increasing order of pH बनेगा सबसे increasing order का मतलब क्या हुआ सबसे कम pH सबसे कम कौन सी pH होगी जहाँ hydrolysis सबसे ज़ादा है the order will be C is greater than sorry C is less than A is less than B is less than D this is the increasing order of pH क्योंकि सबसे बढ़ी pH होगी DOH solution की DCL solution की क्यों? क्योंकि सर उसकी hydrolysis सबसे कम हो रही है H plus सबसे कम निकलेंगे pH सबसे ज़ादा होगी so this will be the increasing order CABD शाबाश आप समझ लिए ये मुश्किल सवाल माना जाएगा क्योंकि जनरली बच्चों को पता ही नहीं है कि KB values से finally pH कैसे decide होती है degree of hydrolysis कैसे decide होती है pH value कैसे decide होती है और जो लोग समझदार है वो समझते हैं सर अगर ये चारो salts ऐसे हैं जिसमें cationic hydrolysis हो रही है तो वो cation सबसे ज़ादा hydrolysis करेगा जिस cation का जो cation जिस base से आ रहा है वो सबसे कमजोर base होगा यानि base जितना कमजोर होगा उससे आने वाले cation उतने ही ज़ादा hydrolysis करेंगे और जितना ज़ादा cation hydrolysis करेंगे उनकी degree of hydrolysis उतनी ही ज़ादा होगी उनकी kH value उतनी ही ज़ादा होगी उनसे आने वाले h plus उतने ही ज़ादा होगे उनसे आने वाली pH उतनी ही कम हो, मुझे ये बात बिलकुल तमीज से करनी पड़ेगा यानि जो आपको सवाल दिया जाएगा उस सवाल में आप सबसे पहले केवी का ओर बताईए और केवी का ओर बताने के बाद आसानी से, देखो मैंने तो केवी का ओर बड़ा कंफ्यूजिंग लिखा है, इसमें कई बच्चे तो यही केवी समझने में टाइम लग जाएगा, ठीक, लेकिन वो हो सकता है, एक्जाम में बड़ा क्लेर कट केवी दे दे, तो अंसर तो उल्टा दे रखा, फिर एकदम से सोचते हैं, अरे यार, हाँ, ध्यान नहीं दिया, मैं क्या बताना चाहरा हूँ, मैं बताना चाहरा हूँ, आप जल्दबाजी में गल्ती मत करिए, हमारी गल्ती चलती है, हमारी गल्ती इसलिए चलती भी हमें कौन सा पर ये हमें गए और पर आख आखा, हमारी प्लाव्ट decision प्लू府 अरे भाई ये ब्रेक ब्रेक की बाते मत करें अभी रुख जाओ, कोई ब्रेक की बाते मत करें जिसको ब्रेक ये ना जाए, अजीव आदमियों, ब्रेक के लिए हम रोख सकते हैं तुम्हें? जाए, जाए, एक आद लोग तो साथ के हैं, आप देखों कई बच्चे कह रहें, नो ब्रेक, वाइन आट मी, नो ब्रेक, ऐसी कैसी, प्रबलीन नहीं ब्रेक मत मांगो, पॉद बले आए, बिटा, यही तो यही तो टेस्ट है, यही तो टेस्ट है, आप सुचो, एक्जाम भी आप तीन गंटे का देते हो, तीन गंटे में भी तो आपको ब्रेक के बिना ही बैटना है ना, उसमें तो इना रेस्ट करते हो, और अभी तो तुम्हें यह habit बनानी पड़ेगी, तुम्हें यह habit बनानी पड़ेगी, कि तुम्हारी सिटिंग जो होगी, वो continuously 33 hours की हो, अब सम अब बहुत सारे लोग मेरे साथ है, तो जिसको ब्रेक लेना फट से जाए, फट से आए, क्या चेक करें, है ना, अच्छा, आप दूसरी बात करते हैं, तो सर, अब यह तो यह theoretical decide हो गया, कि pH जादा आ रही है, या pH कम निकल क्या रही, चलिए तो समझ में आ गया, अब यह निकाली कैसे जाएगी, तो अब मैं उस बात पे दुबारा आ जाता हूँ, जो pH कैलकुलेशन अभी हम कर रहे थे, उस pH कैलकुलेशन में यह बात आई थी, यह देखे, यह वाली कहानी थी, कि सर, जो कह है, वो आपका के डबलू बाई, के बराबर आएगा, और वो कह लिख कर रहे थे, हाइड्रॉलिस करने से अमोनियम हाइड्रॉकसाइड बनेगा, और साथ में एच प्लस बनेगा, तो चलिए फड़ा-फड़ लिखते हैं, this is C00, और यह हो जाएगा, यह हो जाएगा हमारा, C1-H, जो हो जाएगा CH, यह हो जाएगा CH, और अब मेरे खियाल से सब लोग समझ जाएगे, कि जो KH की वैल्यू आएगी, सब लोग इस बात को agree करेंगे, कि जो KH की वैल्यू निकल के आएगी, वो KH कितना आएगा, वो KW by K भी आएगा, चलिए यहां तक तो ठीक है, अब जब KH आप अपने एसाब से लिखके दिखाए, this is the equilibrium constant KH, अब अपने एस स्क्वार लिख देंगे, और अगर CH स्क्वार लिखेंगे, तो H की वैल्यू आ जाएगी, अंडर रूट ओफ, KH अपन स्ती, और KH की वैल्यू किसके बराबर है, सर, KH की वैल्यू के बराबर है, so this is KW by TKB, तो this is H, आपको चाहिए क्या, सर मुझे H प्लस चाहिए, और H प् के बराबर है, इससे H की वैल्यू के बराबर है, इससे H की वैल्यू के बराबर है, और KH की जगहाँ आप KW by KB, लिख सकते हैं, so it will be KW by CKB, और H आते ही, CH आ जाएगा, और CH आते ही, आपका H प्लस निकालाएगा, और वो H प्लस आपको ग्लक्लेट करके pH देए, सवाल में आपको क्या क्या गिवन होगा? सवाल में के वी की गिवन होगा? C गिवन होगा? सीधे वैल्यू पूट कर दो, और आपको pH मिल ज तो यानि मुझे अब मैं अलग से यह formula भी लिखके दे देता हूँ, आपको यह formula याद रखने पड़ेंगे, यानि मुझे cateinic hydrolysis के बारे में कुछ-कुछ बाते याद रखने हैं, पहला कि जो हमारा cateinic hydrolysis होता है, उस cateinic hydrolysis में जो आपका answer निकल के आएगा, वो answer pH का minus log kwc by kbc निकाला जाएगा हमें यह formula याद रखना है क्योंकि हमें यह अगर पता चल गया कि यह kateinic hydrolysis है तो हमें यह काम करना पड़ेगा हमें यह formula लगाना पड़ेगा तो मैं अभी सवाल की बात करता हूँ ठीक है चलिए दूसरे case बनाते है दूसरा case क्या बन सकता है दूसरा case बन सकता है weak acid strong base का सर वह यह सेम सेम कहा नहीं है weak acid strong base का मतलब क्या हुआ सर जैसे मालीज आपने sodium acetate ले लिया CS3CONA ले लिया अब बताइए क्या होगा सर जब आप इसको पानी में डालेंगे तो यह भीग जाएगा CS3CONA aqueous बन जाएगा जो भीग गया वो टूट गया तो इस विल भी CS3CO-aqueous प्लस NA plus aqueous अब आप बताइए NA plus से आप क्या उमीद करते हैं सर NA plus से किसी को कोई उमीद नहीं है क्योंकि NA plus is coming from NAOH और अगर NAOH आ रहा है तो फिर किसी भी सूरत में तो पॉस्बिल है वो 100% dissociate कर जाएगा और वो 100% dissociate कर गया तो ऐसे में सर NA plus की hydrolysis होगी नहीं तो बचा कौन सर इस केस में acetate जो weak acid से आ रहा है वो hydrolyze करेगा और अगर acetate weak acid से आ रहा है तो यह आ जाएगा CS3CO- पानी से react करेगा और react करके क्या release करेगा OH- release करेगा अब फिर वही वाली कहानी है सर इसका C ले लेते हैं यह दोनो 0 है दिस विल भी C1-H दिस इस CH अब ऐसे में बिल्कुल clear है इसका जो hydrolysis constant KH होगा वो तुम फिर करके देखो वो इस बार kw by k के बराबर आएग और indirectly it is equal to CH square upon 1-H and that is also CH square यानि कहने का मतलब यह हुआ इस बार भी same कहानी निकल के आती है कि जो degree of hydrolysis है H वो ultimately under root of kw by किसके बराबर आएगी Ck के बराबर और जो CH निकल के आएगा जो ultimately OH- के बराबर है वो आएगा Ckw by K और जब आप H plus calculate करेंगे तो H plus की value under root kw by C से निकाली जाएगी और यहीं से pH निकल आईगी समझना यानि मेरे लिए जो important है वो यही है कि मुझे derivation से मतलब नहीं है मुझे सिर्फ इनके formula याद रखने है यानि अगर मुझे भी पता चले जाए कि anionic hydrolysis हो रही है तो मैं फट से क्या काम करूँगा anionic hydrolysis के formula लगा दूँगा अगर ketionic हो रही है तो ketion वाला formula लगा दूँगा और मुझे पता कैसे चलेगा अगर वो salt एक ऐसा salt है जो weak acid से आ रहा है तो anionic hydrolysis weak base से आ रहा है तो ketionic hydrolysis और अगर वो दोनों strong portion से आ रहा है तो hydrolysis नहीं होगी जिसकी वज़े से pH 7 consider करें समझ में आया अब जल्दी से मुझे इस सवाल का answer भी बता दो फटाक से अगर माल लीजे वो कहता है फिर एक सवाल अपनी तरफ से बना लेते हैं कि order of pH और चार solutions ले लेते हैं कौन कौन से solution लेंगे एक ले लेते हैं एक ले लेते हैं एक जीरो पॉइंट वन मोलर एक जीरो पॉइंट वन मोलर एक ले ले लेते हैं एक ले लेते हैं जीरो पॉइंट वन मोलर एक ले ले लेते हैं hc की दे रखी है और hd की दे रखी है हे की दे रखी है 10-5 इसकी दे रखी है 10-25- इसकी दे रखी यह 10- तो हईडास किस की होगी गई अरृड यह Anionic Hydrolysis का Case होगा, और अगर यह Anionic Hydrolysis का Case है, तो अहनृइन, दढिख़ से लगा तो खाइड्रोंसिजज़ ज़ादा होगी चैशाड़ो जादा होगी तो मैइनस जादा निकलेगे गोवड़ा क्वाथ निकलेंगे तो हमारा पी ङोव कम हो जाएगा हमें फिर यह बात ध्यान रखनी पड़ेगी, यानि मुझे theoretical सवालों का जवाब देना है, तो इस बात का जवाब देना पड़ेगा, यानि कहने का मतलब यह हुआ, कि अगर मुझे order of pH calculate करना है, तो सबसे जादा pH वो solution शो करेगा, जिसके weak acid का k सबसे छोटा, और weak acid का k सबसे छोटा कि a के छोटे होने से pH बढ़ जाएगा, समझे बात, तो अगर आपको increasing order या decreasing order बनाना है, तो आप इस equation को use कर सकते हैं, और इससे अपना answer चेक कर सकते हैं. कि एर है, इसका अब यह हुआ, यह बड़ा आसां सा concept है, theoretically जो सौझ मारा हो यह है, कि सर आप K, KB को देखकर यह decide कर सकते हैं, कि अनाइनिक और केटाइनिक यह जादा होगी, यह कम होगी, यह बड़ा आसान, हाँ, यह clear है कि अब ऐसे में सर, अगर माल लीजे आपको ठिरिटिक नुमारिकली solve करना है, तो आपको अनाइनिक और केटाइनिक हाइडरोलिस का formula याद रखना पड़ेगा, तो हमने यह याद कर लिया, कि अनाइनिक हाइडरोलिस का H+, KW, KB, KB से निक यह बड़े ले लेते हैं, तो ऐसे में जो H+, का formula है, वो बदल जाएगा, यानि अगर दोनों की hydrolysis है, तो क्या हो रहा होगा, CS3, CO, NH4, यह पानी में गया, तो यह क्या करेगा, सर, यह भीग जाएगा, पानी में कोई भी चीज जाएगा, भीगने के बाद, 100% dissociate कर जाएग इट विल भी CS3, CO, माइनस aquas, प्लस NH4, प्लस aquas, चलिए ठीक है, अब क्या होगा, सर, अब दोनों लोग हैट्रोलाइस करेंगे, और जब दोनों लोग हैट्रोलाइस करेंगे, तो ऐसे में, सर, resultant pH कौन decide करेगा, वो सर, equation decide करेगे, यानि कहने का मतलब यह हुआ, कि सर, अचरिक भी हो सकती है, और pH बेसिक भी हो सकती है, that depends, sir, that depends, k बड़ा है या kb, और ऐसे में, मैंने तुम्हें सामने यह फॉर्मले रख दिये, अब सब लोग इन फॉर्मलों को एक बात देखें, कि अगर माल लीजे, मेरा strong acid, weak base का salt है, strong acid, weak base, क्या मतलब हुआ, sir, cationic hydrolysis, तो cationic hydrolysis के बारे में यह सारी बातें हमें ध्यान रखनी है, कि अगर आप cationic hydrolysis की बात करते हैं, तो एक चीज़ क्लेर है, sir, solution will be acetic, the kH value will be kW by kb, and the degree of hydrolysis will be यह कि हमने अभी derive किया थे, और साती सात H plus की value यह, और pH की value यह, यहीं H plus है, जिसको log में convert किया गया, here है, अ अगर आपका weak acid का hydrolysis हो रहा है, यानि अनाइनिक hydrolysis हो रहा है, तो solution will be basic, अनाइनिक hydrolysis, kH will be kW by k, degree of hydrolysis will be kW by kc, and the pH value will be this, and the pH is 7 plus half pk plus half log c, यह पूरा table एकदम समझ रहो, कोई अगर सोते सोते भी उठा के बोले, कि अनाइनिक hydrolysis का degree of hydrolysis कितना होता, मुह से खट से लिख जाए, कि से अनाइनिक hydrolysis के लिए, जब degree of hydrolysis निकाली जाती है, तो kW by kc से under root में निकाली जाती है, और उसकी pH value यहां से निकाली जाती है, एकदम मुह से टपक जाए, आप समझे एक सेकंड ना लगे, जो बच्चे मेरी बात सुन रहे हैं, जो इतनी देर से मेरे साथ जुड़े हैं, मैं उनसे ये बात बोल रहा हूँ, मैं उन लोगों को ये बिलकुल guarantee के साथ बोल सकता हूँ, कि जिन लोगों ने आइनिक equilibrium को बहुत detail में भी समझ रखा है, लेकिन उन्होंने ये बात याद नहीं किये जो तुम से बोली जा रही है, आप समझ लिए वो आने वाला सवाल गलत करके आएंगे, और आप जिनको बहुत कम भी आता है माल लीजिए, और वो ये चार्ट याद करके गएं, तो hydrolysis पे आने वाला कोई सवाल गलत नहीं होग अगर आप मेरी बात सुनके जा रहा है, आप सिर्फ ये समझ लीजिए, जैसे ये अंदर से आवाज आए, एनाइनिक हाईरालिस तो आपको ये बिल्कुल चमक जाना चाहिए, और जैसे ये आवाज आए बोथ हाईरालिस की, तो ये पूरे फॉर्मले चमक जाने चाहिए, अब तुम बताओ, बोथ हाईरालिस में मैंने क्या बोला था? सर, बोथ हाईरालिस में आपने बोला था कि सल्यूशन की pH 7 भी हो सकती है, 7 से जादा भी हो सकती है, 7 से कम भी हो सकती है, कैसे? देखिया आपी. सर, ये देखिये, जो आपका h-plus की concentration है, वो इसके बराबर. यानि अगर acid और base के k-kb value same है, तो उस case में आपकी जो h-plus value है, वो k-w के under root यानि 7 से decide होगी, यानि solution will be neutral. और अगर आपका k बढ़ा है, तो h-plus जादा हो जाएंगे, h-plus की value बढ़ जाएगी, तो pH आपका 7 से कम हो जाएगा, यानि solution acidic होगा. यानि if k is more than kb, then the solution will be acidic. इस kb is more than k, the solution will be basic. And if k kb are equal, the solution will be neutral. तब लोग इस बात को बहुत ध्यान से समझेंगे, कि अगर मैं बोथ hydrolysis का case कर रहा हूँ, तो बोथ hydrolysis का case एक ऐसा case होगा, जिसमें anionic hydrolysis और cationic hydrolysis दोनों हो रही. और अगर anionic cationic hydrolysis दोनों हो है, तो ऐसे में से resultant solution की pH, वो 7 भी हो सक सकती है, और 7 से छोटी भी हो सकती है. It depends on k and kb values of weak acid and weak base. If k kb's are equal, the solution will be neutral. If k is more than kb, solution will be acidic. If kb is more than k, then solution will be basic. सब लोग इस formula को या इन formula को बहुत अच्छी तरह से याद कर ले और इन सब को याद करने के बाद एक बड़ी खुशूरत बात है, जो इन तीनों जगाओं पर distinguish करती है, वो यही अकेला एक ऐसा solution है, या यही salt solution एक ऐसा solution है, जिसकी pH concentration से independent है. आप देख रहे हैं, this is independent of concentration, independent of concentration of solution, solution की concentration से independent, आप देख रहे हैं, यहाँ पर जो pH होगी, जब OH concentration से dependent है, तो pH भी concentration से dependent होगी, यहाँ पर भी देखिए, concentration से dependent, यानि सर, H+, और OH- concentration दोरों जोंपर, concentration के उपर depend करती है, लेकिन जब कैटाइनिक एनाइनिक हैं, उस case में concentration से independent pH देखने को मिलती है, और वो बड से बना है, तो आप इस बात को याद कर लीजिए, कि अब जो आपकी pH निकल के आने वाली है, वो 7 से बड़ी भी आ सकती है, वो 7 से छोटी भी आ सकती है, वो 7 भी आ सकती है, लेकिन कुछ भी हो, that is independent of the concentration, अब सोच के जब आप दो, लो एक सवाल ले लेते हैं, इस बार आने वाला सवाल बात करते हैं, विच अबुशन पी एच, इस इन डिपेंडेंडेंट अफ इक कॉंसेंट्रेशन, बहुत बल्या सवाल, पहला पार्ट हुआ, एन एच फोर दूसरा पार्ट हुआ, एन एच फोर और चौथा पार्ट हुआ, एच सीए, पाल लेज़ें ये चार सलूशन, इन बेसे वो कॉन से सलूशन ऐसा है, जिसकी पी एच, उसकी कॉंसेंट्रेशन से इंडिपेंडेंडेंट है, एक चीज तो बिलकुल साफ समझ में आती है, इस सवाल का ये आंसर तो हो होगा ही होगा, मानते हो, क्योंकि सर, एन एच सीएल का सलूशन न्यूट्रल है, पी एच विल भी सेवन आट 25 डिगरी सेंटिग्रेट, ये तो कनफर्म है, इस से कंसेंट्रेशन से कोई लेना दे रही नहीं है, जैसा भी सलूशन आ ला लिए, यानि पी एच कौन है, अरे यार, कैसी बाते कर रहे हो, ह-C-L की कॉंसेंट्रेशन उसकी पी एच को डिसाइड करती है, कैसी बाते कर रहे हो, सर फिर आंसर ये भी सही है, क्यों, विकाद दिस इस इस सॉल्ट आफ, इस आ केस ऑफ बोथ हाइड्रॉलिस और अभी हमारी बात हुई थी, बोथ हा शाबाश, second और third ही आंसर सही लग रहे हैं, क्यों, क्योंकि इसा second और third के केस में हमारी pH कॉंसेंट्रेशन से इंडिपेंडेटन है, क्योंकि एक salt solution ऐसा, जिसकी pH 7 निकल के आ रही है, वाइ, विकाद इसमें hydrolysis, नहीं, वो बोथ का केस था और ये no hydrolysis का case, and this is the case of no hydrolysis, यानि एक चीज़ तो ऐसे clear हो गई if it is a case of no hydrolysis then answer will be 7 and if it is a case of both hydrolysis the answer can be 7, more than 7, less than 7 it depends on KNKB but it is independent of concentration, this is true clear, समाझ में आई ये बात यानि जिस salt solution की hydrolysis होती ही नहीं, वो तो 7 हो गया concentration से भी independent हो गया और answer 7 हो गया और एक ऐसा salt solution जिसमें दोनों लोग hydrolysis करते हैं, उस case में kateinic hydrolysis भी होगी, anionic भी होगी तो सर, answer 7 या 7 से बढ़ा या छोटा कुछ भी आ सकता है, बट जो भी आएगा the answer will be independent of the concentration, the pH will be independent of the concentration, क्योंकि अभी आपने pH का formula दिखाया है, वो मैंने याद कर रखा है और उसमें कहीं पर भी concentration का time नहीं आता है here जल्दी से chat पर ये लिख के बताएं लोग क्या यहां तक सब कुछ समझ में आ गया anionic hydrolysis, cationic hydrolysis both hydrolysis, क्योंकि मुझा hydrolysis के दो और case करने, जल्दी से बताओ, क्या यहां तक सब कुछ समझ में आया खाबाश चाबाश, चलिए ठीक, अब एक और case बनाते है अभी मैं इसके उपस हवाल करता हूँ, अभी मैं PYQ भी इसके उपर करके दिखाता हूँ, क्योंकि इसके उपर PYQ है मेरे पास, ठीक, अब दूसरी बात कर लेते हैं, दो और case बनाता हूँ दो और case बनाना चाह रहा हूँ मैं, एक case यह है जिसमें polyvalent anion के hydrolysis बड़ी important है, समझना ज़रा polyvalent anion के hydrolysis का मतलब, जैसे एक example ले लेते हैं, यह suppose phosphate ion वो कह रहा है, find out the pH of C molar Na3PO4 अब मुझे जल्दी से सोच के बताओ क्या Na3PO4 salt है? हाँ सर, salt है अच्छा, आप क्या होगा सर, बरतन से क्या आवाज आ रही है बरतन से आवाज आ रही है, कि I am a salt of NaOH and S3PO4, clear है? यानि this is a salt of NaOH and H3PO4 बिल्कुँ सही है सर, NaOH से आपको Na+, मिलना है और S3PO4 से आपको phosphate ion मिलना है बिल्कुँ सही है सर अब बताओ, होना क्या है? होना तो एक चीज़ clear है सर, क्या होना छोड़िये Na+, का कुछ नहीं होगा because Na+, is coming from NaOH and NaOH से आने वाले Na+, हाईडॉलाइज नहीं होगा यहां तक समझ गया है? सर, phosphate हाईडॉलाइज करेगा वाई? because phosphate is coming from weak acid S3PO4 और अगर phosphate हाईडॉलाइज कर रहा है तो ऐसे में अब phosphate का ये काम हमें करना पड़ेगा phosphate का हाईडॉलाइज करनी पड़ेगी Now, this is case of anionic hydrolysis तो इसमें नया क्या है? कुछ नया नहीं एक चीज़ नहीं तर यह polyvalent anion जिसके उपर एक से ज़्यादा negative charge इससे पहले जब आप anionic hydrolysis करते थे तो आपके उपर एक negative charge था आप पानी में से H को लेते थे OH चोड़ देते थे और हमने formula याद कर रखा था pH calculate कर लेते थे यहाँ पर गरबर यहाँ पर गरबर और गरबर ये है जिसमें एक से ज़्यादा negative charges अब यह क्या करेगा सर यह देखे क्या करेगा phosphate iron पानी में से H लेगा बिल्कुल लेगा 1H लेने के बाद OH release कर देगा ठीक लेकित क्या यह चुप हो जाएगा क्या HPO42 negative चुप हो जाएगा नहीं नहीं सर अभी भी इसके उपर negative charge है पानी में एक बार और H लेगा यह इसकी second reaction होगी पानी में एक बार और H लेगा क्या अप्चुप हो जाएगा नहीं नहीं सर अभी भी इसके उपर negative charge है 1H और लेगा नहीं कहने का मतलब यह हुआ phosphate एक polyvalent anion है है जो water में बार बार hydrolyze करने की कोशिश करेगा और बार बार क्या release करेगा OH तो pH कैसे निकल क्या आएगी सर इन तीनों OH को जोड़ देंगे और pH निकल आएगी खतम हो गया यहीं तो तरीका है नाइनिक hydrolysis करने का लेकिन अकल लगाते है अकल क्या है सर यह जो first equation है हमारी इस first equation का जो equilibrium constant होगा KH1 वो KW by K3 से निकाला जाएगा और second equilibrium constant जो हमारा KH2 होगा वो KH2 KW by K2 से निकाला जाएगा और second, third equation का KS3 जो होगा वो KW by KA1 से निकाला जाएगा यह आपको कैसे पता चलना है मैं बताता हूँ अभी मैंने तुम्हें derivation दिखाया था और तुम्हें बताया था यह KW by K आता कहां से एक बार तुम derive करके देखो जड़ा कैसे derive करेंगे सर यह देखिए आप इस equation का KH लिखिए KH1 कैसे होगा KH1? KH1 होगा concentration of HPO4 2 negative into concentration of OH negative divided by concentration of PO4 3 negative यही तरीका है? ठीक है आप क्या करते हैं? सर उपर नीचे H plus से multiply कर देते हैं जब आप उपर नीचे H plus से multiply करेंगे तो क्या होगा? यह तो बन जाएगा मेरा KW दिख रहा है यह? यह बन जाएगा KW और यह वाली value और यह वाली value यह वाली value मिलके बन जाएगी K3 आप समझेए? S3 PO4 का third dissociation constant involved होगा K3 यानि इस equilibrium का equilibrium constant KW by K3 और इसका equilibrium constant KW by K2 और इसका equilibrium constant KW by K1 इन में सबसे बढ़ा के कौन सा ज़रा बताईए? पर K3 सबसे छोटा है और अगर K3 सबसे छोटा है तो यह KH सबसे बढ़ा होगा और अगर KH सबसे बढ़ा हुआ तो first equilibrium बहुत तेजी से forward चलेगा जिसकी वज़े से OH सबसे ज़्यादा कौन decide करेगा? उपर वाला और यह उपर वाला OH नीचे वाले OH को बरबाद कर देगा नीचे के दोनों equilibrium बरबाद हो जाएंगे सब लोग पहले इस बात को समझने की कोशिश करें यानि अगर मेरे पास एक polyvalent anion तो उस polyvalent anion के एक से ज़्यादा बार hydrolysis के cases बनेंगे लेकिन एक से ज़्यादा वाले hydrolysis के cases में सिर्फ एक hydrolysis consider की जाएगी और वो होगी first hydrolysis क्योंकि नीचे की hydrolysis उपर वाले OH बरबाद कर दें और first hydrolysis में कौन सा K involve है सर्फ first hydrolysis में K3 involve तो फिर anionic hydrolysis का जो formula तुमने याद किया था उस anionic hydrolysis के formula में आप K3 की जगा कौन सा anionic hydrolysis यह है उसमें K की जगा K3 पूट कर दीजेगा यानि जो H plus की value निकल के आएगी वो answer क्या निकल के आएगा जब आप H plus की value पूट करेंगे तो उस case में जो H plus बनेगा हमारा वो क्या बनेगा वो बनेगा finally H plus concentration is equal to under root KW K A by C यही था H plus anionic hydrolysis का आप K की जगा क्या पूट कर देंगे K3 पूट कर देंगे बस इतना ध्यान रखना अब यह important है मैं फिर वही काऊंगा derive बिलकूर मत करना सिर्फ एक चीज़ समझो if you are a polyvalent anion तो that means आप बार-बार hydrolyze करेंगे तो जब आप बार-बार hydrolyze करेंगे तो जिस weak acid से आप आ रहे हैं उस weak acid का सबसे छोटा dissociation constant वो आप इस equation में पूट कर दीजेगा जो anionic hydrolysis का formula आपने पढ़ाए क्या पढ़ाता अionic hydrolysis का formula under root kw k by c तो उसमें k की जगा कौन सा k पूट करेंगे k3 अगर वो सबसे छोटा k है तो k3 को पूट करके अपना काम चलाई सब लोग इस बात को समझो मैं एक example लेता हूँ उससे और ज़्यादा चीज clear होगी अगर माल लीजिए वो मुझसे कहता है कि find out the pH of ऐसे ले लेते हैं pH of T molar Na2CO3 solution चलिए ठीक और हमें क्या दे रखा है K1 and K2 of this weak acid H2CO3 they are given हमें ये values माल लीजिए given अब बताए ये answer कैसे निकालेंगे तो सर देखे बिलकूर clear है सर Na2CO3 is a salt and if Na2CO3 is a salt तो क्या करेगा ये सर ये आपको क्या क्या देगा ये Na plus देगा और carbonate देगा अब बताए क्या होगा सर Na plus से मुझे कोई उमीन नहीं है carbonate चालू होगा लेकिन this is polyanine and if it is polyanine तो इसका बार-बार hydrolyze करेगा और अगर बार-बार hydrolyze करेगा तो ये carbonate iron जिस weak acid से आ रहा है उस weak acid का सबसे छोटा वाला K कौन सा के होता है K1, K2 में छोटा K2 वो K2 यूज़ कर लीज़ेगा और आपको सीधे H plus मिल जाएगा H plus is equal to under root KW K by C anionic hydrolysis का formula जिसमें K A की जगा K2 रख दीज़ेगा सब लोग इस बात को समझे जब कभी भी polyanine का सवाल आएगा जब कभी भी polyanine का सवाल आएगा उस case में आप हर case में जो उस weak acid का सबसे छोटा के involved है वो आप use करेंगे उस salt की hydrolysis के pH calculation यह बहुत important है भाई सब लोग इस बात को समझो बहुत important है और मुझे लगता है बहुत ही ज़ादा बच्चों को confuse करता है जब वो तीन फॉर्मली तो मैंने आप कर लिए अनाइनिक हैडालिसस, कैटाइनिक और बोथ वो तो तीनों clear हो गए सर चौती बात यह भी हो सकती है कि एक ऐसा salt involved है जिसमें polyanine हो तो उसका answer कैसे निकालेंगे खतम हो गया सर वो अनाइन है ना तो अनाइनिक हैडालिसस का फॉर्मला यूज करेंगे उसमें जो कै आता है उसमें जो उस वीक ऐसिट का सबसे छोटा कै वो पुट कर देंगे बस इतनी बात याद करेंगे सबसे छोटा कै यूज करो बस यानि जब कभी भी ऐसा salt involved हो जिस salt के अंदर आप एक ऐसे अनाइन को देख रहे है जो poly-n-9 है तो वो अनाइन पक्का वीक ऐसिट से आएगा और वो poly-n-9 है तो वीक ऐसिट poly-protic होगा तो जो उस वीक ऐसिट का सबसे छोटा dissociation constant है अगर वो dipotic है तो K2 tri-protic है तो K3 वो सैनाइनिक हाइटॉलिसस के फॉर्मले में पूट करके आप pH calculate करेंगे बस इतनी बात याद करने है कोई derivation नहीं करना कुछ याद नहीं करना यहर है अब pH में बेटा लॉग लेना पड़ेगा वलब यह H प्लस आ गया ना तो अब आप जब pH निकालेंगे तो pH इस इक्वल टू माइनस लॉग अंडर रूट आफ के डबलू के बाइसी यह equation यूज़ कर लेंगे और के कौन से यूज़ करेंगे अगर पॉलिएनाइट यह रही है चाबाश चलिए ठीक बहुत बढ़े याद चलिए अब यह बहुत इंपॉर्टेंट है इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें कुछ ज्यादा मुश्किल नहीं है ना हम इसके डरिवेशन पर जा रहे हैं वाट इस एमफी प्रॉटिक एनाइन एमफी प्रॉटिक एनाइन है मतलब एक ऐसा एनाइन जो पानी में एच प्लस दे भी सकता है और ले भी सकता अब तक तुमने कौन से एनाइन पढ़ें सर अपने वह एनाइन पढ़ें जो पानी में से ले लेता है और रिलीस कर देता है बेसिक सल्यूशन बन गया बात खतम पी एच का फॉर्मला हमने याद कर लिया अब एक ऐसे एनाइन को लेके आए जो पानी में गया तो एच प्लस दे भी सकता है ले भी सकता है यानि देता भी है और लेता भी है एच प्लस पानी के अंदर ऐसा करेंड आपको क्या क्या पॉरवाइट करेंगा तरडी इसकमिंग फ्रॉमिंग फ्रॉमम एड़े हैंड एच क स्यों थ्री इंड एड़े प्लस देगा और रेने प्लस तो एनी वह से आ रहा रहा ना वो थोरा ही टोड़ाइस करेगा एक बनाएगा HCO3- plus H+, और फिर से HCO3- dissociate करेगा, तो carbonate ion बनेगा, और H+, यह दो dissociation है, K1 and K2, ठीक है यह, अब बताए, पीएच कैसे निकालेंगे, सर, bicarbonate की hydrolysis होगी, अब बहुत भ्यान से देखना बहुत असान है, क्या, सर, HCO3- अगर आप हईड्रोलिस कर रहे है, तो सर, यह पानी में H+, दे भी सकता है, हाँ, दे सकता है, बिल्कुल सही है, अगर इसने पानी में H+, दिया, तो क्या बनाएगा, carbonate, और यह पानी में H+, ले भी सकता है, हाँ, बिल्कुल ले सकता है, तो ये H2CO3 बनाएगा, पर ये पानी में H+, दे भी सकता है, और ले भी सकता है, तो ऐसे में इसका solution का pH कैसे निकालेंगे, सब लोग इस बात को याद कर लें, आप ये बताइए, ये जो आपने equation बनाई है, right side वाली, ये right side वाली equation, इस K1, K2 में किसको involve कर रही है, ये दोनों species K1 में involved हैं या K2 में? सर, ये दोनों species K2 में involved, इसका मतलब यह हुआ, सर, यहाँ छोटा सा K2 लिख दीजिए, चलिए ठीक है, और ये दोनों किस में involved हैं, सर, ये दोनों K1 में involved हैं, यहां K1 लिख देते हैं, सर, फिर तो आप सिर्फ ये याद कर लीजिए, H+, की value, under root K1 into K2 से निकाली जाती है, और pH अगर आप दोनों साइड माइनस लॉग ले ले, तो ये PK1 प्लस PK2 पाई 2 से निकाली जाती है, और मज़े की बात क्या है, this is again independent of concentration, independent of concentration, समझो, यानि सब लोग इस बात को समझे, कि अगर आप amphiprotic anion की बात करेंगे, सब लोग समझना इस बात को, अगर आप amphiprotic anion की बात करते हैं, तो एक ऐसा anion होगा, जो इधर H+, दे भी सकता है, और H+, ले भी सकता है, तो क्या होगा, अगर ये H+, दे सकता है, और ले सकता है, तो ऐसे case में, आपको दोनों तरफ के k-values को रखना है, और उन k-values को k1, k2 अगर आप बोलना है, तो answer आप Na2HPO4 solution, बताइए कैसे निकालेंगे इसकी pH, तो मैंने का भी बता देते हैं आपको, एक second रुकिए, Na2HPO4, सर, Na2HPO4 आपको क्या-क्या दे रहा है, सर, एक तो Na+, दे रहा है, और एक आपको, HPO4, बलकि पहले हम दूसरा example ले लेते हैं, HPO4, 2 negative दे रहा है, यह यह न, यह दे रहा है, ठीक है, आप क्या होगा, सर, यह Na+, जो है, इसका तो कुछ होना नहीं है, सर, यह idolize करेगा, बिल्कुल करेगा, लेकिसर, यह एक ऐसा आदमी है, जो H दे भी सकता है, ले भी सकता है तो क्या करेंगे, सर, एक बार S3PO4 के तीनों dissociations लिख लेते हैं, S3PO4 का एक dissociation होगा, H2PO4 minus plus H+, यह K1 हो गया, दूसरा होगा, H2PO4 minus gives HPO4 2 minus plus H+, यह दूसरा हो गया, और तीसरा हो गया, HPO4 2 minus gives PO4 3 minus plus H+, सर, यह तीन dissociations है, ठीक है, अच्छा, अब HPO4 minus को बीच में रखते हैं हैं, HPO4 2 minus को बीच में रखते हैं, बताओ, अगर यह H+, देता है, तो क्या बनाएगा, phosphate, और अगर यह पानी में H+, लेता है, तो क्या बनाएगा, H2PO4 minus, clear है, अब बताएए, यह दोनों कौन से केम इंवाल्व हैं, यह दोनों किस केम इंवाल्व हैं, सर, यह तीसरे वाले म इंवाल्व हैं, तो लीजिए, सर, आंसर आ गया, H+, is equal to under root, K2 into K3, and the pH value is what, PK2 plus PK3 by 2, खतम, independent of the concentration, समझो, सब लोग इसको समझने की कोशिश करो, सब लोग इसको समझने की कोशिश करो, बहुत सिंपल है, सब लोग इसको समझो, कि जिस salt में amphiprotic anion का involvement हो गया, उस salt की pH concentration से independent हो गई, ठीक है यह, अच्छा, वो amphiprotic anion एक ऐसे acids आया होगा, जिसके K1, K2, K3 होते हैं, तो उस amphiprotic an involve हुए, वही under root K1, K2 के अंदर डाल दो, उसी under root के अंदर डाल कर pH calculate कर लो, इसमें concentration से कोई लेना देना नहीं, नहीं चिन में previous formula भी ठीकी था, previous formula जो हमने बनाया था, वो PK1 प्लस PK2 बाई 2 था, why? because bicarbonate ion था, bicarbonate ion हमारा diprotic acid है, तो इसके सिर्फ दो के होंगे, और ऐसे म ये वाला केस था, इस केस में क्या involvement है, sir, HPO42 negative है, तो एक बार देगा, ये होगा, एक बार लेगा, तो ये होगा, और ये दोनो, K3 में involved है, और ये दोनो, K2 में involved है, तो सीधे answer लिख दिया, PK2 प्लस PK3 बाई 2, कुछ करना ही नहीं, फिर है, जैसे एक और example लेते हैं, एक और example लेते हैं, शायद उससे और समझ में आएगी हमें बात, माल लीजिए, ओ कहता है, C molar T molar Na H2PO4, इसकी pH बताईए, T molar Na H2PO4 solution की pH बताईए, तो क्या करेंगे, सर ये देखे, ये आपको Na प्लस दे देगा, और साथ में H2PO4 माइनस दे देगा, अब बताईए, Na प्लस का कुछ नहीं होगा, बात हो चुकिया हमारी, Na प्लस का कुछ नहीं होगा, H2PO4 माइनस कैसा आदमी है, सर H दे भी सकता है, और H ले भी सकता है, तो आप इसको बीच में रख लिए, H2PO4 को माइनस को बीच में रख लिया, अगर इसने H दिया, तो क्या होगा, दिया तो HPO4 2 माइनस बनेगा, और अगर लिया तो क्या बनेगा, लिया तो S3PO4 बनेगा, अब क्या ह सर यह दोनों के कौन से के हैं बताइए सर दिस से के 2 और के लिए दिखाई देरा यह पर यह के 2 वाला है और यह के 1 वाला है रहा है तो बतायीase जल्दी से एस फ्लस की वैली क्या होगी सर अंडर रूट के अंदर के 1 के 2 चले जाएंगे और pH के अंदर pk1 plus pk2 by 2 आजाएगा बस खतम हो गया तो यह आप कहा अंसर आजाएगा खेल खतम नो independent of concentration दिख रहा है independent of concentration independent of concentration समझो एर है जल्दी से सब लोग बताओ यहां तक समझ में आ गया hydrolysis का case complete हो गए सब लोग यहां तक समझो anionic hydrolysis कैसे हुई cationic कैसे हुई both कैसे हुई polyvalent anion कैसे हुई और amphiprotic anion कैसे हुई दो ऐसे solutions आ रहे हैं जिनमें hydrolysis के दौरान pH हमारा concentration से independent है पहला case था जिसमें anionic और ketionic दोनों hydrolysis हो रही है और दूसरा case है अगर amphiprotic anion का involvement है तो हमारी pH concentration से independent होगी यानि in case of amphiprotic anions साफ साफ लिख लेते हैं इस पूरी बात को एक छोटी सी बात में summarize कर लेते हैं pH is independent of of concentration पहला बोथ हईड्रॉलिस का केस और दूसरा MP प्रॉटिक अनायन का केस MP प्रॉटिक अनायन का केस क्लियर कमाश काबाश इस्तुति बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, कुछ लोग बहुत अच्छी तरह से तैयारी कर रहे हैं, कुछ लोग समझ रहे हैं जो लोग थोड़ा बहुत कम समझ रहे हैं, वो इस वीडियो को एक बार दुबारा भी देखेंगे, तो उनको clarity आईगी कि actually समझाना क्या चाह रहा हूँ मुझे जो लग रहा है वो यह कि main part क्या था, सर सबसे पहले hydrolysis के तीनों formula यह उस कर ले थे, क्योंकि J mains में तो वही आएं सर यह दो case आपने जो बताएं, एक MP product वाला और एक polyvalent वाला, यह भी important है क्योंकि वो सवाल theoretical भी पूछ सकता है और numerical भी बना के पूछ सकता है अब देखिए उसने सवाल पूछे क्या है, कि देखिए कितना सीधा सवाल 2009 का पुरहना सवाल लिया जा रहा है, the dissociation constant of a substituted benzoic acid is this, the pH of 0.01 molar solution of its sodium salt, यानि जो benzoic acid है हमारा, उस benzoic acid के बारे में अगर बात करें, तो C6H5COONA, मा लीजे ही हमारा benzoic acid का sodium salt, ठीक, बता ये क्या उमीद करते हैं आप इससे, क्या ये salt है, हाँ सर ये salt, clear है, अगर ये salt है, तो आप से क्या उमीद कर रहा है, सर डब्बा यही तो कह सकता है, कि hydrolysis होगी, नहीं होगी, दोनों की होगी, हमारी होगी, तुम्हारी होगी, MPP, यही तो पांच बाते कर सकता है, जो पांच बाते आपने बताई ही, आज डब्बा क्या कहता है, सुरह सुनते हैं, डब्बा ये कह रहा है, भाई साब, I am coming from N and C6H5COH, clear है ये, हाँ सर बिल्कुल clear है, तो सर साब दिखाई दे रहा है ना सर, डब्बा साब कह रहा है, कि NUS से आने वाला जो NA plus है, वो hydrolyze नहीं करेगा, लेकिन benzoic acid से आने वाला, benzoate ion, C6H5CO-, वो hydrolyze करेगा, now what is the case, this is the case of what, sir, this is the case of anionic hydrolysis, because you have an anion, and the pH value, हम कुछ calculate नहीं कर रहा है, direct बता रहा है, the H plus concentration of anionic hydrolysis is KWK by C, sir, ये formula, sir, मुझे सोते सोते भी याद आ गया है, क्योंकि मैंने याद कर लिया है, देखो, इतना पढ़ने लिखने का कोई फायदा नहीं है, अगर तुम ये formula याद करके नहीं जाते, क्योंकि exam में ये सोच के बैठे है, anionic hydrolysis का case है, लेकिन formula नहीं आता, तो derive सोना करोगे, इतना time सोना होता है, हाला कि derivation मैंने तुमें दिखा दिया, but derivation की जरूरत नहीं है, आपको याद होना चाहिए, clear है ये, तो साब दिखाई देता है, sir, this is the case of anionic hydrolysis, and if it is the case of anionic hydrolysis, the answer will be decided by the formula, क्या concentration given है, sir, given है, क्या आपको K पता है, sir, K पता है, तो किस चीज़ का इंतिजार है, जब सब कुछ पता है, तो क्या निकल आएगा, sir, H+, और H+, से क्या जाएगी, pH आजाएगी, और ये number मिल जाएंगे, बताओ समझे, नहीं, चिनमें C उपर नहीं होगा, बता, anionic hydrolysis का, जो तुमने, मैंने, चार्ट दिखाया है, वो OH- का फॉर्मला लिखाया है, मुझे H से ही है, तो H+, की जो वैल्यू होती है, वो KW, K by C होती है, जो मैंने चार्ट में लिखाया है, that is OH-, चिनमें, एक पास ध्यान से दे W, K by C से निकाला जाता है, यह रेचिन में, चार्बाश, इस तुती answer rate बता रहे है, जो भी इसका answer निकल का है, बहला असान, और देख लेते हैं, और एका सवाल जो दिया है, पूछे का है, यह लेकि, 2017 में पूछा गया है, PKA दे रखा है, वीक बेस का, अरे, सर, जब वीक acid वीक बेस मिलाओगे, तो जो salt बनेगा, वो AB बनेगा, यानि, HA और POH के मिलने से AB बनेगा, अब आप बताई ज़रा, सर, AB का क्या होगा, सर, AB एक ऐसा salt है, जो वीक असे से आ रहा है, और वीक बेस से आ रहा है, यही तो रहा है, सर, फिर क्या होगा, सर, यह तो cateinic, cateinic hydrolysis दोनों होगी, और अगर cateinic, cateinic दोनों होती है, तो सर, एक ही formula तो है, जो याद करना, यह देख लीजे, जब बोथ hydrolysis होती है, तो सर, सोते सोते भी याद आ जाता है, जब बोथ hydrolysis का case होता है, तो हमें यह बात याद आ जाती है, कि हमारा जो answer निकल के आएगा, ब k by kb, या फिर यह देखे, 7 plus half pk, minus half pk, यह सर, formula मुझे आदे सर, कोई जंजट नहीं है, formula मैंने याद कर रखें, आप बताइए, solve क्या करना है, तो अगर आपने formula याद कर रखें हैं, तो बढ़ी आसानी से यह काम किया जा सकता है, यह देखिए आपका सवाल, और यह सवाल में खुद ही कहा जा रहा है, यह देखिए, weak acid, weak base का salt, तो अब बताइए, pH कैसे निकल के आएगी, pH is equal to 7, plus half pk, minus half pkb, सब कुछ सवाल में दे रखा है, value put करिये, put करके मज़े लीजिए, यानि answer क्या निकल के आएगा, 7 plus half, pk की value कितनी है, 3.2, और pkb की value कितनी है, 3.4, आप इसको solve कर लीजिए, solve करके जो भी value निकल के आएगी, b option बता रहे है, 6.9, solve करके देख लेते हैं, 7 plus, या जाएगा 1.6, minus करते हैं, 1.7, so the answer is 6.9, शाबाश, इसका answer 6.9 आएगा, बिलकुल easy, समझो, अब मुझे कैसे पता चल गया, मुझे ही इसलिए पता चल गया, because मुझे ही पता है, sir, this is the salt, तुम समझो, अगर तुमारे बरतन में से आवाज आ रही है कि तुम salt हो, तो बस तुम उससे ये पूछो, कौन से हो, अनाइनी करोगे, कैटाइनी करोगे, दोनों को करोगे, कुछ नहीं करोगे, एमफिप्रोटिक अनाइन या पॉलिविलेंट अनाइन, ये 5-6 केसे हैं, बस, सारे फॉर्मले यादे, sir, जैसी बरतन बोलेगा, पॉलिविलेंट अनाइन, फाक से फॉर्मला लगाएंगे, अं पॉत का केस है, तो फॉर्मला लगा दूँगा, मुझे सर्फ पांच ही बाते तो याद करनी है, सॉल्ट काइडॉलिस में, बाकी बरतन को देखके अपने आप पता चल जाएगा, कौन सा फॉर्मला, एक सेकिंड में आंसर, clear है ये? चाबाश, सारे लोग सही कह रहे है, आंसर B ही होना चाहिए, बिल्कुछ सही, आंसर शुर्ण भी B, चाबाश, बहुत बढ़िया, ये रहे है, चली ठीक, और और देख लेते हैं, ये लिए, ये सब वही है, साब लाइन से, इसलिए तो मैं सवाल नहीं करा रहा था, तुमक रे यार, ये सवाल ले लल्लू है, सार आप तो ये पॉलिवेलेंटर क्या-क्या पढ़ा रहा है, इसलिए मैं सवाल नहीं करा रहा है, क्योंकि सवाल देख कैसे लगता है, यही पढ़ लेते हैं, और मैं कई बाब बता चुका हूँ, जितना पूछा जाता है, उतना पढ़ CL- चुप हो जाएगा, याद है, CL- की hydrolysis नहीं होगी, ammonium की hydrolysis, क्या है ammonium की hydrolysis, सर, cationic hydrolysis, फॉर्मला याद है सर, put कर देंगे, answer आजागा, छोड़िए ना बात को, सारी values दे रखिए, एक second में answer, खेल खता, clear, तबाश, बहुत सारे बच्चे बोल ला है, this is the case of cationic hydrolysis, और cationic hydrolysis का formula हमें आता है, सीधे-सीधे formula लगा है, time pass बिलकुल नहीं, फडाक से formula, और cationic hydrolysis का formula तुम देख चुके हो, ताब दिखाई देता है, 7 plus half pk minus half log c, ऐसे करके formula न, वो forward लगा दिये, सारी values दे रखिए है, kb value दे रखिए है, और sir, ये क्या है हमारा log 2, वो सब जरुरत पढ़े की concentration, दे रखिए, सीधे formula यूज करिए, कुछ नहीं करना है, सार, कुछ भी नहीं करना है, सीधे answer, समझ में आई बात, सबको समझ में आई बात, चलिए, और देखते हैं, और कोई example है क्या, आसर अब next point पर आते हैं, क्योंकि अब इनको मिला कर भी बात करेंगे, and the next point is again, small topic but important topic and the buffer solution, buffer solution की बात करनी, what is buffer solution, कोच ये जरा, buffer के बारे में क्या पढ़ाया है, सबसे आदा सबसे आदा सवाल बनाए, तो एक काम करेंगे, करते हैं, five minute break लिख लेते हैं, एक five minute का break ले लेते हैं, चलिए, आप कहते हैं, तो एक five minute का break कर लेते हैं, चंदू, खाना नहीं खा पाओगे five minute में, पांच मिनट में लोटके आना, सबको five minute के अंदर, clear, शाबाश, क्र लेते हैं, सक कि अंद डंदा नहीं को बोटके ही ज़तके हैं, तो एक five minute को एक ओके ONदान सजादो का लेते हैं, तो दो एक सॉवसर थي ओक तो एक कि शितना हैं, तो एक, खाना हैं, दो एक बोटक का भाटके नहीं, छो एक कि पृतिए, बोटकी डं़िए, यह झाल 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 प्रयास पास्ट्रैक फीचर्स की दुनिया अच्छा भई पड़ाई करनी है भई अब पब्लिक आ रही है भई पब्लीक आ रही है ऑफिचल पांच मिनिट हो गए भी या हम भी आ गए है ना समयरो तो बहुत बेसिक सी इंफरमेशन है और लेकिन फिर वही है एक बाट डबा अंदर से आवाज लगाएगा और आप सीधे फॉर्मला लगाएंगे जैसे अब तक जो मैंने बात की वह यही की आपने देखा कि अंदर कंटेनर से आवाज आ रही है अरे मैं तो सॉल् प्लालमोर लेकिन आगर मुझे अवाज सुनली आ जाए प्लस वह पॉर्मले रखंज लोगत। कुछ भी नहीं है, आप समझ जह कुछ नहीं है, आप बेकार में मत घबराहिए, आप समझignant बात को, मैं हरidentified बहुता हूं फिर बोल रहा हूं इस बात को. पेपर में मनलीजे 100 सवाल आये समझाने के बोल रहा हूं मनलीजे 100 सवाल है उन 100 सवालों में से 50 questions easy तो आप मनलीजे आपकी तयारी आएसा यह यह कि वो 50 सवाल आपकर सकते हैं तो आप यह मुझे बताइए वो 50 सवाल सही करके आपने क्या कर लिया और बाइब वो 50 सवाल तो जीरो टाइम पर ये हैं जब पेपर इसटार्ट हुआ तो आपने धिरी-दर सवाल करने सटाट किया आसान वाले तो तो दुनिया ने करने सटार्ट किए इसका लगा वहाँ से दो गंटे बाद हमारा उसका लेविल बराबर ही तो होगा यानि जैसे सब लोग मैसे इन-50 सवालों को सही करके नहीं होगा निंद निए एक सब्साइब तो वो तो सही करने पड़ेगी लेकिन हमें कुछ ऐसे सवाल भी सही करने पड़ेंगे जो सारे लोग सही नहीं करते उसके लिए यहीं वो एक-टो सोसता कि 50 तो सब करके आएंगे वो जो एक सवाल तुमने छोड़ा था आइनिक इकलिब्रियम का MP प्रोटिक एनायन की हाइडरॉलिस वाला वो सवाल अगर तुमने सभी कर दिया तो बहुत सारे बच्चों से तुम उपर निकल जाओगे और वो फिर तुम्हें पिछाड नहीं पाएंग इसलिए मैं हर बार यहीं बोलता हूं तुम लोगों से भी बोलूँगा कि आदित प्ल बचके चले जाओ ताकि एक्जाम में सवाल आया तुम देखरो सवाल पूछता तो अगर एक्जाम में सवाल आया तो आप सभी करके आएंगे और तब आप लोगों से आगे निकल जाएंगे तो वही एक चीज़ कर देहान रखना है बहराल आप अब इसी में थोड़ा सा आ डाले यानि स्ट्रॉंग एसीड या स्ट्रॉंग बेस के एडिशन से जो पी एच में चेंज आना चाहिए था अगर उतना चेंज नहीं आ रहा है तो उस सल्यूशन को बफर कहते हैं क्योंकि वह पीएच चेंज को रजिस्ट कर रहा है लेकिन इसमें बहुत इंपॉर्टें हैं आप उससे होने वाले पीएच चेंज को रजिस्ट कर रहा है तब तो आप बफर बोले जाएंगे लेकिन सोचा अगर उपर से आपने ड्रम भर के एच प्लस डाल दिये तो बफर सल्यूशन क्या बोलेगा लो मर गए यानि आप ट्रेन के आगे खड़े होकर ट्रेन को र पल decision क्या रहे हैं यहां तो यहां तक समझ में आ गया कि सब को यह बात समझ में आ गई हाँ तो सर ठीक है इसका मतलब यह हुआ कि भई यह चीज तो इंपॉर्टेंट है हम इस बात का ध्यान रखेंगे कि बफर सेलूशन साथ दोस सेलूशन विच रजिस्स दपीए चेंज और इडिशन आफ स्मॉल अमाउंट ऑफ एस असे और बेस हम यह पहचानेंगे कैसे कि मेरा सलूशन बफर है कि नहीं तो देखो मैं सीधी सीधी बात कर रहा हूं मैं अपने सबसे अच्छे बफर सलूशन की बात करता हूं जो सबसे अच्छा एसिडिक बफर सलूशन होगा मैं उसकी बात कर रहा हूं जो मेरा बढ़िया एसिडिक ब बाद को यानि अगर वीक असिट अपने conjugate base के साथ प्रेजेंट है तो एक जबरदस्त एसरीग बफर सेलूशन माना जाएगा जैसे मैं एक्जाम्पल लेता हूँ जैसे एक्जाम्पल ले लेते हैं एक बरतन ले लेते हैं और इस बरतन में dissociate करके acetate plus Na plus बनाएगा और acetic acid एक weak acid है जो acetate ion और H plus में break करेगा तर यह आपका भरतन यानि this is a weak acid system बिल्कुँ ठीक है सर this is weak acid and this is its conjugate base याद है तुम्हें conjugate base कौन होता है conjugate base वो है जो H plus के छूटने के बाद बनता यानि acid अगर अपना H plus चोड़े तो जो चीज तयार होगी उसे आप conjugate base मोलेंगे clear है अच्छा चलिए एक चीज यह हो गई दूसरी बात क्या है दूसरी बात यह है कि सर अगर माल लीजे मुझको कभी भी acetate ion की concentration निकालनी पड़े CS3CO- अगर मुझे salt से निकल के आ रहे हैं लेकिसर अगर आप तमीज से बात करें तो बैमानी कर सकते हैं आप acid से आने वाले acetate को neglect कर सकते हैं और जो भी acetate salt से निकल के आ रहे हैं उसी को आप total acetate मान सकते हैं उसका reason क्या है सर ये acetate निकल के आएगा और ये उपर common iron effect लगाएगा और इस common iron की वज़े से उपर वाला equilibrium पीछे भागेगा जिसकी वज़े से acetic acid से निकल के आने वाले acetate with respect to sodium acetate से निकल के आने वाले acetate वो neglect कर दिये जाएं यानि मेरे कहने का मतलब है conjugate base हमेशा कहां से आएगा salt से ये मैं तुम्हें समझाना चाहरा हूँ conjugate base तो acid से भी आ रहा है लेकिन इसको आप निगले कर दिये यानि जो important बात सबसे पहली निकल के आती है जो एक important बात है वो ये है conjugate base जो भी निकल के आएगा it will be coming from coming from salt only बस मुझे ये धियान रखना कि conjugate base की concentration will be decided by the salt not by the acid यानि conjugate base जो भी होगा मेरा जैसे यहाँ acetate आएन है तो acetate की concentration अगर आप से कोई पूछे तो आप ये दे दिजेगा कि जो भी salt से निकल के आने वाले acetate है वही concentration है सर उपर वाले तो ना के बराबर है नगले कर दिजे ये common आइन की वज़े से बरबाद हो जाएंगे पहले बताओ ये वाली बात clear है यहाँ ते सबको समझ में आ रहा है यहाँ ते ठीक है? ठीक, अच्छा चलिए और आगे बतते हैं अब वो ये कह रहा है कि सर चलिए अब ये बताइए, आप इसको अच्छा बफर क्यों कहते हैं तो आप देखो, मैं प्रूफ करके दिखाऊंगा फिर सीधे बफर की फॉर्मले का पियेच का फॉर्मला बताऊंगा मैं ये प्रूफ करने जा रहा हूँ कि वाइव बीक आसिड विज़ेट बेस इस जबरदस्त बफर मैं इसको प्रूफ करके दिखाता हूँ कैसे, सर ये देखिया आप ये कह रहे हैं कि आपके पास ये सिस्टम है जो आपने बफर लिया है एक है CS3COH, एक्जामफिल के तौर पर बात कर रहा है CS3COH और एक आपने लिया है CS3CONA आप ये कह रहे हैं कि ये हमारा एक जबरदस्त acidic buffer ये आप कैसे कह रहे हैं सर ये आप कैसे proof कर सकते हैं कि ये आपका जबरदस्त acidic buffer मैंना जाईखिया आप इस बर्तन में अगर h plus बंग ठोले से h plus डालो तो इसको regist करना चाहिए अगर यह register कर रहा है जबरदस्त तो यह एक अच्छा बाफ फर्माना जाएगा हां सुर्ण कर रहा है आप सोच भी ने सकते कितना रजिस्ट कर रहा है मैं नहीं चुनलो पूरूफ करके देखते हैं मैं इसके अंदर h-plus डालना हूं माली जया से समझाने के लिए 1000 h-plus डाल दी तुम को कि सर 1000 H+, इतने सारे, आप करें तो थोड़े से डाले, अब यह 1000 बहुत कम है, बाते मोल में होती थी, याद है 10 की पाफर 23, यह तो बहुत कम है, इसका अब ऐसे समझाने के लिए बोल ला हूँ, मैंने थोड़े से H+, आप क्या होगा सर, जैसे आप थोड़े से H+, डाले होगा सर, H+, को कौन खाता है, सर, H+, को साब दिखाई देता है, इस बार इस H+, को जो भी आपने H+, डाले, वो असी टे टाएन खायेंगे, क्यानि सर, एसिटेट आएन इन H+, को खाएंगे, और अगर असी टेट इन H+, को खाता है, तो क्या equation बनेगी, सर, equation यह बनेगी, यह बने से निकल कर भर भर के आएंगे सर उपर वाले तो ना के बराबर है सब्सक्राइब करने लगेंगे लेकिन सारे खाएगा ये थोटा मोटे खाने की बाते क्यों कर रहे हैं सारे खाएगा आप तो करें बला अच्छा भफर है तो सारे खिला के दिखाऊं ना इसको तारे खिला के दिखाता हूं देखो कैसे तुम देख पारो इस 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 इकलीब्रियम विच इस डिवर्स ओफ डिसोसीएशन ऑफ अश्टीक ऐसे तरह देखो आस्टिक असेट के का equilibrium constant 1 by k है और क्या तुम इस बात को समझते हो कि जो 1 by k होता है यह बहुत बड़ी value होती है हाँ सर मुझे यह बात समझ में आती है तो उसका k छोटा होगा और अगर k छोटा होगा तो 1 by k बड़ा होगा पता नहीं तुम लोगो को पता है कि नहीं अगर मैं acetic acid की बात करूँ तो इसका जो k होता है वो 10 की पावर minus 5 की order का होता है इसलिए 1 by k 10 की पावर 5 की order की आसपास होगा सिर्थ समझाने के लिए बोल रहा हूं कि सिर्थ इस इस वीक आसड़ा है तो 1 by k विल बेरी हाई इसका अलब यह हुआ इसका अलब यह हुआ इकलिब्रियम constant of this equilibrium इस जबर्दस्त बताओ समझें कि नहीं कि या अगर आपने उपर से हम सिर्फ यहां पर यह पर यह प्रूफ कर रहे हैं कि इस सिस्टम को एक जबर्दस्त इस बात को याद कर लेंगे बात समझ रहो प्रूफ कैसे कर रहे हैं सर आप इसके अंदर थोड़े से एच प्लस डालेंगे तो उन एच प्लस को अशीटेट का जाए दर पूरा खाएगा कि नहीं यह बता है यह क्यों सर इसका के वैलू सबर्दस्त है वन वाइक ए गए लाइक लीवियां कॉंस्टेंड अप्लियुम ए वटेन डेस पार फाइव फाइव फाकता जाएगा तुम ने एच प्लस डाले रियक्शन काक्स अरे रुको ना सर क्या बनाया खाके एसिटीक एसिट तो बनाया सर अरे सर एसिटीक एसिट तो फिर से टूट जाएगा सर एसिटीक एसिट तो एक एसिट है ये फिर से टूट जाएगा और एच प्लस वापिस बाहर निकाल देगा सर आप खिला रहा है वो फिर से बाहर निका बताऊं समझेगी नहीं, खाने का रेट कांस्टेंट 10 की पावर फाइव, एकलिबियम कॉंस्टेंट, और उल्टी करने का रेट कॉंस्टेंट 10 की पावर जाएंगे तेज़ी से, और दो चार लोगों की उल्टी कर दे, कितने डाले थे 1000 और छोड़े कितने 24 और जबरदस्ट रजिस्टेंस है पी एच में चेंज 1000 की वजह से होना चाहिए था सिर्फ 24 की वजह से हो रहा है जबरदस्ट एसिडिक बाफर पताओ समझे कि नहीं कि बचाइब द्रबूस्ट भी तो नहीं है इसलिए तो कहा जाता है तो वन भाइक स्ट्रॉंग हो जाएगा जिसकी वज़े से देट तो उल्टी इनले कि निकाल देंगे और जब निकालने की बारी आईगी तो थोड़ा अधिन निकाल देंगे यानि आपने डाले 1000 गाइब हो गये चुछी वन भाई के हसाब से भाग रहें और यहां चूटा होता यानि आपने जबरदस्ट तरीके से जो है वफर एक्षिन शो किया, वफर एक्षिन सबरता से, खबाश, ठीक है, अच्छा चलिए, अच्छा आब ये बताईए सर, एक सिगन रुगिए सर, कहां से एक चीज़ सीखने को मिलती है, क्या, कि अगर आप किसी, और इस बात को बहुत इंपोर्टेंट है, सब लोग समझना, अगर आपने किसीभी ऐसे टिग बाफर में, अगर आपने एक पलस डाले, तो कॉंञुगेट बेस, एक पलस जितने तुम ने डाले, उतने आमाउंट से कोंजुगेट बेस कम हुजा जाएगा, देख लिए, आपने एक MOL ह पलस डाले, तो आसिटेट भी तो एक MOL खर्च ह होगा और बनेगा क्या Acetic Acid एक मूल बन जाएगा यानि मैं यह बताना चाहरा हूँ जितना भी ऊपर से डाला जा रहा है Acetate ions का जो Amount है ऊतने Amount से कम हो जाएगा और Acetic Acid का Amount उतने ही Amount से increase कर जाएगा बहुत important information इस को याद रखते हैं और सब लोग इसको नोट डाल के लिखते हैं यह एक जबरदस्त याद बात है जो बहुत सारे बच्चों के समझ में नहीं आती कि जब एडवांस लिविल पर इस तरह का सवाल आता है कि कि किसी बफर सिलूशन में अगर आप एच प्लस को डालते हैं तो बिलकुल इंपॉर्टेंट है the conjugate base amount is decreased by the amount of H plus added. the acid that is जो हमारा weak acid है, weak acid amount is increased by the amount of H plus added. समझो. यह बहुत important बात है सब लोग इस बात को धियान रखें. यानि अगर माल लीजे मैं कहता हूँ कि मैंने x mol acid डाला, hcl डाला तो क्या होगा? सर अगर आपने x mol डाला तो acetate का जो amount है वो x से कम हो जाएगा और इसका amount है वो x से भर जाएगा. माल लीजे ऐसे कहते हैं कि माल लीजे हमारे पास अगर मैं इसके अंदर x mol h plus डालता हूँ तो क्या होगा? तो जब आप इसके अंदर x mol h plus डालेंगे, तो जो acetate है, जिसको आप a बोल ला है, देख रो न, acetate कितना है? सर a, जितना यह होगा वही acetate बनेगा, तो a में से यह x कम हो जाएगा और x जो है वो b में add हो जाएगा, यानि b plus x, यानि the new concentration of acid will be b plus x and the new concentration of acetate and will be a minus x. सब लोग इसको समझो बहुत important है, अच्छे level का सवाल बनता है और j e के advanced level पर पूछ चुका है, यानि किसी भी acidic buffer में on addition of h plus, what happens? on addition of h plus, the amount of conjugate base decreased by the amount of acid added and the amount of acid, weak acid increased by the amount of acid added, यानि जो भी strong acid आपने add किया, अगर उसके x mole आपने add किये, सपोज आपने इसके x mole डाले, तो अगर आप इसके x mole डालते हैं, तो इसका जो amount है, वो x से react कर रहा है, तो यह a minus x हो जाएगा, और बन क्या रहा है, acid, पहले acid कि इसको उल्टा, यह a हो गया, और वो हमारा acid हमारा b है, this is b, तो जो हमारा acid है, वो b plus x हो जाएगा, बताओ समझे बात को, यानि acid के amount के बराबर conjugate base कम, और acid के ही amount के बराबर acid increase कर जाएगा, now the new concentration of conjugate base and acid will be a minus x and b plus x, यह बहुत important है, सब लोग समझना, हाला कि मैं सिर्फ यह proof कर के दिखाना चाहा रहा था, कि h plus को add करने से यह solution एक जबरदस्ट ऐसरिक buffer की तरह क्यों बन रहा है, यह जबरदस्ट buffer की तरह इसलिए behave कर रहा है, क्योंकि जब आप इसके अंदर h plus डालेंगे, तो वो solution एक second में सारे h plus खा जाएगा, 24 h plus की उल्टी कर देगा, सर 24 h plus से क्य oh minus से भी pH change को register करते हैं, यह कैसे proof करेंगे, कि यह वाला buffer solution oh minus के addition से होने वाले pH change को register करेगा, बताइए भाईज आप कैसे proof करेंगे, मैंने का भी बताते हैं, यह देखिया, अब आप इसी के अंदर oh minus add करिए, चलिए ठीक है सर, यह buffer ले लेते हैं, जो आपके पास buffer solution है, इसे CS3CO minus plus H plus, जो कि ना के बराबर चल रहा है, क्योंकि common effect लगा रहा है salt, और यह salt से आने वाले acetate यह हो गए, और यह आपका एने plus हो गया, अब देखिए बिल्कुल clear है, मालीजे इसका amount आपके पास B है, और इसका amount मालीजे A है, चली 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 चुड़िए, अब यह बत सही है, आँ OH माइनस भी थोड़े से डालने पड़ेंगे, तो एक बार OH डालके देखते हैं, तर यह बताईए, अब इस OH माइनस को कौन खाएगा, तो देखते कौन बताएगा, अब मोटिवेशनल वाला repeat मत करवाँ बेटा, अब यह चीज दुबारा आएगी तब समझ में आए, अनन्या कहए रही है, आए, राकेश कहा है, सोडियम, राकेश, मोहित कहा है, ह प्लस रॉनक न, अरे यार, रॉनक दिल तोड़ दिया, तुमने आनन्या, कैसी बाते कर रहा है तुम लोग? यह प्लस अगर को खाएगा तो क्या बनाए तो बनाएगाRight a फोर बनते ही नहीं वह तो फिर टूड़ियाएगार इनील जैसा कुछ नहीं होता क्योंकि यह टूड़कर पाइएमें अधे शीयर जैसा कुछ नहीं होता क्योंकि अध्यय डाइलूट सेलूशन की बात करें तो और तुमने क्या पढ़ा था भी रियाक नहीं कर सकता तो तूम यहाँ कि नहीं भाली बाताओ समझेंगे ना हाँ तो इसका अब यह वहाँ सर यह रहुआ है इसका इन्दर 1000 डालेंगे तो यह 1000 तो नहीं कहा हैं इस आदमी ने इसको तूट रही नहीं दिया तो इसे किला देटे लोग एसेट से खिला देते हैं हुमने एसेट से ऊचको खिला दिया है सिर्ब्स को क्हा लिया और क्या करेगा तो तो एसी टेट और पानी बनाएगा क्योंकि आसे एच प्लस देगा एच प्लस ओएच के साथ रियाकर के एच्टू बना देगा यह आपकी रियक्शन चोड़िए यह सब क्या बता रहे हैं आप की खाएगा आप यह बताईए यह जबरदस्ट बफर है कि नहीं है सर सारे खाए ओलती सर एनाइनिक हाइडरालयो का फुर्टा है। और एनाइनिक हाइडरालयों सिसका जो के एच वै vont था याद करो के डबलू भाइ चराइके टहाए कि नहीं बताया था acetic acid का हाला कि याद करने ही जूरत नहीं फिर भी सर के आपने बताया था 10 की पावर minus 5 था क्या सपास का था और kw minus 14 क्या सपास होता है और यह सर यह 10 की hydrolysis, weak acid का अनायन है, hydrolyze करेगा, मैंने कहां बिल्कुल करेगा, अगर hydrolysis होती है तो कैसे होगी, अगर hydrolysis होती है तो सर ऐसे हो जाएगी, अगर hydrolysis होती है तो सर आसिटेट पानी के अंदर हच प्लस को खा जाएगा, ओएच रिलीस कर देगा, सर यही तो थी हईडॉलिस, एन आइन के हईडॉलिस, लेकिन सर ओएच तो फिर से निकलाए, आपने खिलाए, उसने निकाले, लेकिन बेटा, जो निकाले वो के एच के हिसाब से के डबलू बाई के, किस ओडर का, माइनस खा गया सारे, निकाले दो चार लोग, वाह सर, क्या जबरदस बफर है, हजार के हजार ओएच खा जाएगा, इक के दुख के बाहर निकालाएंगे सर, मजेदार बफर सल्यूशन होगा, समझना, यारी खाने का, रेकिलिब्रियम कॉंस्टेंट, के टेन की पावर नाइन के और निकालने वाला, 10 की पावर, माइनस 9 के ओडर का, और इसे निकाले के इतना दो चार, खा जाएगा सारे, जबरदस बफर, बताओ समझे की नहीं, बताओ सब लोग समझे, हाँ सर यह बिल्कुल आसान है, बिल्कुल क्लेर यह वाली बात, बिल्कुल समझ में आ रही है, और यहां से देखो एक और बात समझ मा आती है, अगर तुम OH- को add करते हो, तो देखो क्या होगा, OH- किसको कम कर रहा है, इस बार acid को कम कर रहा है, और conjugate base को बहा रहा है, यानि कहने का मतलब यह हुआ कि अगर आपका acid B है, जैसे मैंने यहां पर लिखा है, अगर acid B है और आपने OH डाले हैं, माल लीजे, इसके अंदर X माल लेता है, सबस्थ ऐसी X डाले, तो यह B-X हो जाएगा, और acid, यह conjugate base का जो amount है आपका, salt का, वो A plus X हो ज भारत, definition of buffer solution is, those solutions which resist the pH change on addition of, small amount of addition of acid or base, acid or base के addition से होने वाले pH change को जो resist करते हैं, वो buffer solutions होते हैं, लेकिन जो addition आप करते हैं, वो थोड़ा सा होना चाहिए, यह बहुत जादा नहीं, हो, Ais कह रहे हैं, इसको कब जबत, बता हो, यह वाली बात सबके समझ में आई, clear है, organic भी चल तो रहा है, बटा, organic भी तुम्हारा चल रहा है, साथ-साथ, organic भी मेरे ख्याल से, दो चैप्टर तुम लोग ने, organic के भी biomolecules और polymer शायद कर लिए है, शायद इस वीक में proof में, दो बात ही important आ रहे हैं, कि जब आप किसी भी acidic buffer में, H-plus को डालते हैं, तो जो conjugate base है, वो उस डाले गए H-plus के amount के बलाबर कम हो जाता है, और जो Acid है, वो उसी amount से बल जाता है, और जब आप उसी एक बफर में बेस को डालते हैं तो acid का amount उस amount से घड़ जाता है और conjugate base का amount उसी amount से increase कर जाता है बस यह ध्यान रखते हैं अरे यार motivational वाला speed up के लिए मत बोलो यार मैं बहुत speed से ही करा रहा हूं बास समझो कहीं ऐसा नहीं तो समझो इस चीज़ को अब तुम्हारे लंबे लंबे चलते हैं तो हमारा भी लेक्चर चलने दो इतना परिशान मत करो इंपोर्टेंट है इसलिए तुम्हारा सा टाइम लग रहा है और तो इसको इतनी जल्दी खतम करना है तो फिर तो वही है समझो बात को अगर बाते को समझना है तो ठीक है पहले ही समझ लेंगे फिर उसके बात कहीं से भी आप फास फॉरवड करके देख सकते हैं बट एक बार तो कम से कम जब नहीं पूरे दो साल एक साल पढ़ा तो इस यहां पर तो टाइम देना पढ़ेगा ना तो सब लोग थ इस बात को हम याद रखते हैं तो चली यह क्लेर हो गया सर यह जो सिस्टम होता है कौन सा वीक असिड और उसका कॉंजूगेट बेस सर यह जो सिस्टम है यह जबरदस्त हमारा बफर के नाम से जाना जाता है चली ठीक है यह प्रूफ हो गया अब आप यह बताईए इस तरह यह पीएच निकालना है तो कहां से निकलेगा सर पीएच यहां से तो निकलेगा बिल्कु सही है तो इस इकलिब्रियम का इकलिब्रियम कॉंस्टेंट ज़रा जल्दी से बताईए सर उपर वाले इकलिब्रियम का जो इकलिब्रियम कॉंस्टेंट हो का दुनिया जानती है इ H plus is equal to Ka into acid divided by acetate time, यह देखिया, और अगर आप यहाँ से दोनों साइड natural log ले ले, तो log ले लेते हैं, minus log of H plus, which is equal to minus log of Ka, base 10 ले लेते हैं, into CS3Coh upon CS3Coh-, यह देखिया, अगर आप यहाँ से formula निकाले, तो pH is equal to Pka plus log concentration of CS3Coh-, divided by concentration of CS3Coh, क्या आपका formula बन गया, आप देखो, मैं यहाँ पर बड़ी important बात बोल ला हूँ, थीक है, बहुत important है, मैं चाह रहा हूँ कि सब लोग इस बात को बहुत ध्यान से सुने, क्योंकि मुझे इस बात की बहुत हैरानी है, कि J E के mains level पर, इस बात का use किया गया है, मुझे बहुत हरानी, बिकरस जैसे मैं बोला था ना, कि NTA वालों को पता ही नहीं चला, कि उन्होंने अरे, इतना अच्छा सवाल बन गया, समझ दो बात, तो इसलिए तुम लोग से बोलना चाहा हूँ, because NCRT में जो बात बोली गई है, उससे जो बच्चे सिर्फ वो याद करके जाएंगे, वो confused हो जाएंगे, अब मेरी बात ज्रा समझना, यहां तक कोई formula में कोई गरबर नहीं की गई है, बिल्कुस सही चला है, अब तुम भी बताओ, मैंने अभी तुम्हें एक बात बोली था, कि अगर तुम्हें acetate iron की concentration चाहिए, तो वो acetate majorly formula सर मैंने pH का, acidic buffer का मैंने पढ़ा है, बिल्कुल पढ़ा है, और आपने ऐसा क्यों किया, क्योंकि सर आपने acetate की जगा salt रखा है, acetate की जगा salt क्यों रख दिया सर आपने, अभी तो बात हुई दिया हमारी, कि अगर आपको acetate की concentration चाहिए, तो कहां से आएगी, सर वो दोनों आपनी हो, हम तो बता चुके हो, salt पानी के अंदर 100% dissociate करता है, तो जितना salt, उत्रा acetate, ना ना, यह यहां सही है सर, क्योंकि यह salt 1 is to 1 stoichiometry का salt है, 1 is to 1 stoichiometry का, यानि अगर salt के 5 mol होंगे, तो acetate की भी 5 mol बनेंगे, लेकिन salt जरूरी थोई ना सर, 1 is to 1 stoichiometry का salt हो, सब लोग salt के लिए यह applicable नहीं है, यह वाला formula जिसका इस stoichiometry ratio 1 is to 1 नहीं, समझो जरा बात, मैं अभी बताता हूं इस बात को, बहुत important है, आप समझे, मैं इस बात को मना नहीं करता, कि acetate आयन की concentration salt से आएगी, हम acid वाली neglect कर देते हैं, बिल्कु सही है, यह तो मैंने अभी शुरू में बोला ही था तुमको, ठीक, लेकिन मैं इस बात से agree नहीं करता, कि acetate की concentration हमेशा salt के बराबर होगी, आएगी वही से, लेकिन बराबर होगी कि नहीं, वो यह salt की stoichiometry decide करेगी, जरा समझो मेरी बात को, अगर यह salt ऐसा नहीं होता, चलिए हम समझने की बात करते हैं, माल लीजे और यह आपका conjugate base provide करेगा, तो इसका मलब यह हुआ सब बिल्कुल जैसे अभी आपने पढ़ा था, CS3CO- plus H+, and this will be CS3CO- plus PA2, बिल्कुल सही है सर, this is a buffer solution, लेकिन सर अब आप यह बताइए, क्या इसके लिए यह लिखना सही है, pH is equal to PKA plus log concentration of acetate ion divided by concentration of acetic acid, हाँ बिल्कुल सही है, अरे भाई, यह तो तुमने derive करके निकाला ही है, लेकिन इसके लिए यह सही नहीं लिखना, जरा समझना, this is not equal to, this is not equal to PKA plus log concentration of salt divided by concentration of acid, जरा समझना, क्यों, सर इसमें क्या गलती है, गलती है, कि तुमने acetate को किसके बराबर बोल दिया, salt के बराबर, अब अगर खुश सोचो salt के 10 mol है, तो क्या acetate भी 10 mol है, salt से ही आ रहा है सर, मैं मानता हूँ salt से आ रहा है, लेकिन 10 नहीं आ रहा है, सर, acetate 20 बनेंगे, आपको 20 रखना था, ना कि 10, और जिस बच्चे की आँखे, salt को ढून रही है, वो क्या रखेगा, 10, जबकि रखना किसको है, acetate को, उसको रखना क क्या चाहिए था 20, तब लोग इस बात को समझने की कोशिश करो, मुझे है रानी है कि जई ने मेंस लेविल पर यह पूछ कैसे लिया, मैं अभी दिखाता हूँ तुम्हें सवाल, इसलिए बहुत जादा इंपॉर्टेंट है, वो भले ही गलती से पूछ लिया हो, लेकिन अ अब वो तुमसे जबजस्ती पूछेगा, और बहुत सारे बच्चे गलत करके आएंगे, क्योंकि वो तो एक ही फॉर्मला याद करके जाते हैं, pH is equal to pk plus log salt by acid, अरे भाई, salt by acid याद मत करो, याद करो, तो conjugate base by acid याद करो, तुम्हारी आखे conjugate base को ढूढनी चाहिए, salt को नही अगर salt 10 है, तो conjugate base कितना है, 20, तुम्हें 20 रखना था, 10 नहीं, जो बच्चा salt याद करके जाएगा, वो 10 रखने आएगा, और जो conjugate base याद करके जाएगा, और वही सही होगा, समझना, सब लोग इस बात को समझो, और मुझे बताओ, कि N से multiply करके नया formula बना लो, सर, हाँ, formula मुझे नहीं बनाना है, मैं तो सिर्फ ये बताना चाहरा हूँ, मैं तो सिर्फ एक formula याद करने के लिए बोल रहा हूँ, और वो ये formula है, जो मेरा suggestion है, सब लोग याद करके जाएए, pH is कि आखे सिर्फ किसको ढूनेंगी, conjugate ways, समझे रोबात को, कहा से आएगा, salt से आएगा, लेकिन salt के बराबर होगा, या नहीं होगा, that depends on salt, बस ये बताना चाहरा हूँ, समझो, कावाश, सब्सक्राइब, लेकिन उपर conjugate base की concentration रखेंगे, ना की salt की, अब आपने salt वाला formula याद कर रखा है, तो आप 10 लिखके चले आएगे, और जिस बच्चे ने conjugate base याद कर रखा है, वो कहेगा, या सा 10 वेन चोड़ो, तुमसे conjugate base कितने बनना है, ये बताओ, और इससे conjugate base कितने बनना है, 20, 20, because this is twice, समझे रहो बात को, so you will put 20 air, not 10, बस ये ध्यान लखेंगे, ठीक है, चलिए, ये देख ली जाएगे, सर, अब ये formula है, जो कि किताब में दिया जाता है, pH is equal to pk, भाई, मेरा suggestion ये है, इसको छोड़ो, और main बात ये आप तरो, बस, conjugate base by acid, the conjugate base will be equal to acid, only when the salt is of 1 to 1 stortometry, otherwise, conjugate base is not equal to salt, बस, आपको conjugate base ढूणना है, salt को देखिए, वही रख दीजे, या उससे दूणना रख दीजे, तिक basic buffer में भी यही चीज़ देखने को मिलेगी, basic buffer एक ऐसा system होगा, जिसमें आपके पास एक weak base होगा, यानि अगर आप basic buffer की बात करते हैं, तो कैसा system होगा, जिसके अंदर एक weak base होगा, बिल्कुछ उल्टा, एक weak base होगा, plus, उस weak base का conjugate acid होगा, conjugate acid, बस, खतम होगया, इस तरह का system एक जबरदस्त basic buffer माना जाएगा, और तब आप उसकी pH लिखेंगे, तो pH, फॉर्मला याद रखना, pH is equal to pkb, plus, log, concentration of conjugate acid, यह याद करके जाओ, divided by concentration of base, अगर वो as conjugate acid, एक ऐसे salt से आ रहा है, जो one is to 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 one to one to one to one to one salt है, तो वही salt बन जाएगा, और नहीं तो, इस टॉश्यमेट्री चेंज कर देना, उससे आंसे निकाल ले, जबाश, जैसे मैं example दिखाता हूँ, यह देखिया, पहले एका सवाल कर लेते हैं, यह JEE के advanced level पर पूछा गया एक पुराना सवाल है, मुझे मैंने साल नहीं लिखा, और उसमें सवाल पूछा गया था, gaseous solution of HNO3, KOH and acetic acid और sodium acetate, इनके solutions को अगर हम mix कर दें, तो बताइए आपका buffer solution कहां बन सकता, तो अब आप सेके देखिए buffer solution कहां बन सकता, तो अब आप सेके देखिए buffer solution कहां बन सकता, सर देखिए एक चीज़ तो clear है, यह KOH strong base है सर, समझने बात को हो, तो KOH strong base है, यह हमारा salt सर यह buffer solution नहीं मना सकता, ठीक है, चलिए छोड़िए इस बात को, और क्या हो सकता है, सर और यह हो सकता है कि HNO3 एक strong acid है, और यह हमारा weak acid, अरे सर कैसी बाते कर रहा है, strong acid, weak acid, यह तो इन अच्छा buffer बनेगा, इसको भी अटा दीजे, दूसरा option सर, यह तो मस्त है, D option में कोई doubt सर, और एक बात देखिए न, यह देखिए आप, अगर मैं यह कह रहा हूँ, कि if HNO3 is in limit, यानि अगर आपने HNO3 limit मिल लिया, तो क्या होगा, सर, HNO3 से क्या निकल के आएंगे, H+, और वो sodium acetate के acetate से react करके क्या बनाएंगे, acetic acid, अब ज़रा समझना बात को, सर, यह जो HNO3 है यह H+, यह H+, acetate answer या करके, acetic acid बनाएंगे, और अगर यह acetate कम बने, और sodium acetate भी बरतन में पढ़ा रहे गया, तो सर, यही system दुबारा बन जाएगा, आप समझे ज़रा, यानि अगर आपने HNO3 को थोड़ा कम ले रखा है, तो ऐसे में, सर, acetic acid भी बनेगा, sodium acetate भी बचा रह यही system तयार होगा, और इसी system की वज़े से इसको भी आप एक बढ़िया buffer के नाम से जानेंगे, तो answer will be CO, P and D both, समझो बात, अच्छा सावाल है, सर, बहुत सारे बच्चे confused हो जाते हैं, यह समझे नहीं पाते, यह कैसे हो रहा है, आप समझे यह जो H+, है, यह H+, sodium acetate के acetate से acetate और H+, मिलके क्या बनाएंगे, estic acid, now you have estic acid, और sodium acetate अभी भी बचा हुआ है, अगर यह भी भी बचा हुआ है, और estic acid भी बना हुआ है, तो आप इसे क्या बोलेंगे, सर, इसे जबरदस्ट acidic buffer बोलेंगे, सर, यह भी option सही होगा, C भी होगा, आप बिलकुल सही, शोबित अगर OS question में limit नहीं लिखा है, बट उसने यह पूछा है कि अगर मैं इनको मिलाता हूँ, तो buffer के chances कहा है, तो सर, इनको मिलाने से buffer के chances C में भी बनेंगे, उसके लिए सिर्व आपको मिलाने में ध्यान देना पड़ेगा, बाकी लोगों कैसे भी मिला दीजे, सर, कुछ नहीं और example लीजे, यह लीजे, तो 2019 का वो खूब सुरत सवाल जिसको देख कहरानी होती है, कि आपने पूछ कैसे लिया यह, अब आप देखे कितना, अब समझो, क्या यह पैचान पारो, this is basic buffer, हाँ सर, बिल्कुल दिखाई देरा, आप देख लीजे ना, सर, यह आपको कैसे पता NH4OH के साथ मिलाया, सर, NH4OH बेस हो गया, और दुनिया जानती है, acid-base reaction, salt बनाती है, and the salt will be ammonium sulfate, पिल्कुल सही है, सर, क्या यह बैलन्स equation है, नहीं सर, अब यह बैलन्स हो, ठीक है, सर, अब यह बताईए, हो क्या रहा है बरतर में, पता नहीं क्या हो रहा है, यह दोनों मतलब, moles कितने है, millimoles, 20 into 0.1, सर, आपने 2 millimoles डाले, चलिए, ठीक है, 2 millimoles डाले, NH4OH के कितने millimoles है, 30 into 0.2, that is 6 millimoles, इसके 6 millimoles, और इसके 0, ठीक है, अब बताईए, क्या reaction होगी, सर, साथ दिखाई देता है, ammonia, H2SO4 is limiting reagent, और अगर यह limiting reagent है, तो खतम हो जाएगा, तो यह तो 0 हो जाएगा, यह कितना बचेगा, सर, यह 6 minus 4, यह 2 millimoles बचेगा, बताओ समझे, 4 क्यों कह रहा हूँ, 1 mol, 2 mol से रियाक करते हैं, तो 2 mol, 4 से रियाक करेंगे, तो 6 में से 4 चलेगे, बचे कितने, 2, ठीक, इसके कितने millimoles बचेगे, सर, इसके भी 2 millimoles बचेगे, limiting reagent आपका S2S4 है, तो 2 से 2 बनेंगे, सर, अब आपका बताई, बरतन क्या कहता है, सर, बरतन चीख-चीख के कह रहा है, यह है वो बरतन, और यह चीख-चीख के कह रहा है, कि मेरे बरतन में एक तो साहब बचे हैं यह, और एक हैं यह, क्या तुम पहचान पा रहे हो, this is weak base, और और अगर यह जबरदस basic buffer है, तो अब आप answer कैसे निकालेंगे, सर, यह लीजिए, सर, पह is equal to PKB plus log, हमारा तो formula अच्छा है, conjugate acid याद कर रखा है, upon base, प्लस यह ज़रा, PKB, कहां से निकलेगा, सर, PKB की value 4.7 दे रखिए, चलिए, बहुत बढ़िया, PKB दे रखा है, पह is equal to, PK PKB दे रखा है, 4.7, प्लस, log के अंदर क्या आएगा, सर, log के अंदर आएगा, conjugate acid, अब जिन बच्चों ने salt याद किया था, याद करना जरा, जिन बच्चों ने salt याद किया, वो क्या रखेंगे, कितना है salt, salt 2 है, सर, तो जिन्होंने salt याद किया, वो 2 रखेंगे, clear है, तो के समझ में आ रहा है, सर, बिल्कुल समझ में आ रहा है, ammonium sulfate से, जो ammonium निकल के आएगे, वो 2 टाइमस NH4 प्लस होंगे, बताओ समझे, यानि, if the salt is 2, the ammonium ion will be 4, clear, कही बताना चाहरा था, जो बच्चे salt याद करके गए थे, उन्होंने 2 रख दिया, और जो ammonium याद करके गए log 2.3, that is 5, so pH is equal to 14 minus 5, and that is 9, so answer will be 9, बहुत ही खूबसूरा सवाल बनाय गया था, क्योंकि ये वो कमी है, जो बच्चों के अंदर भरी पड़ी है, क्योंकि वो उपरी तोर पर तयारी करके गए थे, उन्होंने formula याद कर रखा था, pH is equal to pk plus log salt by base, और salt की value ढून रहे थे, और जो salt ढून रहा था, वो क्या रख क्या आ गया, दो, और जो salt कीज़ेगा conjugate base, conjugate acid को ढून रहा था, वो जानता था, आएगा तो salt से, लेकिन salt के बराबर होगा या नहीं, वो salt decide करेगा, and since this is a salt of 2 is to 1 stoichiometry, the conjugate acid concentration will be double the concentration of salt, and if the concentration of salt is 2, the HNH4 plus will be double of this, so this will be 4, पताओ समझे की नहीं अरे विवेक यादव जी, हमको भी हाय बोल दीजिए, समझ में आई यह बात, यह ज़रू ध्यान रखना, नॉर्मल सवाल बनते हैं, वो अलग बात है, सर, यह सवाल लेकिन बहुत यूनिक बनाए गया है, और एका सवाल देख लेते हैं, यह लिजए सर, बफर का सवाल, कि किसका है, एसेट का, लीजिए, एसेट ले लिया, हे, हे ले लिया, और यह किसके साथ मिक्स है, यह है, पचास एमल एने ए, एने ए, अरे सर, यह वीक एसेड है, और यह है, कॉन्जूगेट बेस, दिख रहा है, यह वीक एसेड है, और उसका कॉन्जूगेट बेस, इन दोनों का मिक्चर, एक बफर सेलूशन होगा, लीजिए, आंसर आगया सर, पीएच इस इक्वल टू, यह लीजिए, पीएच इस इक्वल टू, पीके, प्लस लॉग, कॉन्सेंट्रेशन ओफ कॉन्जूगेट बेस, इवाइड़ बाइ, कॉन्सेंट्रेशन ओफ एसेड, लीजिए, खतम हो गया सवाल, कुछ नहीं करना है, अब, उमर समझ में आया भाई यह वाली बात, समझ में आया यह, कॉरव नीट वाले भी देख सकते हैं, यह तो बिल्कुल सारे किसी भी एक्जाम का सवाल, किसी भी तैयारी करने वाला बच्चा देख सकता है, ठीक, तो बहराल, तो यह कहना चाहरा है, सर, कॉन्जूगेट बेस की कॉन्सेंट्रेशन कितनी है, पुट कर धिन लेते हैं, पीके दे रख्खा है क्या, पीके दे रख्खा है, हाँ सर, पीएच की वैलू 4 दे रखञी है, और पीके सवाल में दे रखखा है ये, अब हो गया सवाल, देखिए कैसे, पीएच以及 4 है तो यहां 4 रख देते हैं, और पीके की वैल लोग की माइनस लог कै, या तो यह आजाएगा 50 into कितना concentration है वो दे नहीं रखा तो हम इसके concentration ले लेते हैं 50 into X divided by X is the molarity of NA solution और HA का कितना दे रखा है मोल्स 50 into 0.2 50 into 0.2 कितना आजाएगा 50 into 0.2 तर इससे solve कर लीजिए सब कुछ दे रखा है X की value आजाएगी आपका answer आजाएगा खेल खतम here है सब को ये बात समझ में आ गई क्या किया बिल्कुल आसान है बिल्कुल आसान है कोई जंजट नहीं है वो कह रहा है क्या concentration NA की ली जाए तो NA solution की concentration को X माल लेते हैं this X is the concentration जो हमें निकालनी है of NA solution NA solution की concentration या मुलारिटी एक्स माल लेते हैं तो अगर मुलारिटी एक्स है तो मोल्स कितने हो जाएंगे 50 एक्स तो conjugate base के मोल्स हो गए 50 एक्स और जो acid है वो 15 2.2 सब कुछ दे रखा है सवाल में X unknown है X all को लिए 0.02 निकलाएगा फटाक्स और यह buffer है क्यों buffer है because this is weak acid and its conjugate base no doubt this is a buffer solution सीधे डबबा चीख चीख के कह रहा है कि भई या मैं buffer solution हूँ buffer का formula याद है तो buffer का formula लगा दो answer बाहर चलिए और आगे बात करते हैं यह लीजें कितना बढ़े है सवाल 1 molar benzoic acid है 1 molar benzoic iron है सर एक benzoic acid है weak acid और एक sodium benzoic conjugate base दे देगा सर यह फिर से वही buffer solution है स्याब सेम सवाल है सर वो कह रहा है total 93 ml अगर आप बनाना चाहते हैं तो किसका कितना कितना volume लेंगे अरे यार कितना असान सवाल है benzoic acid को मालो vml है तो sodium benzoic कितना हो जाएगा c6 h5 cona वो कितना हो जाएगा वो 93 minus vml हो जाएगा हाँ बिल्कु सही है अब बताइए क्या करना है क्या यह buffer है हाँ buffer है because weak acid conjugate base के साथ present buffer हो गया सर buffer का formula लगा लगा लेते हैं बस हो गया सौल pH की value कित conjugate base कितना है सर conjugate base है 1 into concentrate volume molarity into volume कितना हो गया 93 minus v into 1 divided by नीचे acid कितना है सर acid 1 है into v that is 1 into v इसमें क्या unknown है सर इसमें v unknown है solve कैसे करेंगे 4.5 में से 4.2 minus किया तो 0.3 आ गया 0.3 is equal to log 93 minus v upon v सर 0.3 किसका लोग होता है सर 0.32 का लोग होता है इसका मतलब यह 2 होना चाहिए इसका मतलब सर यह 2 होना चाहिए if it is 2 अब यह सब देखो calculation तुम्हें अपने आप आना चाहिए so ultimately 93 minus v upon v is equal to 2 clear है इससे v की value solve हो सकती है और v की value solve करते ही आपको बाकिस सब लोगों है अगा है इस तरह से आप इसके सारे सवाल बफर के जो भी सवाल पूछे गार और भी सवाल देख सकते हैं आप बात कर सकते हैं next point पर आते है next point है मेरी buffer capacity अब दो को मैं चाहरा हूं कि कम से कम buffer capacity का formula जयात कर लिए आजा buffer capacity का information आ जाए हमारे पास buffer capacity का मतलब है कि किसी भी buffer solution में आप कितना strong acid या strong base डाल रहे हैं यानि एक लीटर buffer solution में जितना भी strong acid या strong base डाला जा रहा है to change the pH by one unit is buffer capacity समझो बढ़ा important है हो सकता है हम से immense level पर सिर्ट definition पर सवाल पूछ लिया जाए यानि definition पर सवाल क्या पूछ रहा है it is defined as the number of moles of strong acid or strong base added in one liter buffer solution to change the pH by one unit यानि किसी भी buffer solution की अगर आप pH change करना चाह रहे हैं तो आप उसके अंदर acid या base डालते हैं तो एक लीटर buffer solution की pH अगर वन unit से change करना चाहते हैं आप तो जितना भी acid या base डालेंगे that amount is known as buffer capacity समझ में आया यानि किसी भी buffer solution को लेके आते हैं वन लीटर एक buffer solution ले लिया उसके उपर एच प्लस डालेंगे तो buffer capacity is equal to 2.303 AB upon A plus B where A is what? A is हमारा acid and what is B? B moles हमारे salt के यानि salt अगर B है और acid अगर A mole है तो उस buffer solution की जो buffer capacity होगी वो 2.303 AB upon A plus B से निकाली जाएगी और मेरे खिया से तुम सब math के student हो इस बात को समझते हो maximum capacity कब निकल के आएगी? maximum capacity तब निकल के आएगी जब ये term maximum हो AB upon A plus B should be maximum और मुझे लगता है सब लोग इस बात को जानते हैं ये कब होता है? जब A और B बराबर होता है यानि AB upon A plus B की value maximum तब आएगी जब A और B आपस में बराबर होंगे यानि वो बफर जिसमें conjugate part और weak acid या weak base का part जब वो दोनों बराबर होते हैं तो वो बफर अपनी maximum capacity शो करता है यानि लोग के अंदर जो term आ रहे हैं वो दोनों बराबर होने चाहिए conjugate base upon acid बराबर conjugate acid upon base बराबर ऐसे में वो बफर अपनी maximum capacity शो करता है यानि maximum capacity buffer शो करने के लिए A और B आपस में बराबर होने चाहिए या फिर buffer capacity की definition क्या कहती है buffer capacity कहती है किसी भी buffer solution की pH को अगर आप one unit से change करना चाहते है on addition of acid और base तो जितना भी acid base आप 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 कर रहा है that is buffer capacity तो जो amount आपने डाला उसे buffer capacity कहेंगे और उसको निकालने के लिए 2.303 upon into a b upon a plus b का सहारा लिया जाएगा और maximum buffer capacity तब आती है यानि वो buffer maximum resistance तब create करता है जब A और B की value बराबर होती तो अगर conjugate part और जो weak acid या weak base वाला part है अगर वो बराबर है तो maximum capacity का buffer तयार होने लागए तेर क्यासे example ले लेते हैं ये लिजाब एक्जामपल बढ़ा सीधा सा example ले लेते हैं क्या कह रहा है ये ये कहना चाहरा है बताइए मेरे पाद दो buffer है पहले बात बताएए buffer है कि नहीं मैंने कहा ये low यार ये acetic acid है ये sodium acetate यानि acetate आयन है Sir buffer इन में से अच्छा बाफर कौन सा है हमने का रहे यह तो दोनों ही maximum capacity शो कर रहा है यह देखिए उपर वाले की maximum capacity उपर वाले की buffer capacity निकालने के लिए 2.303 into AB that is 0.1.1 upon 0.1 plus 0.1 का सहरा ले लेंगे और नीचे वाले की buffer capacity निकालनी है तो 2.303 into 0.2 into 0.2 upon 0.2 plus 0.2 का सहरा ले लेंगे साफ समझ में आता है बफर B is better buffer than A because the buffer capacity of B is greater than the buffer capacity of A. clear? अब बिल्कुल यह advance level के लिए भी यह theory sufficient है सिर्फ questions की practice और करनी होगी otherwise कुछ भी extra करने की ज़रूत नहीं पड़ेगी अब नेक्स पॉइंट पर आते हैं नेक्स पॉइंट क्या आएगा नेक्स पॉइंट आएगा हमारा solubility का अब यह important है इस पर भी बात कर लेते हैं फटा फट यह क्या कहता है तर solubility salt की solubility यह main last portion आता है लब इसके बाद छोटा सा एक दो portion और है यह main portion है जिस पर सवाल बहुत जादा बनते हैं तो हम इस बात को भी समझने की कोशिश करते हैं कि solubility salt की solubility का क्या मतलब फुरी साकर लगाते हैं salt को जब आप घोलते हैं वाली जम पानी की बात कर रहे हैं तो salt particular temperature पर जितना भी घुलता है वो घुल जाता है तो एक लीटर saturated solution में जितना भी salt dissolve कर गया वो उस salt की solubility बोली कर तो यानि अगर मैं definition की बात करूँ तो साफ definition है at a constant temperature the maximum number of moles of solute जिसे आप salt कह रहे है जो आपने dissolve किया है वन लीटर solution के अंदर यानि अब आपका solution saturate कर गया है जितना घुलता जा रहा है घुलता जा रहा है जब वो saturate कर जाएगा एक लीटर का solution तो जितना भी salt घुल चुका है उस particular temperature पर वो salt की solubility बोलीजे बताओ ये समझ में आई बात यानि salt की solubility का मतलब है आपको जितना घुलना है आप घुल दीजे एक liter solution के अंदर जितना भी वो घुलेगा finally that will be the solubility ठीक है यानि कहने का मतलब यह हुआ माल लीजे आपके पास ये बरतन है और इस बरतन में आपने एक लीटर पानी ले लिया अब आप इसके अंदर एक salt को घुल रहा है मालीजे ये salt आपने रख दिया ऐसी समझाने के लिए बोल रहा हूँ मालीजे एजी झालीजी तो थोड़ी देर बाद क्या होगा कि जितना भी इसको घुलना है वो घुल जाए इपितना भी घुलना है जो नहीं घुला ऑख गया गया और पेलिली तक मैं है AG CL solid is in equilibrium with AG plus aqueous plus CL minus aqueous कि हमारा equilibrium यानि कहने का मतलब यह हुआ कि सर यह जो हमारा equilibrium है इसे हम solubility का equilibrium बोलेंगे यानि जब कभी भी किसी salt को आप dissolve करेंगे तो particular temperature पर salt घुलता जाएगा तो जितना भी वो एक लीटर solution के अंदर particular temperature पर dissolve कर चुका that will be the solubility of the salt अब main बात आती है कि solubility calculate कैसे की जाएगी तो इसके calculation में बना आसान सा information है सर अगर आपको solubility calculate करनी है माल लिए इस AG CL की solubility आपको निकालनी है तो आप क्या बोलेंगे let the solubility of this salt is s माल लेते हैं ऐसे solubility तो अगर इसकी solubility बनेंगे और clbs बनेंगे और साब समझ में आता है इस equilibrium का जो equilibrium constant होगा ksp वो एजी प्लस की concentration इंटू cl- की concentration के बराबर होगा जो कि s into s होगा so s will be root ksp यानि मैं यह बताना चाहरा हूं कि जब कभी भी जितना जब कभी भी किसी salt को आप solution किसी भी suppose पानी के अंदर dissolve कर रहे हैं तो जब कभी आप salt को पानी के अंदर dissolve करेंगे तो वो घुलने लगे गुलने लगेगा तो घुलने के बाद जितना घुलना होगा घुल जाएगा तो जितना भी घुल गया that is the solubility तो अगर मैं माल लूँ कि इसकी solubility s है तो इसका मला एस घुल गया इसका मला एस टूड़ गया अगर एस टूड़ गया तो s into s which is ksp so s will be root ks जानि एक particular category जो पहली category है वो सवाल पूछे जाने की वो क्या है कि अगर मैं आपको salt का ksp value दे दूँ तो आप उसकी solubility कैसे निकालते है यह पहली category तो जैसे मैं और example लेता हूँ माल लीजे वो हमसे कहता है कि यह salt है मेरे पास कोई भी एक salt लेलते हैं a b2 आप बताए इस salt की solubility और ksp value को कैसे link करेंगे तो करके देखते हैं sir ksp का मतलब solubility product तो यह जितना भी घुलना होगा घुल जाएगा ठीक है माल लीजे इसकी solubility ऐसा है तो इसकालब यह s घुल गया s घुल गया तो यह sir s टूट जाएगा तो जो equilibrium बनेगा वो क्या बनेगा a plus 2b यानि sir यह equilibrium अब अगर आपने इसकी solubility s बोली तो यह s घुला अगर यह s घुला तो यह s टूट गया s टूट गया तो a कितने बनेंगे s और b कितने बनेंगे 2s समझो यानि यह s बनेगा यह 2s बनेगा अगर इसकी solubility s मानी अब बताएगे ksp का expression क्या होगा ksp का expression होगा concentration of a into concentration of b का square a कितना है s और b कितना है 2s का square so this will be 4s cube so what is s? s is equal to ksp divided by 4 का cube यानि यह पहली category है जो salt के ksp और उसके solubility को link कर रही है जिस पर कम से कम दस बार तुमारे j mains पर सवाल बन चुका है दस बार यह सवाल पूछ कुका है समझो मैं example लेता हूँ तुम्हें समझ में आए दस बार यह सवाल बन चुका यह देखे आपको example दिखाता हूँ मैं आपको दिखाई देगा यह example दस बार यह सवाल पूछ चुका यह लीजे यह सवाल ले लेते हैं पहले यह सवाल दे लेते हैं देखे क्या कह रहा है अब let the solubility of an aqueous solution of mg oh hole twice be x then its ksp value will be यानि solubility दे रखी है ksp निकाल यह सवाल आगया तो चलिए हमने सवाल शुरू कर दिया mg oh hole twice ले रखा है तो चलिए mg oh hole twice का solubility का equilibrium लिख लेते हैं तो solubility का equilibrium क्या बनेगा mg two plus aqueous यह घुला हुआ salt हो गया 2oh minus aqueous ठीक है अब वो क्या कह रहा है कि solubility is x अगर इसकी solubility x है तो ksp क्या होगा अरे सर इसकी solubility x है क्या मतलब है x अगर solubility है तो x घुल गया घुल गया तो टूट गया तो mg कितने बनेंगे x बनेंगे oh कितने बनेंगे 2x बनेंगे अब बताइए ksp का expression क्या होगा ksp का expression होगा mg two plus की concentration into oh minus का square बताइए ज़रा mg two plus की concentration और oh minus का square कैसे करेंगे mg two plus कितना है x oh कितना है 2x का square so it will be 4x cube so what is ksp ksp is 4x cube कितना simple सवाल हो गया लाइन से पूचे गए चलिए और सवाल दिखाता हूं आपको यह देखिया यह सवाल लीजे क्या कहना चाह रहा है हमारे पास जिर्कोनियम फॉसफेट अरे सर लगरा डरा दिया एकदम 2019 का सवाल है सर हर साल का ड्रामा है सर इसको देख के बच्चे घबराएंगे कुछ नहीं सर कुछ करना ही नहीं सर सॉल्टी तो है ना सॉल्ट ले लेते हैं सर यह लीजा आप क्या होगा सर सॉल्टी का इकलिब्रियम बनाते हैं कैसे बनेगा सर यह बनेगा सर यह बनेगा जेडार प्लस फॉर प्लस थी पी ओ फॉर थी माइनस तर यह हमारा एक्क्वेशन बन गया कि यह बन गया हमारी क्वेशन ठीक है सही बना रहे है कि हमारी क्वेशन है जिसमें जेडार बन रहा है जेडार तीन बन रहे है अब इसकी कॉंसेंट्रेशन अब इकलिब्रियम बना लेते हैं यह हमारा बन रहा है जेडार कि दिर्कोनियम चार्ज कितना रहे है स्का प्लस 4 और साथ ही साथ हमारा बन रहा है। टीयो फोर फ्री माइनस ठीक है ये अचित कर जहां تक सवा लेक्ळ लेक्षेश्न बन रही है ये स्कुरिंट स्वूरी मड़ीहिए S है, तो आप क्या बता सकते है, S और KSP का क्या relation है? बिल्कुल, सर अगर आपकी solubility S, S का बला, आप S घूलेंगे? हाँ, S घूलेंगे तो S तूटेंगे? हाँ, S तूटेंगे तो zirconium का आइन कितने बनेंगे? 3S बनेंगे, और ये कितने बनेंगे? 4S, बताओ समझे? तो अगर सर ये 3S और ये 4S हैं, तो KSP का सीधे-सीधे expression बन रहा है, KSP is equal to zirconium raised to power 3, into phosphate की concentration raised to power 4, ये लीजे, zirconium कितना है? 3S, 3S की power 3, 4S की power 4, तो this will be equal to कितना आ जाएगा? solve करके देखिए, this is 6, 9, 1, 2, S की power कितना? 4 और 3, 60. सर, ये है KSP का relation, solubility के साथ, तो option कौन सा सही लग रहा है? सर, भी option सही. बिल्कुल आसान है, कहीं कोई जंजट नहीं है, सर, बिल्कुल आसान है, आसान ही से किया जा सकता है, कहीं कोई लफ़डा नहीं. यानि कहने का मतलब यह हुआ, सर, एक कैटेगरी जरूर ऐसी लग रही है मुझे, जो सवाल बना रही है, जो KSP को solubility के साथ लिंक कर रही है. तो आप कोई भी सवाल ले लिए, आप जनरल बना लिजे सवाल, सर, ये वाला जनरल सवाल बना लेते हैं, M, X, N, Y, सर, इस इस दा सॉल्ट, अब आप बताईए, इस सॉल्ट की solubility को KSP के साथ कैसे लिंक करेंगे, ले, लोग अभी कर लेते हैं, सर, इसको तोड़ते हैं, जब ये घुलेगा, तो X तो बनेंगे M के, और Y बनेंगे N के, ये दोनों एक्वस, जो घुल गए वो टूट गए साथ, अब अगर आप ये कहते हैं कि इसकी solubility X है, या S है, तो फिर ये S तूटेगा, S घुलेगा, S घुलेगा, तो S तूटेगा, S तूटेगा, तो ये कितना बनेगा XS, और ये कितना बनेगा YS, जब भी कभी solubility का सवाल आता है, तो सबसे पहला statement यही होना चाहिए, कि माल लो solubility S है, उसके बाद क्या बोलेंगे, अगर S solubility है, इसका मतलब S घुल गया, उसके बाद क्या बोलेंगे, S घुल गया, यानि S तूट गया, और जब तूट गया, तो कितने ये बने, और कितने ये बने, वो आपको दिखाई देना चाहिए, अगर यहाँ X लिखा है, तो यह XS बनेगा, और यहाँ Y लिखा है, तो यहाँ YS बनेगा, इसका बलब यह हुआ, अब आप KSP का फिर से expression लिखिए, KSP is equal to M की power X into N की power Y, M कितना है, XS की power X, YS की power Y, थोड़ा और तमीज से लिखते हैं, X की power X, Y की power Y, YS की power X plus Y, and this is my KSP, यानि KSP और solubility का एक general relation जो है, वो यह बन सकता, समझे बात? यानि एक category जिस पर बहुत सारे सवाल बनते हैं, वो यह यह, बिलकुँ सीधी category है, सर, KSP और solubility को आपस में link करिए, बस बात खतम करिए, तो KSP और solubility को link करना है, खट से salt लिखिए, salt किस तरह से टूट राए वो देखिए, और टूटने के बात solubility को आपस में link करिए, हमारा काम चल जाएंगा, बस खतम? हाँ, राकेश, फॉर्मुला हर मारा अलग बनेगा, that depends on the stoichiometry of the salt, इसलिए मैं कहारो, तुम यान मत करो, तुम सिर्फ salt से फॉर्मुला बनता कैसे है, केश, पी का और solubility का, वो सीख लो बात, समझे हो ना, बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं, यह देखिए, यह भी सवाल का पूछा गया है, यह 2019 का लाइन से एकदम, ए, बहुत सारे सवाल एकदम, यह देखिए, क्या कह रहा है, दा solubility of calcium hydroxide बताईए, अरे यार, और दे क्या रखा है, solubility product दे रखा, यानि KSP दे रखा है, और solubility निकालना है, बताओ, क्या मैं सही लिख रहा हूँ, KSP जो बनेगा, वो बनेगा, सबसे पहले तरीके से लिखते हैं, सबसे पहले क्या होना चाहिए, सबसे पहले होना चाहिए हमारा calcium hydroxide की equation, यानि calcium hydroxide का dissociation होगा, यह घुलेगा, तो calcium के 2 plus के आइन बनेगे, plus 2 OH- आइन बनेगा, चलिए ठीक है यह, अच्छा, अब क्या निकालना है, let the solubility be S, तो this will be S, and this will be 2S, अब बताईए क्या करें, अब sir, KSP का expression लिख दीजे, KSP का expression होगा, calcium आइन की concentration, into OH- की concentration का square, calcium कितना है, sir, calcium S है, OH कितना है, 2S का square, so this will be 4S cube, and this is given as KSP, जो हमें कितना दे रखा है, 5.5 into 10 raise per minus 6, अब तुम खुद बताओ, क्या इस से solubility calculate नहीं कर सकते, बिल्कुल कर सकते हैं, सब पचासियों बार सवाल आ चुका है, पचासियों बार सवाल, यानि मैं first category discuss कर रहा हूँ, और first category यह कहती है, कि जब भी किसी salt की solubility calculate करनी हो, तो salt की solubility calculate करने के लिए, सबसे पहले solubility का equilibrium बनाओ, और equilibrium बनाते ही पहली line बोलो, क्या, let the solubility be, कैसे ही आपने इसको S बोला, सारी दुनिया समझ गई, S घुला है, S घुला है तो टूटा है, तो कितने कैटाइन के मोल्स बने, और कितने अनाइन के मोल्स बने, वो निकालो, सेम सवाल है सर, इस बार salt हमें कौन सा दे रखा है, सर यह दे रखा, सर, MX4 के लिए बना लेंगे, करना क्या है सर, MX4 के लिए करवा लीजिए, अरे भाई, ये लीजिए सर, M बनेगा, और 4X बनेंगे, let the solubility be S, तो ये S, ये 4S expression क्या बना, सर, KSP is equal to M की concentration into X की पावर 4, M कितना है, S, X कितना है, 4S की पावर 4, सर, लीजिए, solve कर लीजिए, कितना जाएगा ये, 4, 4, 4, 4, कितना होता है, 64 into 4, 256 कुछ हो गया न, 256 हाँ, 256, ये 256S की पावर 4, आप देख लिए कौन सा आंसा सही बना रहा है, ये पावर में कहीं 4 आ जाएगा, एक बाद चेक कर लो, अब 4 नहीं 5 आ जाएगा, पावर 5, ये पावर में 5 आ जाएगा, बस इस से आंसर बन जाएगा, यानि कि अगर आपको S की वैलू चाहिए, तो S की वैलू आ जाएगी, KSP upon 256, यानि KSP upon 256 is D option, बिल्कु सही, नहीं ए नहीं आ रहा है, ए नहीं आ रहा है, ए नहीं आ रहा है, ए गरबढ़ है, अब ये D आ रहा है, खेर है, तो ये वाला portion बिल्कुल easy हो गया, second portion बराते हैं, second portion क्या है, second portion जो निकल के आती है, वो है बहुत important, जिस पर एक बार JEE की mains level पर सवाल बनाया जा चुका है, हाला कि फिर वहीं बोलूँगा, मैं, उमीद कम थी, लेकिन फिर भी उन्होंने सवाल बनाया, and that is selective precipitation, बहुत अच्छा सवाल, बहुत अच्छा सवाल बनाया, selective precipitation के बारे में, थोड़ा सा discussion हमें करना चाहिए, चले, बस थोड़ा सा हिम्मत रखनी भई, क्योंकि अब ये जो portion करना है, ये last के portions है, बट ये important है, मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता, देखो, इतनी देर से तुम भी कर रहे हो, मैं भी कर रहा हूँ, एनर्जी मेरी भी कुछ कम हुई होगी, तुमारी भी एनर्जी कम हो गई होगी, तो थोड़ा सा, मैं कई बार बोल चुका हूँ बच्चों को, कि ये two-way communication जो होता है, जिसमें teacher भी बच्चों को देखकर energy लेता है, और बच्चे teacher को देखकर energy लेते हैं, तो इसलिए थोड़ा सा हिम्मत और दिखाते हैं, और इसको खतम करने कोशिश करते हैं, क्योंकि अब इसको last में जल्बाजी में खतम मत करवाओ, बैचा रहा हूँ, सारे important portion हमने discuss किये, तो इस important portion को भी हम एक बार discuss कर लें, जल्बाजी में खतम नहीं करेंगा, तो सब लोग एक बार लिख के बताएं, जोश है कि नहीं, आप कर सकते हैं अभी और आगे अच्छी तरह से, तब लोग जल्दी से बताओ कि कैसे करना है, सब लोग हिम्मत दिखा रहे हैं अभी, शाबाज, बहुत एनर्जी, बहुत बढ़या, सही है, सही है, सही है, थोड़ा सा और हिम्मत करते हैं, इसको समझ के देखते हैं न, तो selective precipitation पर, advanced level पर तो एक दो सवाल पहले आये हैं, में इस level पर भी नोंने सवाल दिया है, तो मैं selective precipitation के बारे में थोड़ा सा discussion करना चाह रहा हूँ, कि जो selective precipitation है, ये selective precipitation का मतलब क्या, तो देखो, बहुत clear है कि एक से ज़ादा आयन के precipitation के संभावनाव में से, किसी एक particular आयन का precipitation अगर होने लगे, तो उसे आप selective precipitation का नाम देते हैं, कमचो, यानि क्या इसका मतलब है मैं बताता हूँ, इसका मतलब ये है, कि माल लीजिये मैं आपसे कहूँ, वह ये एक बरतन है, ये एक बरतन ले लेते हैं, इस बरतन में CL- पड़ा हुआ है और BR- पड़ा हुआ है, माल लीजिये CL- की concentration 0.1 molar है, और BR- की concentration भी 0.1 molar, अब मुस्से ही कहा जा रहा है, कि अगर मैं उपर से AG- प्लस डालता हूँ, तो ये बताईए, पहले AG-CL का PPT बनेगा, या AG-BR का PPT बनेगा, अब सवाल ही उठता है, सर्थ PPT का मतलब क्या है, ये PPT बन क्यों रहा है, तो बड़ा clear है, ज़रा समझना, अगर मैं एक पानी के अंदर salt को घूलना शुरू करूँ, ठीक तो क्या होगा, सर्थ salt अंदर जाएगा, और फिर अंदर जाके घूल के तूट जाएगा, अब सर्थ क्या और घूलेगा या या नहीं, कौन डिसाइड करेगा, ये डिसाइड करेगा, वही आइनिक प्रोड़क्ट, तो मैं याद होगा, हम लोगों ने reaction quotient के बारे में बात की थी, यानि अगर माल लीजे मैं किसी भी salt के बारे में बात करूँ, माल लीजे मैं एक, AG, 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 अब आप ये बताइए, क्या मैं ये किसी भी इस्टेंट पर नहीं लिख सकता, जिसको आप आइनिक प्रोड़क्ट कहते हैं, आइनिक प्रोड़क्ट जिसको आप बोल रहे हैं, इस इस कंसेंट्रेशन ऑफ एजी प्लस, आप इसको घोलते जाएंगे, इनका आइनिक प्रोड़क्ट बढ़ता जाएगा, यानि AG और CL का अमाउंट बढ़ता जाएगा, बढ़ते बढ़ते बढ़ते, जब ये अमाउंट KSP के बराबर हो जाएगा, तो तुम्हें याद है, इकलिबरियम सेट हो जाएगा, वही रियाक्शन कोशन की कानी, यानि कहने का मतलब यह हुआ, जिस टाइम पर आइनिक प्रोड़क्ट जो होता है, जिसको रियाक्शन कोशन कह रहे हैं, अगर वो KSP से कम है, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब है, सर अभी आइनिक प्रोड़क्ट कम है, तो और घोलना पड़ेगा, यानि सॉल्ट डिसॉल्यूशन शो करेगा, डिसॉल्यूशन सॉल्ट का होता रहेगा, चलिए ठीक है, लेकि सर ऐसा भी हो सकता है, कि कभी ऐसा हो जाए, कि आइनिक प्रोड़क्ट बढ़ते बढ़ते बढ़ते, आप उसको घोलते जा रहे हैं, ये वैल्यू बढ़ती जा रही है, ये बढ़ती जा रही है, ऐसा भी हो सकता है, सर आइनिक प्रोड़क्ट के बढ़ाबर हो जाए, और जिस टाइम पर आइनिक प्रोड़क के बराबर होगा, सर, saturation आ जाएगा, अब salt का further dissolution नहीं हो पाएगा, लेकिन सर, ऐसा भी तो possible है, कि किसी case में, अगर आइनिक प्रोड़क की value, के एसपी से exceed कर जाए, तो अगर आइनिक प्रोड़क के एसपी से exceed कर गया, तो सर, reaction को backward ज precipitation तब होगा, जब cations and ions की concentration का जो multiplication है, जिसको आप आइनिक प्रोड़क केते हैं, वो KSP को exceed कर जाए, तब precipitation स्टार्ट होता है, यह वाली बात समझ में आ रही, यानि salt कब तक घुलता जाएगा, salt तब तक घुलता जाएगा, जब तक आइनिक प्रोड़क के एसपी से कम, और घुलिये, और घुलिये, और घुलिये, जैसे ही आइनिक प्रोड़क के बराबर आएगा, salt का घुलना बंद हो जाएगा, अगर गलती सा आइनिक प्रोड़क की वैल्यू किसी वजह से, आइनिक प्रोड़क की वैल्यू अगर के एसपी से बढ़ गई, तो salt का यह equilibrium, जो reverse direction में भागेगा, और तब पत्थर बनना शुरू हो जाएगा, और इस पत्थर के बनने को क्या कहते हैं, सर इस पत्थर के बनने को precipitation का नाम दे दिया जाता है, जानि कहने का मतलब यह हुआ, सर कब precipitation selectively किसका होगा, यह कैसे decide करेंगे, यह important, अब हम थोड़ी से अकल लगात हैं कि ionic product जल्दी KSP को पकड़ ले, तभी तो precipitation start होगा, क्योंकि ionic product के SP से बढ़ेगा, तभी precipitation होगा, तो जिन लोग का KSP कम है, उनका ionic product जल्दी KSP को पकड़ लेगा, और precipitation start हो जाएगा, लेकिन actually यह कोई rule नहीं, इसलिए मेरे इसाब से एक general तरीका selective precipitation का क्या होना चाहि और मज़े की बात क्या है, मेंस level पर फिर एक बड़ा खुरसूरा सवाल बनाया गया, जैसे मैं एक example लेता हूँ, माल लीजे मुझसे कहा जा रहा है, कि एक बरतन है, जिस बरतन के अंदर जो है, आपने यह पहला case ले लेता हूँ, case 1, क्या है पहला case, यह बरतन है, और इस बनायेगा, यह एग बनायेगा, तो selectively precipitate कौन बनायेगा, यह कैसे decide करेंगे, हमें सवाल में दोनों लोगों के KSP गिवन होंगे, AGCL का भी गिवन है, माल लीजे 10 देस पर माइनस 10, और KSP माल लीजे हमें AGBR अगर बना, तो उसका भी KSP दे रखा है 10 देस पर माइनस 13, ठीक ह हुई थी, सर, किसका KSP कम है, सर, इसका कम है, तो precipitation किसका पहले होना चाहिए, AGBR, ठीक है, लेकि सर, यह तो अभी बात हुई है, हमारी की, जिसका KSP कम होता है, सर, वही पहले precipitate बनाये, यह कोई रूल नहीं होता, सर, अब थोड़ा जनरल तरीका बात करते हैं, तो मैं तुम के precipitation के लिए कम चाहिए, पहले वो PPD बना रहे है, समझा लिए, यानि कहने के मतलब यह हुआ, आप उओपर से AG पलस गिरा रहा है, तो AGC L के precipitation के लिए AG Mas कितना चाहिए? वो निकालिए, AGBR के प्रेसिपूटेशन के लिए AG benefit deeper का पर निकालिए, जिस जगा पर AG plus कम चाहिए ह होगा वाई पीपटी पहले बनाते हैं समझों पता हो समझे यह बताता हूं आप बताइए जरह एजी प्लस की रिक्वार्मेंट पॉर दा प्रेसिपिटेशन ऑफ एजी एजी सील कितनी होनी चाहिए बताइए जरह सर यह होनी चाहिए के एसपी ऑफ एजी ज़िवाईड़ बाई कंसेंट्रेशन और कुंकि इन दोनों का मुल्टिप्लिकेशन वह के बदाबर होगा तो चाहिए जाएगा इससे बढ़ा हुआ तो प्रेसिपिटेशन स्टाट हो जाएगा यानि यह कंसेंट्रेशन है जिससे जादा अगर आपने एक प्लस दाला तो प precipitation start हो जाएगा, यानि अगर आप AgCl का precipitation लाना चाहते हैं, तो AgCl का precipitation लाने के लिए आपको 10 देस पर माइनस 9 molar Ag Plus दालना पढ़ा है, उससे ज़्यादा Ag Plus दालना पढ़ा है, ठीक, अच्छा, यही काम अगर आप AgBr की करते हैं, तो क्या होगा, अगर आप Ag Plus AgBr की precipitation चाहते हैं, तो क्या होगा, सर उसके लिए आपको KSP of AgBr divided by Br minus की concentration लेनी पढ़ेगी, और वो कितना है, 10 raised by minus 13 divided by 0.1 and that is 10 raised by minus 12 molar, इसका मतलब यह हुआ सर एक दम साफ समझ में आता है, for the precipitation of AgCl, you require 10 raised by minus 9 molar Ag plus, and for the precipitation of AgBr, you require 10 raised by minus 12 molar of Ag plus, सर कहा जादा चाहिए और कहां कम चाहिए, सर यहां कम चाहिए, इसका मतलब सर यह पहले precipitate बना देगा, वो बात में precipitate बनाएगा, यानि सही आंसर क्या होना चाहिए, सही आंसर है, AgBr precipitates first, तो सर कहां गलत लिखा है, सही तो सीधा है, अभी सीधा है, लेकिन सवाल बदल सकता था, और सवाल तुम से गलत भी हो सकता था, अगर तुम सिर्फ यह याद करके गए, कि जिसका KSP कम होता है, पहले वो PPD बनाता है, बिल्कुल गलत बात है, सही आंसर यह है, जिसके precipitation के लिए, उपर से गिरने वाले आएन की concentration कम चाहिए, पहले वो PPD बनाता है, मैं दूसरा example लेता हूँ, देखो, अभी confuse करने के लिए, दूसरा example क्या है, यह लीजे, केस 2, केस 2 क्या है, सर यह देखिए, फिर से वही दोनों लोग, 0.1 molar CL and 10 रेस पार माइनस 5 molar BR, अब बताइए सर किसका PPT पहले बनेगा, KSP दे रखें, AGCL का KSP 10 रेस पार माइनस 10 और KSP of AGBR, वो दे रखें 10 रेस पार माइनस 13, किसका KSP कम है, सर इसका कम है, तो पहले यह दो बनाएगा, अभी दो हुआ, ना ना, तरीका वो नहीं है, तरीका क्या है, for the precipitation of AGCL, how much AG plus is required, for the precipitation of AGCL, the AG plus requirement is what, AG plus requirement is 10 रेस पार माइनस 10, divided by 0.1, and that is 10 रेस पार माइनस 9, for the precipitation of AGBR, the requirement of AG plus is what, this is for AGCL, और AGBR के लिए कितना चाहिए, AGBR के लिए 10 रेस पार माइनस 13, divided by 10 रेस पार माइनस 5, and this is 10 रेस पार माइनस 8, अब बताईए ज़रा, किसके लिए AG plus कम चाहिए, तर इसके लिए AG plus कम चाहिए, KSP किसका कम है, सर, नीचे वाले का, फिर भी precipitation किसका पहले होगा, AGCL का, यानि इस सवाल का अंसर क्या आएगा, AGCL precipitate first, AGCL precipitates first, इस बार KSP किसका कम था, अगर आप उपर से किसी आदमी को गिरा रहे हैं, तो नीचे तमाम लोगों के precipitation की संभावनाव में से, उस आदमी का precipitation या उस salt का precipitation पहले होता है, जिसके लिए उपर से गिरने वाले आएन की concentration minimum चाहिए होती, यानि अगर आप उपर से AG+, गिरा रहे हैं, और नीचे CL और BR पढ़े हैं, तो जिस salt के precipitation के लिए उपर से गिरने वाला AG+, कम चाहिए होगा, पहले वो PPT बनाएगा, इसके लावा इसमें कोई दूसरी बात नहीं करेंगे, यानि यह बिल्कुल गलत statement है, यानि कहने का मतलब यह हुआ, कि जब कभी भी salt का precipitation आप करेंगे, तो salt के precipitation में उस salt के precipitation के chances बढ़ जाते हैं, जिस salt के precipitation को करते हैं, उपर से जो आप आएन गिरा रहे हैं, उस आएन की concentration minimum जहां पर भी required होगी, तो मैं करूँगा क्या, जब भी कभी इस तरह का सवाल आएगा, मैं उपर से गिरने वाले AG+, की concentration चेकल लूँगा, और उससे case बीचेकल लूँगा, खतम हो गया, क्लियर यह वाली बात, सबको यह बात समझ में आई, क्लियर है, जैसे और example लेते हैं, यह देखिया आप सवाल, कितना बढ़ा सवाल यह पूछा गया था, वो पूछ क्या चाहर रहा है, वो कह रहा है कि, अब आप से पूछा जा रहा है, पहले कौन PPD बनाएगा, और KSP वैलिउस दे रखें, यह भी दे रखा है, और यह भी KSP दे रखा है, दोनों की KSP दे रखें, कैसे करेंगे, सर, मैंने कुछ याद ही नहीं किया, मैं तो सिर्फ एक बात बात बाता हूँ, उपर से जो आप AGNO3 गिरा रहे हैं, पहले उसके समझ में आ रही है, पहले उसका बनेगा, जिसके प्रेसिपिटेशन के लिए, जो रिक्वाइड एजी प्लस है, वो कम, दोनों लोगों के लिए AGPLUS की रिकॉर्मेंट चेक कर लिजा, अभी पता कर जाएगा, तो चलिए एक बार करते है, AGCL के प्रेसिप्टेशन के लिए कितना AGPLUS चाहिए, जल्दी से बताओ, AGCL के प्रेसिप्टेशन के लिए कितना AGPLUS चाहिए, AGPLUS required for the precipitation of AGCL, यह तो बड़ा असान है के SP of AGCl कितना है 1.7 into 10 raise power minus 10 और CL minus की concentration कितनी है 0.1 so this will be 1.7 into 10 raise power minus 9 molar चलिए यानि इसका मतलब यह हुआ कि अगर आपको AGCl का precipitate बनाना है तो उपर से AG plus कितना गिराना पड़ेगा इतना ठीक है अच्छा अब अगर आपको AG2CRO4 का precipitate बनाना है तब कितना चाहिए वो बड़ा important है ज़र समा बढ़ा important है कैसे सर अब जो आपको AG plus बनाना होगा AG plus की requirement होगी AG2CRO4 के लिए तो बड़ा खूबसूरत है यह इसको अगर आप solve करते हैं तो यह साथ दिखाई दे रहा है और साथ दिख रहा है कि यह काफी कम है यह काफी जादा है यानि precipitation किसका पहले होगा सर ऊपर वाले का केसपी कम किसका था नीचे वाले का फिर किसका पहले हो रहा है उपर वाले का इसका मलब यह हुआ सर सिर्फ डिसाइट कौन करता है required AG plus और इन चारों options में से साथ दिखाई देता है कि AGCL will precipitate first the amount of AG plus needed to precipitate is low रात खता यानि AGCL का precipitation पहले होगा उसका KSP जादा है उसके बावजूद भी क्योंकि requirement यहाँ पर कम दिखाई देती समझ रहो अच्छा अब यह सर आपने अंडरूट लगा के क्यों किया यह भी बढ़ा सान है यह तो तुम सबको समाज में आना चाहिए यह लिखो AG2CRO4 का equilibrium बनाओ जरा कैसे बनेगा solubility का AG प्लस twice प्लस CRO4 2 negative बताओ जरा KSP कैसे लिखोगे सर KSP is equal to AG plus का square into CRO4 बताओ what is AG plus AG plus is KSP upon जरा समझ रहो concentration of CRO4 का under rule यह है AG plus यानि यह जो AG plus आपने निकाला required वो यहां से निकल के आया सर and this is much greater than the required AG plus for the precipitation of AGCL so AGCL precipitate first because it is not because the KSP बनाए KSP छोटा it is only because the concentration of AG plus required in case of precipitation of AGCL is less salt वही PPT बनाएगा पहले जिसके लिए उपर से गिरने वाले आयन की concentration कम चाहिए होगी इसलिए अगर दस तरह के salts के precipitation की संभावनाएं हो तो ऐसे में आप उस salt को ले लीजिए उस हर जगा पर उपर से गिरने वाले आयन की concentration निकालिए और जहां वो requirement सबसे कम लगे सबसे पहले उसका PPT बना दीजिए बात खाब समझो यह सब लोगों के यह बात समझ में आगे जड़ा लिखके बताओ जल्दी से बहुत इंपोर्टेंड अब तुम सोचो जही के level पर किस तरह का सवाल बनाए गया है जिसमें पूछा गया है कि precipitation किसका पहले होगा और वह को भी कन्फ्यूज करने के लिए एक सॉल्ट एजी सीएल है और एक सॉल्ट एजी टू सी आरो फोर जादा तर बच्चे समझी नहीं पाते कि के तरह कि एजी टू सी आरो फोर के केस में एजी प्लस की requirement कैसे निकाली आती है वह केसो पी के requirement यहां से निकलेगी और तब decide करेंगे जहां पर भी AG plus कम चाहिए होगा पहले वो PPD बनाएगा इसलिए KSP का कम होना शाबाज बहुत सारे बच्चे लिख रहे हैं उनके समझ में आ गया है KSP का कम होना सब कुछ decide नहीं करेगा deciding factor सिर्फ KSP नहीं होगा deciding factor सिर्फ एक ही होगा उपर से गिरने वाले iron की requirement जहां कम concentration जहां कम वहाँ precipitation पहले बनेगा शाबाज इस तरह का सवाल हम से पूछा जा सकता है किसी भी फॉर्म में आगे है ना तो समझो यह सवाल बनाया जा सकते हैं यह बड़ा आसान है अब अब एक केस और बना रहे हैं जिसमें हमसे पूछा जा रहा है जिस पर सवाल बनते हैं तो मैं उसको भी कराना चाह रहा हूं और इस पुछ एकाद केस बना रहे हैं जिसमें डिफरेंट सेलूशन के अंदर सॉलिबिलिटी इस काल्कुलेट करनी तो बड़ा इंपॉर्टेंट है बड़ा आसान है इसको थोड़ा सा समझने कोशिश करो कि अगर माल लीजिए मैं सॉल्ट ले ले लेता इस किसी असिप्लिटी बंदाने को रिणा सीरी कृषिश संहों तो य Beta की कि स्वा सथया हूं यह आई से तो जो humourले ले रहे हैं तो यो नहीं बाने अलही सौ आटए पानी बहुत ज़्यादग कुलतें और लेकिन लग लग बगभग इस strong acid is strong base को meet करते हैं तो उसका एक बड़ा common सा example माल लेते हैं जैसे मैंने शुरू में भी बोला था AG-CL एक ऐसा salt या AG-BR एक ऐसा salt हो गया यह वो salt है जो weak base से तो आए हैं AG-OH is weak base लेकिन इतना weak base नहीं होता मतलब मैं यह assume कर लेता हूँ AG-CL भी मेरा ठीक ठाक base है अच्छा base है और CL और BR तो मुझे पता यह strong acid से आ रहा है तो मैं उन salts को consider कर रहा हूँ जो sparingly soluble salts है जो कम घुलने वाले salts होते हैं ठीक है तो अब माल लिजे यह मेरा AG-CL है और मुझे इसकी solubility कुछ एकास solutions में calculate करनी है तो जैसे माल लिजे अगर मैं सबसे पहले calculate करूँ इस तरह के salts की solubility माल लिजे water के अंदर calculate करूँ पहला solution is water तो यह तो बहुत आसान है अभी आप बता चुके हैं अगर आप AG-CL को घोलेंगे तो अभी आपने बात की थी AG-CL को घोलेंगे तो sir AG-CL का equilibrium बन जाएगा AG-CL solid AG plus aqueous यह घुल गया और plus CL minus aqueous और अगर आपको solubility निकालनी है तो आप क्या बोलेंगे let the solubility be S तो अगर S तो S घुलेगा S घुलेगा S टूटेगा S S KSP S is equal to root KSP तो माल लेते मैं इसकी solubility को यह solubility इसकी S1 अगर यह S1 है तो यह भी S1 होगा यानि S1 into S1 is equal to KSP तो S1 is equal to root KSP मैं S1 इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि मैं compare करूँगा solubility के कहाँ जादा है कहाँ काम ठीक दूसरा solution क्या हो सकता है यही salt किसके अंदर घोलना है अब यह घोलना है acidic buffer में दूसरा है हमारा acidic buffer अब बताइए क्या होगा सर अगर आप acidic buffer के अंदर इस तरह के salt को घोलने की कोशिश करेंगे तो क्या होगा अरे बही आप यह बताइए acidic buffer क्या है सर acidic buffer हो है जो H plus देता इसकर आप जिसके अंदर H plus है तो ऐसे में सर जब आप AgCl को अंदर डालेंगे तो वो equilibrium बनाएगा कौन सा? Solubility का equilibrium बनाएगा AgCl solid Ag plus aqueous plus Tl minus aqueous यह equilibrium फिर है अब अगर यह equilibrium बन रहा है तो आप यह बताइए ज़रा सोचके कि इस case में अब इसकी solubility कैसे निकलेगी? सर, solubility S2 माल लेते हैं वड़ा क्या हो? सर, जैसे यह अंदर जाएगा तो Ag plus बनेगा सर, Ag plus H plus के साथ तो बात कर नहीं सकता बात समझे हो? दोनों positive charge Cl minus H plus के साथ बात कर सकता है सर, वो भी बात दी करेगा क्योंकि अगर बात करेगा तो HCl बनेगा और HCl फिर से टूड़ी आएगा strong acid होता है इसका मतब यह होगा सर, यह अंदर जाएगा कोई बात चीत नहीं होगी solubility S2 माल लेते है और इस बार S2 की value फिर से वही root के SPI आ जाती यानि acidic buffer के अंदर वही solubility है जो पानी के अंदर यही चीज़ अगर आप basic buffer ले लेते माल लीजे अगर मैं basic buffer ले लूँ तो क्या होगा सर अगर आप basic buffer ले लेंगे यह लीजे उसके अंदर OH माइनस होंगे यह basic buffer अब आप बताईए क्या possibility है कुछ भी नहीं है यार बड़ा सेम है सर जब आप इसके अंदर agcl डालेंगे तो फिर वही है agcl घुलेगा ag plus बनेगा और cl minus बनेगा लेकिन सर पानी में बातचीत नहीं होगी इस solution में बातचीत नहीं होगी ag plus OH के साथ बात नहीं करेगा क्योंकि अभी तुमने बोला ag OH strong base की category में आएगा तो अगर वो strong base की category में आएगा तो वो टूड़ी आएगा इसका मतलब यह हुआ इस बार भी solubility सेम होगी अगर मैं S3 ले लूँ तो S3 is equal to root के SPI जाएगा सर फिर से भई जानी कहने का मतलब क्या हुआ strong acid, strong base के जो salts होते हैं उनकी solubility पानी में और buffers में वो लगभग एक जैसी दिखाई देती है ठीक है यह आचा अब आते है important जिस पर numerical बनता वो है salt की solubility in presence of common iron जिस पर सवाल पूछे जा चुके है solubility solubility in presence of a common iron common iron के presence में solubility calculate करनी है चलिए calculate करके देखते हैं अब मैं फिर से एक solution लेके आता हूँ जो माल लेता हूँ 0.1 molar agno3 या ag plus का solution है और इसके अंदर agcl को गोलता हूँ चलिए अब बताए कैसे निकालें सर इस बार एक चीज़ समझ में आती है solubility कम हो जाएगी क्यों क्योंकि जैसे आप agcl को घोलेंगे तो ये घुलने लगेगा बिल्कु सही है घुलेगा तो क्या बनेगा ag plus बनेगा और cl minus बनेगा और जो बरतन में पहले से ag plus हैं वो क्या बोलेंगे वो कहेंगे चलो चलो वापिस चलो common iron effect समझो बात यानि मैं ये कहना चाहरा हूँ कि due to this common iron effect इस बार इस salt की solubility वो कम हो जाएगी जितनी भी हो जाएगी कितनी होगी ये तो बताओ माल लेते हैं solubility S4 हो जाएगी के लिए solubility हो गई S4 अगर इसकी solubility S4 है तो सर ये भी S4 बनेगा बिल्कुश सही है अब आप ये बताइए करतन में Ag plus कितने हैं पर एक तो वो है जो तुमारे खुलने से आएंगे एक वो है जो पहले से पढ़ा पढ़ा हुए यानि total Ag plus S4 plus 0.1 तो इस बार कैसे लिखेंगे Ksp is equal to Ag plus into Cl minus Ag plus कितने है S4 plus 0.1 into S4 बैमानी क्या करनी है सर बैमानी ये करनी है एक तो इनकी solubility वैसी भहुत कम sparingly solubility solved और common आएं की वज़े से और कम तो इसका अउनलब ये हुआ सर आप S4 और 0.1 में से S4 को neglect कर दीजिए 0.1 into S4 is equal to Ksp इससे S4 निकाल लीजिए Ksp upon 0.1 and this is 10 Ksp समझे यानि मैंने यहां पर वैमानी क्या की है मैंने वैमानी की है S4 is much more less than 0.1 क्यों कि सर solubility तो वैसे ही बहुत कम होती है और common आएं की वज़े से ये वैसे ही समझो सब लोग इसको समझने कोश्च करो यह बहुत important case है क्योंकि इस common आएं के presence पे solubility हमसे हर एक्जाम में पूछी जाएगी अभी मैं दिखाता है तुम्हारे एक्जाम में पूछी गई यानि जब कभी भी common आएं की solubility calculate करनी होगी तो common आएं की जो concentration है वो salt जो अंदर पड़ा हुआ solution है उसी में से ले ली जाएगी उस salt से आने वाले जो ag plus है उसको neglect कर दिया जाएगा यानि जो total ag plus है वो this plus this है जिसमें S4 को neglect करके point 1 को use कर लिया जाएगा और solubility S4 calculate कर लिया जाएगा clear है? सबके यह बात समझ में आ रही है यानि simultaneous यह जो solubility है जो common iron के presence में निकाली गई नहीं नहीं दिव्याज समझने की कोशन करो बेटा यह बहुत important है मैं example के तौर पे तुम्हें दिखाता हूँ यह सवाल हमसे पूछे जाते हैं तुम कहो तो सिर्फ example से ही तुम्हें यह बात समझा के दिखाता हूँ यह हमसे common iron के यह देखिया यह 2019 का सवाल है KSP दे रखा है solubility निकालनी है इस solution में किसकी निकालनी है solubility देना बताइए सर यह देखिये 0.1 molar Ag plus है और आप उपर से घोल रहे हैं Ag2CO3 को तुम बताओ क्या यह वही सवाल नहीं है सर Ag plus अंदर है अंदर भी Ag plus है तो this is the case of common iron अब कैसे करेंगे अभी तो किया है अभी करके देखते हैं यह देखो सबसे पहले Ag2CO3 को घोलते हैं कैसे घोलेंगे यह बनेगा 2Ag plus CO3 2 negative यह आपने घोल दिया चली ठीक है अब क्या करें सर घोलने के बाद अब आपको solubility calculate करनी है तो कैसे को let the solubility yes मैंने हर बार बोला जब भी solubility निकाली जाती है पहला answer क्या होता है let the solubility yes तो अगर इसकी solubility yes है तो इसका मतलब यह S घुलेगा S घुलेगा तो S तूटेगा S तूटेगा तो यह 2S बनेगा और yes बनेगा यहां तक ठीक है अब जरा KSP का expression लिखते है क्या है KSP का expression KSP का expression है AG plus का square दिख रहा है into carbonate what is AG plus जरा सोच के होता हो sir AG plus एक तो वो वाले और एक पहले से present कितने 0.1 sir यह है AG plus आपका इसका अलब यह हुआ this is 2S plus 0.1 का whole square into carbonate कितने है S प्रमानी क्या करनी है sir एक तो ऐसी solubility कम होती है उपर से common ale लगेगा solubility और कम हो जाएगी तो 2S को 1 के respect में नगलेट कर दीजे यानि 2S is much more less than 0.1 बस खतम हो गया sir अब बताए यह answer कैसे निगलेगा this is KSP which is equal to 0.1 का square that is 0.01 into S तर यहां से आप आसानी से KSP calculate कर सकते है KSP को 0.01 से divide करके solubility निकाली जा सकती है so solubility is KSP divided by 0.01 जो भी option होगा उसको tick कर सकते है 8 into 10 raised power minus 12 upon 0.01 that is 8 into 10 raised power minus 10 वो हमारा order बाइग ती option बिलकुँ सही क्यानी common iron के presence में भी solubility हमसे पूछी जाती है बेमानी सिर्फ और हर बार बेमानी करनी है बेमानी क्या करनी है सिर्फ common iron की presence में जब भी solubility निकालनी है तो solution से आने वाले जो AG plus हैं उनको salt से निकल के आने वाले AG plus के respect में उनको dominate करवाईए और salt से आने वाले AG plus को नेगलेक्ट कर दीजे तो हर बार यह S नेगलेक्ट हो जाएगा हर बार यह S नेगलेक्ट हो जाएगा क्या बचेगा सिर्फ 0.1 का square तो इससे आप S calculate कर सकते हैं तो जब भी कभी common iron का सवाल आएगा आप आसानी से एक काम कर सकते हैं यह बैमानी आपको हर बार लगानी को समझ में आई बात? चलिए और एक example ले लेते हैं और एक case बना लेते हैं दूसरा case बनता है हमारा simultaneous का इसी के अंदर एक case और बनाते हैं जिस पर सवाल बनता है next case is simultaneous solubility last case होगा इसका simultaneous solubility simultaneous solubility का क्या मतलब? simultaneous solubility का मतलब है आप एक तरफ से AGCL को घोलने की बात कर रहे हैं यह मालीज़ आपको AGCL घोला जा रहा है पानी के अंदर और एक तरफ से आप AGBR को घोले हैं यानि simultaneously आप दोनों लोग की solubility calculate करना चाहा है जिसमें एक आएन common और यह बहुत important है जो बच्चे भी थोड़ा सा थक चुके हैं वो बिल्कुल दो मिनट और alert रहें क्योंकि इस पर भी सवाल पूछा जा चुका है mains level पर भी और advanced level पर भी अब लोग बहुत alert रहें यह बहुत important है simultaneous का मतलब है तुम्हें याद होगा एक साथ एक से ज़्यादा equilibrium जिसमें एक आदमी common हो अब आप बताइए हो क्या रहा है सर इसमें देखिए एक तरफ से यह होगा कि जो है AG CL घुलेगा घुलेगा तो सर यह equilibrium बनाएगा कौन सा equilibrium बनाएगा AG plus aqueous plus CL minus aqueous अच्छा AG BR भी घुलेगा सर उसको कौन रोकेगा वो भी घुलेगा चलिए वो भी ठीक है जब वो भी घुलेगा तो वो भी AG plus aqueous बनाएगा plus BR minus aqueous बनाएगा अब आपसे पूछा जा रहा है क्या बता सकते हैं दोनों लोग की solubility क्या है तोनों लोग की solubility क्या है तोनों लोग की solubility को अगर आप discuss करना चाहते हैं तो let the solubility of AG CL is S1 अगर यह S1 है तो S1 घुलेगा S1 घुलेगा तो S1 टूटेगा तो यह भी S1 बनेगा और यह भी S1 क्या यह simultaneous है हाँ सर उपर भी AG plus है नीचे भी AG plus है तो कैसे लिखते थे उपर S1 तो नीचे भी S1 समझे बात को फिर नीचे वाला equilibrium बनाएंगे तो let the solubility of AG BR is S2 तो यह S2 बनेगा यह भी S2 बनेगा और उपर भी चुप चाप S2 लिख देंगे क्योंकि AG plus common है so the concentration of AG plus will be common what is S1? S1 is the solubility of AG CL in presence of AG BR and what is S2? S2 is the solubility of AG BR in presence of AG CL समझ मैं तो equations दो unknown solve कर लिजे खतम हो गया पहला equation क्या बनेगा? KSP is equal to S1 plus S2 into S1 और दूसरा equation क्या बनेगा? AG BR का जो KSP होगा वो फिर से वही S1 plus S2 तर ये दो equations है दो unknowns है दोनों को solve करके S1 और S2 calculate कर सकते नहीं इस बार S2 को S1 के respect में neglect नहीं कर सकते because दोनों ही की solubility खराब है बास समरो? तो दोनों लोग तो एक दूसरे के सामने आएंगे आएंगे तो आपके पास दो equations है दोनों को solve कर लीजे दोनों से S1 S2 solve हो जाएगा और एक बार S1 S2 निकल आया तो आपको दोनों की solubility पता चल जाएगी यानि इस बार भी देखिए वही कर रहा है AGCl है और CuCl है बताओ समझे की नहीं सेम सवाल है सर यह AGCl है यह CuCl है कर लो अपने आप सब कुस्त तो तुम्हें अभी लिख के दिखाया है मैंने सर इस बार वही है सेम सवाल है सर AGCl, CuCl the amount of Cl minus is common so the common ion is Cl minus so this again is simultaneous solubility का case आप must case बना सकते है सर इस बार फिर से वही होगा AGCl का solution बनाएंगे AGCl का solubility लिखेंगे तो ऐसे लिख लिजेगा AG plus plus Cl minus और जब CuCl के लिखेंगे तो CuCl के लिखेंगे ऐसे लिख लिखेंगा CuCl solid is in equilibrium with Cu plus plus Cl minus let the solubility of AGCl is AS1 तो फिर ये S1 ये S1 तो नीचे भी S1 फिर ये S2 तो ये S2 जुड़ जाएगा इधर भी S2 आ जाएगा बस खतम हो गया सर दो equations बन गई पहला वाला जो KSP होगा AGCl वाला उससे आप बिलकुल वैसे ही काम करेंगे S1 plus S2 into S1 और दूसरा वाला जो KSP है जो CUCL वाला है वो भी वैसे ही S1 plus S2 into S2 तर दो equations हैं दो unknowns हैं जो करना है कर लीजिए गणित के student हैं इतना तो हम भी कर ही लेंगे सर्थ इसमें कहीं कोई जंजट नहीं है वो बड़ी आसानी से एकाम कर से येर है सब के समझ में आ गया चलिए अब आते हैं बिलकुल लास्ट के टॉपिक पर चलते हैं और दाट इस इंडिकेटर थेरी बस एक मिनिट के लिए जो discussion करना है वो ये है कि जनरली हम इसमें इसमें सवाल बने भी नहीं तुमारे एक्जाम में तो इसके दो forms है एक undissociated ये HIN जो है वो undissociated और एक IN माइनस जिसको आप dissociated कहते हैं यानि कहने का मतलब ये हुआ किसी भी indicator की दो forms है एक undissociated और एक dissociated indicator की इन दोनो forms के दो अलग-लग colors होते हैं जैसा अकर मार्ली ये बात करें तो तुम सब जानते हो फिर अप्द्ली quedar तो यह बताना चाहरा हूँ इनिकेटर किस घ्रेंज में अपना कलर चेंज करता है उसके लिए इसका यह मतलब है कि इसकी concentration, आई एन माइनस की concentration से 10 गुनिया उससे जादा, अगर मुझे solution pink दिख रहा है, तो इसका मतलब इसकी concentration, वो इसकी concentration से 10 टाइम्स या उससे जादा, तेरी बाद समझें, यानि यह थेरी यह कहती है कि बहुत सीधी सी concept है, dissociated form की concentration, बेटर दन और इक्वल टू 10, इन दाट केस, कलर कौन सा दिखाई देगा, कलर दिखेगा, dissociated form का, हमें dissociated form का कलर दिखाई देगा, ठीक है, उल्टा करते हैं, अगर dissociated form की concentration, और undissociated form की जो concentration है, अगर वो, अगर वो 10, 10 लेस पार, इसकी concentration अगर लेते हैं, यानि कहने का मतलब यह हुआ कि, इस बार undissociated form की जो concentration है, undissociated form की जो concentration है, अगर dissociated form की concentration से, 10 गुनिया उससे ज़्यादा है, तो आपको color किसका दिखाई देगा, undissociated form का, यानि अब आपको color दिखाई देगा, undissociated form, तो indicator theory क्या कहती है, indicator theory यह कहती है कि, जो indicator के color change की range है, वो कैसे निकालोगे, तो सर्वों यहां से आ जाएगी, आप समझेए, अगर यह 10 है, तो आपको ionized color दिखाई देगा, और अगर यह 1 by 10 है, तो आपको ionized color दिखाई देगा, तो जो range निकाल के आएगी, वो क्या आएगी जारा समझना, pH is equal to pk, एक बार log 10 बनेगा, एक बार log 1 by 10 बनेगा, तो एक बार 1 आएगा plus में, एक बार minus में 1 आएगा, यानि the range of the color change of an indicator is, pk plus minus 1, समझो बात, यानि मैं यह बताना चाहरा हूँ, कि अगर आपके पास एक indicator है, तो वो यह कहता है, कि मेरे दो forms होते हैं, एक dissociated एक und dissociated, pH value decide करेगी, कि मैं इधर जादा चलूँगा, या इधर जादा चलूँगा, जिस form की concentration, दूसरे वाले form से 10 times से जादा होती है, मुझे उसी का color नज़र आता, तो इसका अभी हुआ, color change की range क्या है, range यह है, कि इस range से इस range के बीच में, वो indicator color change कर रहा होगा, यानि कहने का मतलब यह हुआ, कि जो pH की value है, वो pk plus minus 1 होगी, वाई, because अगर एक बार उपर 10 रखोगे 10 by 1, तो log 10 1 होता है, और एक बार 1 by 10 रखोगे, तो log 1 by 10 minus 1 होता है, तो color change की जो indicator की general range बनाई गई है, वो pk plus minus 1 से define की जाती है, यह indicator थे रही, और किसी भी titration में कौन सा indicator यूज़ किया जाएगा, वो indicator यूज़ किया जाएगा, जिसके color change की जो range है, वो उस titration के equivalence point को meet करती हो, या उसके आसपास चलती है, यहाँ पर एक छोटा सा point जो हमें last में discuss करना है, उसके बारे में और बात कर सकते हैं, वो यह है कि अगर मैं titration curves के बारे में बात करूँ, तो titration curve यह कहता है, यह जो titration curve बनाए गया है, वो strong acid और strong base का titration curve है, यानि कहने का मतलब यह हुआ, यह एक ऐसा titration curve है, जिसमें आपने एक strong base को titrate किया है, strong acid के साथ, यानि जो हमारा analyte है, वो माल लेते हैं NUH है, और जो titrant है, वो माल लेते हैं हमारा HCl, अब आप खुद बताईए, pH change का क्या definition बनेगा, आप ज़रा बताईए, pH change कैसे दिखाएंगे, सबसे पहले pH कैसे होगी बरतन की बताओ, तर NUH है, pH बहुत जादा होगी, यह दिज़े जादा होगी, अच्छा, अब आप उपर से HCl किराएंगे, अब आप उपर से HCl किराएंगे, तो pH आपकी कम होने लगेगी, क्योंकि HCl बनाएगा, ठीक, तो यह pH आपकी कम होती जारी होती जारी, एक पॉइंट ऐसा आएगा, सर जब सारा का सारा NUH, खतम हो जाएगा, एक से रियाग कर जाएगा, उस टाइम पर जैसे आप HCl गिराएंगे, pH खड़ाक करके नीचे गिरेगी, तर पीएच आपकी अचानक जो है, वो नीचे आजाएगी, माल लिजए यह pH है, वो अचानक ऐसे नीचे आजाएगी, और उसके बाद पीएच आपकी, वो constant आते जाएगी, यानि कहने का मतलब यह हुआ, इस point को आप equivalence point का नाम देंगे, जहाँ पर acid और base आपस में neutralize हो जाएगे, अब आप खुद देख लीजे, फिनॉप्थलीन के जो color change की range है, वो weekly basic environment, यानि 8 से 10 के आसपास, और methyl orange के color change की range जो होती है, वो 3 से 5 weekly acid environment, और यह दोनों ही solutions इस pH change के sharp change को बिलॉंग करते हैं, यानि आप इस तरह के titration, जो strong base, strong acid के, या strong acid, strong base के titration हैं, उनमें आप phenopthylene का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और methyl orange का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंगी इनकी color change का जो range है, वो इस curve के sharp region को बिलॉंग करता है, यानि pH change के sharp region को बिलॉंग करता है, तो आप इन दोनों में से कोई भी indicator यूज कर सकते हैं, यानि मैं यह बताना चाहरा हूँ कि जो आपका titration curve है, वो एक important curve हो सकता है, जिसमें आपको यह पूछा जा सकता है, कि आप बताईए, यह जो titration curve यह किस के बीच में बन रहा है, जैसे मैं एक example लेता हूँ, माली जा आपसे कहा जाए, यह titration curve कैसे बनाया, किस के बीच में बन रहा है, आप समझ यह, तो सर साब समझ में आता है, आप नीचे से start हो रहा है, यानि, this is volume of NaOH आपने add किया, और यह आपका pH, साब दिखाई देता है, सर, आप नीचे से चलना है, इसका मतलब आपके बतन में पहले क्या था? असे और जैसे जैसे आइज जलता जाएगा, pH बरती जाएगी, यह मेरा एक्यूवेलेस पॉइंट, तो साब दिखाई देता है, this is the titration of strong acid plus strong base, यह strong acid is strong base का titration, लेकिन अगर माल लीजे यही titration curve, किसी weak acid का बनाए गया होता, तब क्या होता? तो अगर यही titration curve किसी weak acid के साथ बनाए गया होता, तो अंतर देखने को मिलता, क्योंकि अगर आप weak acid ले लेते, weak acid का titration ले रहे हैं, weak acid with strong base, यानि weak acid को strong base के साथ अगर आप titrate कर रहे हैं, तो क्या होगा? यानि बरतन में आपके पास acetic acid है, माल लीजे weak acid, CS3COH, और अब आप इसको titrate कर रहे हैं, NOH के साथ. अब बदाई titration curve कैसे बनेगा? अब बड़ा interesting है बस, ये last point है बई सब लो, एक मिनट के लिए उब आप तसल्ली से देख लो, बिल्कुल last है, बात खता मिग्दम, ठीक, यानि कहना क्या चाह रहे हैं, कि सर, जब आप अब आप यहाँ पर NOH का amount डालेंगे, और ये आपका pH value, अब आप बताए, शुरू में pH कैसे है, सर, शुरू में आप इसके अंदर अनुएज डालेंगे, तो क्या होगा? थोड़ी से अकल लगाते हैं, जब आप इसके अंदर अनुएज डालेंगे, तो अस्टिक असिद अनुएज के साथ रियाक करेगा, यानि pH एकदम से बड़ी और रजिस्टेंस असी, उसके बाद सर फिर जब हाथ से बात निकल जाएगी, तो साथ दिखाई देता है, यह जो कर्व बनाए गया, यह जो कर्व बनाए गया, यह कर्व यह कहता है, कि अब जो आप इंडिकेटर इस टाइटरेशन में यूज कर सकते हैं, वो नीचे वाला नहीं कर सकते हैं, बिकॉज इस इस नोट शार्प चेंज, शार्प चेंज ऊपर है सर, इसलिए फिनॉप्थलीन तो यूज किया जा सकता है, बट मिथाईल ओरेंज हम यूज नहीं कर सकते, समझो बात, यानि मैं यह बताना चाहरा हूँ कि टाइटरेशन के जो कर्व्स हैं, वो कर्व्स बनाए जा सकते हैं, कुछ दो-चार बातों को ध्यान में रखते हुए, और दो-चार बाते बले आसान सी हैं, कि जब आप उपर से कोई टाइटरेंड गिराते हैं, तो solution का behavior कैसा, वो solution decide करता कि उसका behavior कैसा, और वो decide करता कि pH change कैसे हो रही है, तो मेरा सब लोगों से यही कहना है, कि यह जितने भी topic हमने किये हैं, इसमें कुछ examples और लिये जा सकते हैं, और इनको solve किया जा सकता है, यह सारी चीज़ें बढ़ी आसान है, एक बार सारी चीज़ों को revise कर लिया जाए, मुझे लगता है main points, acids की pH calculations, hydrolysis, buffer solutions and solubility, यह main points हैं जिसको हमें अच्छी तरह से revise कर लेना चाहिए, एक बार इनको अच्छी तरह से revise कर लोगे, तो चीज़ें आसान हो जाएं, ठीक है, तो इसको एक बार देखते हैं और सब लोग इसको एक बार सही से revise करते हैं, revise करने के बाद जो है, इसको सही से कुछ सवालों की practice कर लेते हैं, प्राक्टिस करने से तयार कर लेते हैं तो आज इतना ही करते हैं फिर अगली बार मुलाकात करेंगे जम के मैनत करो खूब तयारी करो कोशिश करो कि अच्छा सेलेक्शन हो जितना आता है वो सारी चीज़ें एक बार कवर कर ली